नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 पर। मेरा नाम है संदीप। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के इस सेशन में हम पढ़ने वाले हैं Waste Water Engineering, जो कि है Environment Engineering 2 का पार्ट। जैसा कि आप यहाँ पर टाइटल में भी देख पा रहे हैं, इस एक सेशन के अंदर ही हम पूरे सब्जेक्ट को कवर करने वाले हैं। तो जल्दी से आप अपने बाकी जो मित्र हैं उन्हें भी इन्फॉर्म कर दीजिए कि हम ये सब्जेक्ट पढ़ेंगे आज, Environment Engineering 2। सभी को नमस्कार, good morning, a very good morning to all of you. दोस्तों, अगर आपने अभी तक अनअकैडमी ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो अनअकैडमी ऐप आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे कि अनअकैडमी के ऊपर जो भी हमारे सेशंस होते हैं वो आप लाइव अटेंड कर पाएँ। साथ ही साथ में अनअकैडमी के ऊपर जो Special Classes होती हैं, जो फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, वो भी आप देख पाएँ। अनअकैडमी पर डीआरडीओ के भी, ssc je के और यूपीपीसीएल जैसे बैचेस जो हैं वो चल रहे हैं। आप जिस कैटेगरी में Subscription लेना चाहते हैं, पहले आप अपना गोल सेलेक्ट कर लीजिएगा कि आपको किस एग्जाम के लिए तैयारी करनी है। जैसे ssc je state A, वो जब आप सेलेक्ट करेंगे तो सेलेक्ट करने के बाद गेट Subscription आएगा, उसमें ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है, कितने ड्यूरेशन के लिए Subscription चाहिए, और फिर आप कोड यूज़ कर सकते हैं SANDEEP11, जिससे आपको 10% इंस्टेंट ऑफ मिलता है। अभी अनअकैडमी का ऑफर चल रहा है, जिसके अंदर अगर आप अनअकैडमी Subscription लेते हैं 11 से 14 तक, तो आपको 10 की जगह 20% इंस्टेंट ऑफ मिलेगा। सभी को नमस्कार, good morning. Let us begin with the subject. Environment engineering के दो मेजर पोर्शन हैं, जिन्हें हमने एनवायरनमेंट 1 और एनवायरनमेंट 2 के फॉर्म में डिवाइड किया। एनवायरनमेंट 1 के अंदर वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग, हमारे घर तक पानी आएगा कैसे, इसकी बात की थी। अब हमने पानी को यूज़ कर लिया है, चाहे आपने घर पे यूज़ किया है, इंडस्ट्रीज़ के अंदर यूज़ किया है, या फिर अगर पानी आया था बारिश से, रेन वाटर आया था, स्टोर्म वाटर आया था, वो पानी आ चुका है लेकिन वो हम डायरेक्टली यूज़ नहीं कर रहे हैं, वो बह रहा है अब रोड्स के ऊपर, तो अब उसका क्या करना है, तो Waste Water Engineering के अंदर उसको हम डील करेंगे। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट आ जाता है, एयर पॉल्यूशन, नॉइज पॉल्यूशन ये आ जाता है। तो फिलहाल अभी आज के सेशन के अंदर हमारा टारगेट रहेगा waste water engineering. Solid waste management कल के सेशन में करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Wastewater की अगर हम बात करें तो wastewater के बारे में सबसे पहले जानना होगा हमें कि wastewater होता क्या है, उसकी बेसिक टर्म्स के बारे में जानेंगे, उसकी ए बी सी डी के बारे में जानेंगे। फिर उसके बाद wastewater की करेक्टरिस्टिक, यहाँ प्रॉपर्टीज थोड़ा सा वर्ड जो है ठीक है यूज़ करना है कर सकते हैं, लेकिन प्रॉपर्टीज मतलब कुछ अच्छे वाले पॉजिटिव टर्म्स में यूज़ कर लेते हैं। अब wastewater है तो उसकी खास बात तो क्या ही होगी, उसकी बस करेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं।
कि क्या क्या चीज़ें Waste Water के अंदर होती हैं, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Then we will talk about the biochemical reactions जो होती हैं इस Waste Water के अंदर। डिस्पोजल ऑफ सीवेज एफ्लुएंट्स, कि जो सीवेज का वेस्ट है उसे डिस्पोज कहाँ पर करना है, सीवर को डिज़ाइन कैसे करना है ताकि आपका सीवेज डोमेस्टिक या फिर ये कह लीजिए सोर्स जो था, ओरिजिनेट जहाँ से हुआ था आपका वेस्ट, वहाँ से लेकर के जहाँ पे डिस्पोज ऑफ करना है हमें वहाँ तक हम लेके जा पाए। अगर ज़रूरत है उस वेस्ट को ट्रीट करने की, जैसे इंडस्ट्रियल वेस्ट की अगर हम बात करें तो इंडस्ट्रियल वेस्ट बिना ट्रीटमेंट के अगर आपने कहीं पे डिस्पोज ऑफ कर दिया तो वो जाहिर सी बात है कि नुकसान पहुंचाएगा एनवायरनमेंट को। ओपन एयर में किया तो उसके थ्रू कराएगा, वाटर के अंदर डिस्पोज ऑफ कर दिया तो उस वाटर को वो कंटेमिनेट कर देगा, वाटर को वो पॉल्यूट कर देगा, तो वो हमारे लिए नुकसानदायक बन जाएगा। ठीक है, सभी को गुड मॉर्निंग, नमस्कार। शुरू करते हैं दोस्तों हमारे चैप्टर्स। सबसे पहले अगर हम बात करें तो आता है डोमेस्टिक सीवेज। डोमेस्टिक सीवेज के अंदर वो सारा वेस्ट आ जाएगा जो हमारे घर से ओरिजिनेट होता है। सो, बताने की ज़रूरत ही नहीं है डोमेस्टिक वेस्ट के अंदर, चाहे आप बात कर लीजिए किचन की या डोमेस्टिक वेस्ट की कैटेगरी के अंदर वो सारा वेस्ट जो डोमेस्टिक के सिमिलर है। अब चाहे आपके ऑफिस से जनरेट हुआ तो वो भी डोमेस्टिक वेस्ट की कैटेगरी में ही आएगा अगर वो वेस्ट जो है इतना ज़्यादा हार्मफुल नहीं है या फिर हजार्डस नहीं है। हजार्डस जो है उसकी भी कैटेगरी होती है कि हजार्डस वेस्ट क्या होता है, उसके बारे में भी बात करेंगे। इंडस्ट्रियल वेस्ट की अगर हम बात करें तो इंडस्ट्रियल वेस्ट वो सारा वेस्ट जो है फैक्ट्री से, इंडस्ट्री से जनरेट होता है जिसकी करेक्टरिस्टिक्स जो होती हैं वो डोमेस्टिक से थोड़ी और ज़्यादा ख़राब होती हैं। तो इंडस्ट्रियल सीवेज चेक करना पड़ेगा हमें कि किस टाइप की इंडस्ट्री है। अगर कोई फूड इंडस्ट्री है लेट से, तो ऐसा ही वेस्ट है जैसा कि हमारे घर में ओरिजिनेट होता है तो ठीक है, उसके लिए कोई अलग से ट्रीटमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई केमिकल इंडस्ट्री है तो ऑब्वियस सी बात है कि केमिकल इंडस्ट्री का जो वेस्ट होगा हजार्डस ही होगा, उसे अलग से ट्रीट करके फिर उसके बाद ही डिस्पोज ऑफ किया जा सकता है। उसके बाद कुछ बेसिक बेसिक सी टर्म्स जो यूज़ कर ली जाती है उनका मीनिंग हमें समझना है यहाँ पर। रबिश की अगर हम बात करें तो आप भी अपने दोस्त को बोलते हैं ना, आपका दोस्त कुछ ऐसी वैसी बात कर देता है तो आप बोल देते हैं व्हाट रबिश। तो रबिश का मतलब ऐसा वेस्ट होता है जो जनरली ड्राई होता है, ज्वलनशील होता है, जलाया जा सकता है। जैसे पेपर वेस्ट हो गया आपका, तो पेपर से जो भी आप डस्टबिन के अंदर आप डाल देते हैं तो वो जल सकता है। तो मिसलेनियस काइंड का वेस्ट होता है ये, या फिर इसे सन ड्राई बोल देते हैं। इसका मतलब होता है कि मिसलेनियस काइंड का, मिक्स टाइप का, बहुत सारी इसके अंदर चीज़ें हो सकती हैं, जैसे फर्नीचर के टुकड़े हो सकते हैं, पेपर के टुकड़े हो सकते हैं, रैग्स हो सकते हैं, कुछ भी ऐसा जो जल सकता है।
ठीक है, यूजुअली जैसे आपने देखा होगा घर के आसपास जो छोटे मोटे शॉप्स होती हैं या फिर जो चाय की टपरियां होती हैं, उनके आसपास जो भी वो वेस्ट इकट्ठा करते हैं फिर उसको जला देते हैं। सर्दियों में उसी के आसपास बैठ जाते हैं दो चार लोग, तो वो ड्राई वेस्ट जो कंबस्टेबल होता है उसे हम क्या बोलते हैं, रबिश बोलते हैं। फिर उसके बाद आता है sewage. Sewage basically water plus impurities. Water के अंदर अब जो इम्प्योरिटीज आ चुकी है वो बन गया है अब सीवेज। ठीक है, तो सीवेज के अंदर आता है एक तो आपका वाटर जो आपने डोमेस्टिक सप्लाई दिया था, घर पर पहुंचाया था, उसके अंदर अब इम्प्योरिटीज जो है वो एड ऑन हो गई हैं। अब इसका क्या क्या और एग्जाम्पल हो सकते हैं, waste water and foul discharge from water closets, आपके टॉयलेट वेस्ट जो है वहाँ से जो जाता है, यूरिनल वेस्ट जो है, हॉस्पिटल से जो वेस्ट निकलता है, स्टेबल्स या जहाँ पर भी आपके जो अस्तबल बोल देते हैं हम जिसको, जहाँ पर घोड़े या फिर कोई भी एनिमल्स जो हैं जहाँ पर रहते हैं, तो वहाँ से जो वेस्ट आता है, वाटर प्लस इम्प्योरिटीज सीवेज कहलाता है। सैनिटरी सीवेज की अगर हम बात करें तो रेजिडेंशियल बिल्डिंग से या फिर इंडस्ट्रियल बिल्डिंग में वो वाले पोर्शन जहाँ पर लोग रहते हैं वहाँ से जो वेस्ट जनरेट हो रहा है वो सैनिटरी सीवेज कहलाता है। अब इसकी इमेजेस बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन एज सच कोई रिप्रेजेंटेशन वाली इमेजेस है नहीं, और मुझे लगता है कि सुबह सुबह आपको ऐसी इमेजेस देखनी भी नहीं होंगी। You will be like sir, अरे सर ये सुबह सुबह क्या दिखा दिया आपने। तो इतना ही रिप्रेजेंटेशन के लिए बहुत है कि सीवेज के अंदर होता क्या है। ये सीवर्स हैं, लार्ज डायामीटर की पाइप्स होती हैं जिनके थ्रू Waste Water जो है वो निकल कर आ रहा है। अब एक दो टर्म और आती हैं, एक होता है रिफ्यूज। रिफ्यूज एक जेनरिक सी टर्म है, मतलब जिस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया गया कि जो काम का नहीं है वो रिफ्यूज है, वेस्ट है वो। सो जनरल सी टर्म है जिसके अंदर वर्थलेस, काम की चीज़ ना हो जो, ऐसा वेस्ट, सीवेज, सलेज, ये सब कुछ रिफ्यूज में आ जाएगा। फिर आते हैं कि गार्बेज, ठीक है, फिर आते हैं गार्बेज के ऊपर। तो गार्बेज जैसी टर्म्स भी आप यूज करते हैं अपने दोस्तों के लिए, कभी कभी कर लेते होंगे आप। तो गार्बेज जो है बेसिकली इसके अंदर भी है तो वेस्ट, ये सारे वेस्ट ही तो पड़ रहे हैं, लेकिन गार्बेज उस वेस्ट को हम बोल देते हैं जो जनरली सड़ने वाला होता है, प्यूट्रिशेबल होता है। तो प्यूट्रिशेबल या फिर ऑर्गेनिक मैटर, जैसे कि अगर हमारे किचन की हम बात करें तो किचन से जो सब्जियों के छिलके होते हैं, वेजिटेबल पील्स जो होते हैं, तो वो किस में आ सकते हैं, गार्बेज के अंदर अकाउंट हो सकते हैं। तो ऑर्गेनिक मैटर, ऐसा मैटर जो कि प्यूट्रिशेबल होगा या फिर सड़ जाएगा, तो वो गार्बेज के अंदर आता है। So it is dry refuse which includes waste papers, sweepings from streets and markets, vegetable peelings, etc. The quantity of garbage per head per day amounts to be about 0.14 to 0.24 kg for Indian conditions. Garbage contains large amount of organic and putrefying matter and therefore should be removed as quickly as possible. तो गार्बेज के एग्जाम्पल में आपने देखा होगा कि अगर आप किचन का जो डस्टबिन है वो डेली क्लीन नहीं करते हैं, या मोस्ट केसेस में अगर ऑल्टरनेट डेज पे अगर उसको नहीं रिमूव करते हैं वहाँ से उस वेस्ट को, तो बैड स्मेल आनी शुरू हो जाती है। कभी ना कभी आपके हॉस्टल लाइफ में या आपकी कॉलेज लाइफ में, या अगर आप फ्लैट में रहते हैं तो ऐसा हुआ ही होगा कि ऑब्वियस सी बात है बैचलर्स रहते हैं तो इतना ज़्यादा ध्यान नहीं रख पाते हैं इन छोटी छोटी चीज़ों का। तो आप छुट्टियां मनाने चले गए घर पे अपने या फिर दोस्तों के साथ घूमने, और आपका जो किचन का डस्टबिन था वो एज इट इज़ ही पड़ा रहा। जब वापस आप लौटे होंगे और गलती से किसी दिन वो डस्टबिन ओपन कर लिया होगा तो उसमें से एकदम ब्लैक कलर का बस एक लिक्विड ही बचा होगा, जिसमें से ऐसी स्मेल निकली होगी कि वो पूरा घर जो आपका है सब जगह वो तुरंत फैल गई होगी। तो वो क्या हो जाता है, जो ऑर्गेनिक वेस्ट है आपने डस्टबिन बंद रख दिया, अब ऑर्गेनिक वेस्ट डीकम्पोज होगा धीरे धीरे, जितनी ऑक्सीजन उसके अंदर डस्टबिन में प्रेजेंट थी वो उसने यूटिलाइज कर ली। अब ऑक्सीजन तो अंदर है नहीं, डस्टबिन बंद हो गया एकदम। अब ऑक्सीजन की एब्सेंस के अंदर वहाँ पर एनारोबिक रिएक्शंस होंगी, एनारोबिक बैक्टीरियाज उसको डीकम्पोज करेंगे, जिसकी वजह से बहुत ही फाउल स्मेलिंग गैसेस जो हैं वो वहाँ से इवॉल्व होंगे। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि गार्बेज जो होता है या प्यूट्रिशेबल ऑर्गेनिक वेस्ट जो होता है वो जितने जल्दी हो सकता है उसे रिमूव कर दिया जाए। Next, the term refuse generally does not include. Refuse के अंदर ह्यूमन वेस्ट जो है वो जनरली हम नहीं इंक्लूड करते हैं। प्यूट्रिशेबल सॉलिड वेस्ट मतलब जो जलाया जा सके, और सॉरी प्यूट्रिशेबल मतलब जो सड़ने वाला सॉलिड वेस्ट होता है। फिर non putrescible solid waste and ashes, ash मतलब, ऐश मतलब क्या होता है, जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं। तो वो राख वाला मतलब किसी चीज को जला देंगे तो क्या बचेगा, राख बचेगी। ठीक है, नेक्स्ट, उसके बाद कुछ और चीजें आती हैं। आपने बारिश होती हुई देखी होगी अक्सर, और बारिश जो होती है तो बारिश का पानी आपने देखा होगा बहता हुआ रोड के ऊपर कहीं ना कहीं। तो क्या इसकी भी जिम्मेदारी हमारी है क्या? बह रहा है वो बह के चला जाएगा, कहीं तो जाएगा ही। तो ऐसी ही सिचुएशन जब होती है कि कहीं तो जाएगा ही, तो वो कहीं नहीं जाता, वो रोड्स के ऊपर ही जमा हो जाता है या ऐसे एरिया के अंदर चला जाता है जो कि लो लाइंग है। लो लाइंग मतलब नीचे है एज कंपेयर टू पूरे सिटी के बाकी एरियाज के अंदर है। तो वो जो लो लाइंग एरियाज हैं उनको वो क्या कर देगा, सबमर्ज कर देगा, उनको डुबा देगा, उनके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देगा। तो इसीलिए ये जो पानी होता है बारिश का, वो पानी कुछ पानी तो आजकल हम अवेयर हो गए हैं, तो जो हमारी बिल्डिंग्स बनाते हैं उसके अंदर रेन वाटर हार्वेस्टिंग का प्रोविजन रखते हैं, तो उसके थ्रू हम कलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द पोर्शन जो कि बिल्डिंग्स के अलावा कहीं पर अगर बारिश का पानी गिर रहा है उसे स्टोम वाटर कहते हैं। अब उस स्टोम वाटर को भी हमें कलेक्ट करना पड़ेगा। अब उसके लिए ड्रेन्स भी बनाते हैं। अब वो जो ड्रेन्स होंगी, पाइप्स होंगी या जो सीवर्स होंगे, हो सकता है कि डोमेस्टिक के साथ ही हम उसको मिक्स कर लें, हो सकता है उसको अलग से करना पड़े, ये सिचुएशन पे डिपेंड करता है। तो इसके लिए ये इनलेट्स जो है रोड के किनारे पे अगर आप देखेंगे तो ऐसे आपको इनलेट्स भी दिखेंगे, बेसिन्स दिखेंगे जहां से वाटर जो है वो कलेक्ट हो रहा है स्टोम वाला। तो इसीलिए ये जो पानी आता है इस पानी को हम बोलते हैं स्टोम वाटर। ऐसे पानी को हम क्या कहते हैं? Storm water. It is the surface run off, surface के ऊपर जो आपको रन ऑफ आता हुआ दिख रहा है, ऑब्टेन्ड ड्यूरिंग, बारिश के दौरान भी और बारिश के बाद में भी जो आपके सीवर्स के अंदर एंटर कर रहा है। Storm water is not foul. आपको पता है कि स्टोम वाटर जो है उसके अंदर कोई बैड स्मेल नहीं होती, रेन का वाटर तो बहुत क्लियर ही आता है। अब वो ग्राउंड के ऊपर आकर के गिरा, अब ग्राउंड पर अगर कोई इंप्योरिटी प्रेजेंट है तो हो सकता है वो उसके साथ मिक्सअप हो गई। इसके अलावा उसमें एज सच कुछ बैड स्मेलिंग नहीं है, उसको ट्रीट करने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती डिस्पोज ऑफ करने से पहले। अगर आप Waste Water को, कोई भी घर से जो Waste Water निकल रहा है उस Waste Water को किसी ओपन एरिया के अंदर डाल के देखिए, दो दिन बाद इतनी बुरी हालत हो जाएगी पूरे एरिया के अंदर, बुरी स्मेल आएगी वहाँ से। फ्लाइज जो हैं, मक्खियाँ जो हैं, मॉस्किटोज जो हैं, वो ऐसे इंसेक्ट जो इंसेक्ट्स हैं वो ग्रो करने लग जाएंगे वहाँ पर, और पूरा एम्बियंस जो है, पूरा माहौल ही ख़राब हो जाएगा वहाँ का। तो इसीलिए जो ऑर्गेनिक वेस्ट वाला वाटर होता है उसे ओपनली हम डिस्पोज ऑफ नहीं कर सकते हैं, वो धीरे धीरे डिकम्पोज होगा, धीरे धीरे सड़ना शुरू होगा वहाँ पर, तो एनवायरनमेंट को वो पॉल्यूट कर रहा है, वहाँ पर हम रह नहीं सकते, एक एस्थेटिक एनवायरनमेंट नहीं बन पा रहा है। लेकिन यहीं पर बारिश का पानी अगर आ जाता है तो बारिश के पानी से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो स्टॉर्म वाटर स्मेल लेस होता है या फाउल नहीं होता है ये। Hence it can be carried in open drains and can be disposed of in the natural rivers without any difficulty. कि डायरेक्टली रिवर्स के अंदर इसको आप ले जाकर चैनलाइज करके रिवर्स में आप इसे डाल सकते हैं। फिर उसके बाद आते हैं सलेज क्या होता है। सलेज के अंदर जो भी किचन के सिंक में आप पानी यूज करते हैं वो पानी किस में जाएगा, सलेज पाइप के अंदर, या सलेज कहलाएगा वो। अब नेक्स्ट आपके पास आता है कि आपका जो वॉशरूम होता है, वॉशरूम के अंदर आपको <clears throat> वाटर क्लोजेट डब्ल्यूसी या ये जो सीट बोल देते हैं जिसको हम, वो मिलेगी आपको, वॉश बेसिन होगा और एक शावर वाला एरिया आपके पास यहाँ पर रहेगा। अब आप बड़े लोग हैं तो जकूजी होगा, टब होगा, जो भी होगा, लेकिन ये आम आपको एक वॉशरूम दिखाया गया है। इसके अंदर जो बेदिंग वाला एरिया है जहां पर नहाते हैं वो वाला जो पानी है वो इंक्लूडेड होगा, वॉश बेसिन वाला इंक्लूडेड होगा, लेकिन डब्ल्यूसी वाला, ये जो टॉयलेट वाला पानी है, टॉयलेट सीट वाला, वो पानी इंक्लूडेड नहीं होगा। सो सलेज के अंदर क्या क्या चीजें आती हैं, discharge from bathrooms, तो बेद जो आप करते हैं, बेथिंग वाला पानी इंक्लूडेड होगा, किचन्स का होगा, वॉश बेसिन का होगा, लेकिन इसके अंदर ह्यूमन वेस्ट जो है वो इंक्लूडेड नहीं होगा। हॉस्पिटल्स के जो वेस्ट हैं वो इंक्लूडेड नहीं होंगे। ऑपरेशन थिएटर से जो वेस्ट जनरेट होता है वो भी इंक्लूडेड नहीं होगा। स्लॉटर हाउसेस, जो भी बुचर खाने होते हैं वहाँ से जो भी वेस्ट जनरेट हो रहा है वो इसके अंदर इंक्लूडेड नहीं होगा। या यूं कह लीजिए कि ऐसा वेस्ट जिसके अंदर बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर है वो इंक्लूडेड नहीं करेंगे। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। आई होप ये समझ में आ गया होगा आपको। फिर कुछ और टर्म्स की बात करते हैं। सीवर्स। सीवर्स मतलब लार्ज डायामीटर की पाइप्स होती हैं अंडरग्राउंड जिनको हम लगा देते हैं, जिनके थ्रू wastewater या सीवेज जाएगा। तो सीवेज अगर मैं बोल रहा हूं तो सीवेज का मतलब है वाटर प्लस इंप्योरिटीज उसके अंदर। तो मेजर पोर्शन जो है मोर देन 90-95% तो वाटर ही होता है उसका कंपोनेंट, और बाकी इंप्योरिटीज होती हैं उसके अंदर, तो इसको हम बोलते हैं सीवेज। तो सीवेज को कैरी करने वाली जो पाइप्स होती हैं उन्हें सीवर्स कहा जाता है। सीवरेज हो जाता है पूरा एंटायर सिस्टम, जो आपको वेस्ट को कैसे कलेक्ट करना है, फिर उसको ट्रीटमेंट प्लांट तक ले जाना है, फिर उसके बाद वहां से डिस्पोज ऑफ करना है उसको, तो ये ओवरऑल सीवरेज सिस्टम हो जाता है। डीडब्ल्यूएफ या ड्राई वेदर फ्लो किसको बोलते हैं? ड्राई वेदर फ्लो हमारा होता है कि जब बारिश नहीं आ रही है, सिर्फ और सिर्फ जो सीवर्स के अंदर पानी जा रहा है वो हमारा डोमेस्टिक, इंडस्ट्रियल और ये वाला वेस्ट ही उसके अंदर अगर फ्लो कर रहा है, स्टोम वाटर उसके अंदर नहीं है, तो उस वक्त जो फ्लो होता है उसको बोलते हैं ड्राई वेदर फ्लो। तो ड्राई वेदर फ्लो अगर कहीं पर भी टर्म यूज होती है तो आपको समझ जाना है कि इसके अंदर बारिश वाला पानी जो सीवर्स के थ्रू जा रहा है वो इंक्लूडेड नहीं है उस दौरान जब बारिश नहीं हो रही है, उस मौसम की बात कर रहे हैं। अब wastewater की प्रॉपर्टीज या कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो पहला आता है इंडस्ट्रियल, दूसरा म्यूनिसिपल या डोमेस्टिक वेस्ट जो है हमारा। इंडस्ट्रियल वेस्ट अगर डोमेस्टिक की कैटेगरी का ही है, ऐसी इंडस्ट्री है जिसके वेस्ट का जो कैटेगरी, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो डोमेस्टिक जैसे जैसे ही हैं, तो, तो उस इंडस्ट्रियल वेस्ट को भी आप डोमेस्टिक सीवर्स के अंदर डाल के और फिर उसके बाद उसका ट्रीटमेंट करना है, डिस्पोज ऑफ करना है, वो कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई केमिकल इंडस्ट्री है जैसे, तो उस केस के अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, उसको सेपरेटली ट्रीट करना पड़ेगा, सेपरेटली ही उसको डिस्पोज ऑफ करना पड़ेगा। तो अब उसका प्रोसीजर जो है वो डोमेस्टिक जैसा नहीं रहने वाला है। तो डिपेंड करता है कि किस प्रकार की इंडस्ट्री है और उससे कैसा वेस्ट जनरेट हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग उसको हैंडल किया जाएगा। डोमेस्टिक वाला है, डोमेस्टिक वाला इतना ज़्यादा हजारडस नहीं होता है, तो उसे इजीली हम ट्रीट कर सकते हैं। The pH value of sewage is usually fresh sewage. Fresh sewage जो होता है वो एल्कलाइन इन नेचर होता है। फ्रेश सीवेज कैसा होता है?
एल्कलाइन इन नेचर होता है। अब फ्रेश सीवेज का मतलब वो नहीं है कि एकदम वो फ्रेश वो वाली चीज़, फ्रेश मतलब जस्ट ओरिजिनेट हुआ है, अभी सीवेज सी waste water जस्ट वो बना है, उस स्थिति के अंदर वो एल्कलाइन नेचर में होता है। बाद में बैक्टीरिया उसके अंदर केमिकल रिएक्शंस करते हैं जिसकी वजह से वो कैसा हो जाता है, एसिडिक हो जाता है। ठीक है, next, the characteristics of fresh and septic sewage respectively are. तो फ्रेश जो होता है वो एल्कलाइन होता है, बाद में वो एसिडिक हो जाता है। The alkalinity of fresh water is alkaline, but as time passes it becomes acidic because of the bacterial action in anaerobic conditions. The minimum dissolved oxygen which should always be present in water in order to save the aquatic life is 4 ppm, 4 parts per million या फिर 4 मिलीग्राम पर लीटर, इतना कम से कम होना चाहिए। सीवेज की स्पेसिफिक ग्रेविटी, अब स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है? Unit weight of any fluid या substance divided by unit weight of standard fluid, या अगर हम सब्सटेंस जो ले रहे हैं एयर है तो एयर के रेफरेंस में देख सकते हैं आप, गैसेस है तो। The specific gravity of sewage is, अब सीवेज की स्पेसिफिक ग्रेविटी बतानी है तो sewage is basically water plus some impurities. अब वो जो इंप्योरिटीज हैं वो इंप्योरिटीज वाटर के यूनिट वेट से तो उनका यूनिट वेट ज़्यादा ही होता है, इसीलिए सीवेज के अंदर वाटर प्लस इंप्योरिटीज हैं तो इसीलिए इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी वाटर से थोड़ी सी ज़्यादा होती है। सो स्लाइटली ग्रेटर देन 1 हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इस केस में। The dissolved oxygen level in natural unpolluted waters in normal temperature is found to be of the order of, कि आप डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन लेवल जो है, ऐसा पानी जो कि पॉल्यूट नहीं हुआ है उसके अंदर डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की क्वांटिटी जो है वो 10 मिलीग्राम पर लीटर के लगभग रहती है। मिनिमम रिक्वायरमेंट है 4 ppm, कम से कम 4 ppm होनी चाहिए एक्वेटिक लाइफ के सर्वाइवल के लिए। जब भी कोई waste water किसी पानी के अंदर डाल दिया जाता है तो क्या होता है कि उस साफ पानी के अंदर जो भी एक्वेटिक एनिमल्स थे उनको क्या चाहिए होता है, ऑक्सीजन चाहिए होता है अपने सर्वाइवल के लिए। अब वो ऑक्सीजन कम पड़ जाता है उनके लिए। क्यों कम पड़ जाता है? क्योंकि जैसे ही waste water ऐड किया उसमें तो अब वो ऑक्सीजन यूटिलाइज होना शुरू हो जाएगा उस waste water को डीकम्पोज करने के लिए, तो ऑक्सीजन धीरे धीरे डिप्लीट होना शुरू हो जाएगा, खत्म होनी शुरू हो जाएगी उस पानी में से, उस फ्रेश वाटर में से भी, तो जिसकी वजह से एक्वेटिक लाइफ की डेथ होती है। Apart from the fact that कि हाँ, अब वो जो वेस्ट आपने ऐड किया है, अगर वो वेस्ट टॉक्सिक था, अगर वो वेस्ट ऐसा था कि उस वेस्ट वाले वाटर को उस एक्वेटिक एनिमल ने कंज्यूम कर लिया है, तो उसकी वजह से भी उसको नुकसान तो पहुंचेगा ही।
लेकिन एक रीज़न ये है जो हम बात करते हैं ऑक्सीजन के डिप्लीट होने की, वो भी ऑक्सीजन अगर नहीं होगी पानी के अंदर, पानी का कलर जो है वो ग्रेइश और फिर ब्लैक होना शुरू हो जाएगा, या उसके अंदर टर्बिडिटी ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो सनलाइट नहीं आएगी। सनलाइट नहीं आएगी तो जो उसके अंदर प्लांट्स थे वो नहीं सर्वाइव कर पाएंगे, उनका फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, वो और ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं कंट्रीब्यूट कर पाएंगे उस पानी के अंदर। तो इस वजह से ओवरऑल पूरा वो साइकिल ही ऐसा बन जाएगा कि अब वहाँ पर एनएरोबिक कंडीशंस डेवलप हो जाएंगी। ऑक्सीजन की एब्सेंस में वहाँ पर केमिकल रिएक्शंस होंगी, ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होगा, तो वो पानी और ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। प्रॉपर्टीज़ ऑफ waste water के अंदर या फिर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ waste water के अंदर अगर हम बात करें तो waste water या सीवेज जो है वो बेसिकली है water plus liquid waste originated from the locality, जिसके अंदर डोमेस्टिक वेस्ट, डोमेस्टिक वेस्ट जो भी हमारे घर से क्लीनिंग, वॉशिंग, बेदिंग, कुकिंग, इन सब से जो वेस्ट जनरेट होता है, यह सारा वेस्ट डोमेस्टिक सीवेज के अंदर आता है। इंडस्ट्रियल सीवेज के अंदर इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ के थ्रू जो आता है वो कहलाएगा। फिर आता है बारिश वाला पानी जिसे हम बोलते हैं स्टोम वाटर डिस्चार्ज। तो स्टोम वाटर डिस्चार्ज जो आपके पास आएगा रेन्स की वजह से जो सरफेस रन ऑफ है। अब जाहिर सी बात है कि बारिश आई, अब बारिश का कुछ पानी हम पढ़ते हैं ना हाइड्रोलॉजी के अंदर कि बारिश आई, बारिश का अब कुछ पानी जो है वो बिल्डिंग्स के ऊपर रह गया, कुछ ट्रीज के ऊपर रह गया, इंटरसेप्ट हो गया इनके ऊपर, कुछ पानी यहाँ पर ग्राउंड के अंदर चला गया, कुछ पानी जो है वो सरफेस के ऊपर रन ऑफ हो रहा है। अब तो वो सरफेस रन ऑफ जितना इनफिल्ट्रेशन होता जाएगा उसके अलावा जो बच गया जो सरफेस पे चल रहा है उस पानी को हमें डील करना है। तो ये स्टोम वाटर ड्रेनेज के अंदर वो डायरेक्ट रन ऑफ वाला आएगा। Combination of kitchen and bathroom waste को हम सलेज बोलते हैं, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। सीवरेज सिस्टम, एंटायर जो सिस्टम है हमारा जिसके अंदर कलेक्शन से लेकर के फिर ट्रीटमेंट और फिर डिस्पोजल तक का जो सिस्टम है दैट इज सीवरेज सिस्टम। अब सीवरेज सिस्टम सेपरेट भी हो सकता है, मतलब आप स्टोम वाटर वाला जो पानी, बारिश वाले पानी को अलग से लेके जा करके डिस्पोज ऑफ करें और जो सीवेज वाला था उसको अलग से करें, तो सेपरेट भी हो सकता है, कंबाइंड भी हो सकता है, पार्शियली सेपरेट सिस्टम भी हो सकता है। अब इनको हम कैसे कैसे देख सकते हैं, आपको यहाँ पर एक इमेज दिखाई दे रही होगी। इस इमेज के अंदर आपको फर्स्ट में शो किया हुआ है कि sewage from domestic, commercial and industrial sources, ये जो पानी आया इसको आप कंबाइंड फॉर्म के अंदर कि यहाँ स्टोम वाला पानी भी है, बिल्डिंग से जो पानी आ रहा है वो भी है। मैं एक बार जूम इन कर देता हूँ। जैसे इस केस में आप देखेंगे यहाँ पर तो बारिश का जो पानी आया था स्टोम ड्रेन, ये भी इसके अंदर है यहाँ पर, और जो आपकी बिल्डिंग थी उस बिल्डिंग से जो वेस्ट आ रहा है वो भी इसके अंदर है।
जब ज़्यादा हो जाए या फिर आपको ये कह लीजिए कि बारिश का क्वांटिटी ज़्यादा आ रहा है तो ये डायरेक्टली यहाँ से आउटफॉल बाहर निकल जाएगा, जो भी आप जहाँ पर भी डिस्पोजल की साइट है। जो ट्रीट करने लायक है, जो ट्रीट करना है आपको, वो ट्रीट करने के लिए आप इस डायरेक्शन में यहाँ पर सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के अंदर इसको भेज देंगे। अब ये कौन सी कंडीशन थी? Dry weather condition. Dry weather मतलब जब बारिश वाला पानी अगर नहीं आता है तो बारिश वाला आएगा नहीं, सिंपल सिंपल जो भी वेस्ट आया इसको सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट में हमने भेज दिया। अब अगर वेट वेदर कंडीशंस में बात करेंगे, जब बारिश आ जाएगी तो बारिश के टाइम के ऊपर जो आपका सीवेज ट्रीट होने जा रहा था यहाँ पर, वो तो नीचे नीचे हैवी होने के कारण, स्पेसिफिक ग्रेविटी के कारण नीचे जाएगा, लेकिन बारिश वाले दिन पे अगर हम बात करेंगे तो उस केस में कुछ ना कुछ तो मिक्स होगा ही होगा। तो यहाँ से जब बारिश का पानी स्टोम ड्रेन से अब आ रहा है तो ये आउटफॉल सीवर के थ्रू बाहर चला जाएगा। तो ये तो था हमारा कंबाइंड सिस्टम इस केस में। ऐसे अगर हम वैसे देखें तो ड्राई वेदर के दौरान, ये पहला हमारा क्या है, ड्राई वेदर। ड्राई वेदर के दौरान आपका एक जो सेपरेट स्टोम सीवर था, मतलब बारिश का पानी अब स्टोम सीवर से तो आएगा ही नहीं, ड्राई वेदर है इस वक्त, और जो दूसरा आपका डोमेस्टिक सीवेज वाला था ये सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट तक डायरेक्ट चला जाएगा। तो इसमें हमने सेपरेट सिस्टम्स रख रखे हैं। अब अगर वेट वेदर के दौरान देखेंगे तो वेट वेदर के दौरान क्या होगा, बारिश का पानी आया तो बारिश का पानी आपका आ करके इस स्टोम वाले सीवर से निकल के सीधा सीधा चला गया, और जो भी सीवेज वाला पानी होगा वो सीवेज वाला सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के अंदर जाएगा। तो दोनों को सेपरेट रखा हुआ है हमने। तो ये आपके अलग अलग टाइप के कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। अब सैनिटरी सीवर कौन सा सीवर होता है? जो भी आपका डोमेस्टिक इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर्स को कैरी करने वाला जो सीवर होता है वो सैनिटरी सीवर कहलाता है। स्टोम सीवर वो इंडिविजुअल सीवर, वो पर्टिकुलर सीवर जो कि स्टोम वाटर को, रेन वाटर को लेके जा रहा है। कंबाइंड सीवर मिक्स हो जाएगा उसके अंदर डोमेस्टिक भी इंडस्ट्रियल भी। Industrial terms and condition applied की अगर इस कैटेगरी का है कि डोमेस्टिक के साथ मिक्स किया जा सके तो domestic industrial storm water sewage ये मिक्स हो जाए तो उसे कंबाइंड सीवर कह सकते हैं। हाउस सीवर वो सीवर है कि जो हमारी बिल्डिंग से म्यूनिसिपल सीवर तक कनेक्ट कर रही है, वो पाइप जो हमारी बिल्डिंग से म्यूनिसिपल सीवर तक कनेक्ट कर रही है, उस वेस्ट को लेकर के जा रही है। लेटरल सीवर्स क्या हो जाते हैं? लेटरल सीवर फिर जो हाउस सीवर से आगे डिस्चार्ज आ रहा है, the sewer carries discharge from two or more house sewers. Sub main जो आगे जाके मेन में गिर जाएगा, मेन या ट्रंक वाला जो सीवर है वो ऐसे बहुत सारे सब मेन सीवर से डिस्चार्ज लेकर के फिर लेके जा रहा है। आउटफॉल सीवर वो वाला सीवर जो फाइनल डिस्पोजल साइट के ऊपर जाके आपको इसको गिरा रहा है, तो आउटफॉल सीवर बिल्कुल लास्ट वाला एंड वाला सीवर जो होता है उसको हम बोलते हैं। कुछ और टर्म्स है। वेस्ट पाइप किसको बोलते हैं? वेस्ट पाइप एक ऐसी पाइप होती है जो कि किचन से, वॉश बेसिन से, इनसे वेस्ट को लेके जा रही है। इसके अंदर ह्यूमन वेस्ट भी हो सकता है, उसको भी हम वेस्ट पाइप बोलते हैं।
वेंट पाइप, वेंट पाइप आपने छत के ऊपर देखी होगी, जिसके आसपास आप जाते नहीं हैं। जब आपको फ्रेश एयर चाहिए होती है तो आप कहते हैं चलो शाम को छत के ऊपर चलते हैं। तो जब आप छत पे चले जाते हैं तो आप बताते हैं अपने छोटे भाई बहन को वो वाली पाइप से दूर रहना बस, ठीक है, क्योंकि आपको पता है उस वाली पाइप के पास जाने से क्या होता है, आपका एक्सपीरियंस रहा होगा। तो वेंट पाइप जो है वो ऐसी पाइप है जिसको ऊपर ले जा करके वेंटिलेशन के पर्पसेज के लिए हम इसको छोड़ देते हैं। सॉइल पाइप, जनरली ये जो वेंट पाइप्स हैं, जो वेस्ट पाइप्स होती हैं, इन्हीं को एक्सटेंड करके ऊपर तक ले जाते हैं, तो जिससे जो भी फाउल गैसेज हैं वो बाहर इवॉल्व हो जाएं, बाहर निकल जाएं। सॉइल पाइप की अगर हम बात करें तो सॉइल पाइप पर्टिकुलरली यूज़ किया जाता है वर्ड, इसलिए कोई सॉइल कैरी नहीं करती है, ये वर्ड यूज़ किया जाता है जो ह्यूमन वेस्ट होता है उसके लिए। तो वो पाइप जो कनेक्ट, जो कैरी करती है ह्यूमन वेस्ट को, that is known as soil pipe. Next, अब आते हैं पैरामीटर्स के ऊपर, या यहाँ से हमारे सवाल शुरू हो जाएंगे। अब तक था अंडरस्टैंडिंग वाला, बेस बनाने वाला कि हाँ waste water है क्या, इसके अंदर क्या टर्म्स यूज करते हैं, रिफ्यूज बोला तो क्या, गार्बेज बोला तो क्या मतलब, तो ऐसी टर्म समझ लेना। स्टॉर्म वाटर का मतलब क्या है, ड्राई वेदर फ्लो का मतलब क्या है, ये बातें समझ लेना इंपॉर्टेंट था। अब बात करते हैं कि पैरामीटर्स कौन कौन से हैं। अब पैरामीटर्स जैसे कि हमने रॉ वाटर के अंदर पढ़ा था वैसे ही यहाँ पर बात करेंगे कि उसके क्या क्या प्रॉपर्टीज या पैरामीटर्स रहेंगे यहाँ पर। सो फिजिकल पैरामीटर्स के अंदर सस्पेंडेड सॉलिड्स आ जाते हैं, टर्बिडिटी आ जाते हैं, कलर, टेम्परेचर, ये सारे आ जाते हैं जो हमने वहां पे भी पढ़े थे। सो सीवेज के अंदर ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक पार्टिकल्स दोनों होते हैं। अब इन दोनों शब्दों से दोस्ती कर लीजिए, क्योंकि जो ट्रीटमेंट के प्रोसेसेस होंगे उनमें ये समझने में मदद करेंगे। ऑर्गेनिक वेस्ट का मतलब क्या हो गया, ऐसा वेस्ट जिसके अंदर कोई भी वेजिटेबल वाला पोर्शन है, डेड एंड डिकेड एनिमल्स के पोर्शन है, या फिर ह्यूमन वेस्ट हो गया, कुछ भी ऐसा वेस्ट जो associated to a living being है, तो उसे हम बोल देंगे वो ऑर्गेनिक वेस्ट की कैटेगरी के अंदर आ गया। इनऑर्गेनिक वेस्ट की अगर हम बात करेंगे तो ये समझ लीजिएगा कंकर, पत्थर, मिट्टी, ऐसा कुछ, ठीक है। तो ये सब किस में आ गया, इनऑर्गेनिक वेस्ट के अंदर आ गया। तो जब हम बोलेंगे कि सीवेज को ट्रीट कर रहे हैं, इस सीवेज को ट्रीट करते वक्त ग्रिड चैम्बर बना दिया, ग्रिड चैम्बर के अंदर इनऑर्गेनिक वेस्ट रिमूव हो गया, तो इनऑर्गेनिक वेस्ट रिमूव होने का मतलब कि waste water जो आया था उस waste water के अंदर जो भी कंकर पत्थर ऐसा कुछ था वो सारे हैवी होने के कारण सेटल हो गए उस चैम्बर में जाके और वो रिमूव हो गए हैं। ऑर्गेनिक पार्टिकल्स हल्के होने के कारण सेटल नहीं हो पाते हैं, तो प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक में जाकर साठ परसेंट तक वहाँ सेटल हो पाते हैं। उसके बाद फर्दर बार बार उनको ऑक्सीजन दे दे के डी उनको ऑक्सीडाइज कर करके उनके ऑक्सीडेशन के बाद जा करके वो कहीं पर धीरे धीरे सेटल होना शुरू होते हैं। तो ऑर्गेनिक पार्टिकल्स हल्के होते हैं, इनऑर्गेनिक थोड़े से हैवी होते हैं, इसीलिए वो स्टार्टिंग की स्टेजेस में ही रिमूव भी कर लेते हैं हम। और इनऑर्गेनिक पार्टिकल्स, इनऑर्गेनिक वेस्ट को ना इतना ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि आपने देखा हो ना घर में अगर आप झाड़ू लगाते होंगे अगर, तो जो भी वेस्ट उससे जनरेट हो रहा है, अब वो वेस्ट अच्छी बात है कि डस्टबिन में डाल के डिस्पोज ऑफ कर दिया जाए जितना जल्दी हो, हो सके, लेकिन अगर वो कहीं पे पड़ा भी रह रहा है तो भी वो एनवायरनमेंट को इतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा रहा as compare to organic waste, क्योंकि ऑर्गेनिक वेस्ट डीकम्पोज होगा तो वो एक फाउल एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा। सो सीवेज के अंदर ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक पार्टिकल्स दोनों होते हैं। एवरेज टेम्परेचर सीवेज का जो कंसीडर करते हैं हम वो 20 डिग्री सेल्सियस हम कंसीडर करते हैं। जितना पानी आपके घर पे सप्लाई किया, किया जाता है उसका 80% हम कंसीडर यही करते हैं डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू से कि जो पानी सप्लाई किया गया उसका 80% वेस्ट में चला जाएगा। वेस्ट में चला जाएगा मतलब ऐसे नहीं है कि हमने वो पानी वेस्ट कर दिया, वो पानी हमने यूज़ कर लिया और यूज़ करने के कारण अब वो वेस्ट में कन्वर्ट हो गया। किचन में कुकिंग हो रही थी, वॉशिंग हो रही थी, क्लीनिंग हो रही थी घर की, तो उसके अंदर पानी यूज़ हुआ ना, अब वो पानी यूज़ कर लिया हमने, अब यूज़ करके वो कन्वर्ट हो गया है, अब वो wastewater बन गया है। तो जो पानी घर पे सप्लाई हुआ उसका 80% कंसीडर किया जाता है कि सीवेज में जाएगा। तो जब भी हम सीवेज के डिज़ाइन की बात करेंगे, डिस्चार्जेस की बात करेंगे, तो हम क्या बात करेंगे कि अगर किसी लोकेलिटी के अंदर 135 लीटर्स पर कैपिटा पर डे पानी सप्लाई किया गया, जिस लोकेलिटी की पॉपुलेशन कितनी है, 10,000 है, तो वहां से कितना waste water जनरेट होगा, तो हम क्या बोलेंगे कि 135 लीटर हर किसी को दिया गया, 10,000 लोगों को दिया गया और उसका 80% वापस आएगा सीवेज की फॉर्म में। तो आप इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे, आप इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे कि कितना waste water जनरेट हुआ। अब जो waste water जनरेट हुआ है उससे रिलेटेड आगे जो भी कहानी क्वेश्चंस में हमसे पूछेगा वो हम डील कर लेंगे। सो पार्टिकल्स जो प्रेजेंट होंगे wastewater के अंदर, केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करें अगर हम, तो केमिकल प्रॉपर्टीज को समझने से पहले हम देखते हैं कि जो सॉलिड के पार्टिकल्स हैं वो किस किस फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। सॉलिड पार्टिकल एक तो सस्पेंडेड फॉर्म के अंदर हो सकते हैं, जो सस्पेंशन में इधर उधर उस wastewater के अंदर मस्त घूम रहे हैं। एक डिसॉल्व जो बहुत ही छोटे हैं, बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं कि वो डिसॉल्व ही हो गए हैं, घुल मिल गए हैं एकदम पानी के साथ। फिर कोलॉइडल, कोलॉइडल जो है इनके बीच की रेंज के जो पार्टिकल्स ज़्यादा आएंगे, डिसॉल्व एक नैनोमीटर से छोटे होते हैं, एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के बीच में जो है वो कोलॉइडल आपके पास आ जाते हैं। फिर सेटलिएबल सॉलिड्स आते हैं। सेटलिएबल सॉलिड्स ऐसे सॉलिड्स होते हैं जिनको अगर आपने दो घंटे तक डिस्टर्ब नहीं किया, छोड़ दिया ऐसे ही पानी को, तो वो सेटल डाउन हो जाते हैं। तो suspended particles greater than hundred nanometre, डिजॉल्व वाले less than 1 nanometre, colloidal 1 to 100 के बीच में होते हैं। सेटलिएबल अगर आप उन्हें 2 घंटे तक अनडिस्टर्ब छोड़ देंगे तो वो सेटल हो जाएंगे, अलग से उनको हम सेपरेट कर सकते हैं। इन्हीं से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि व्हाट इज इमहॉफ कोन या इमहॉफ कोन का इस्तेमाल किस लिए करते हैं। तो याद रखना है सस्पेंडेड सॉलिड्स के लिए नहीं करते हैं, सेटलिएबल सॉलिड्स के लिए करते हैं। इनमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं सस्पेंडेड और सेटलिएबल के अंदर। सेटलिएबल सॉलिड्स इनसे भी बड़े साइज के हैं, ऐसे पार्टिकल्स जिनको अगर 2 घंटे तक छोड़ दिया जाए, जिस पानी को अनडिस्टर्ब 2 घंटे तक अगर छोड़ दिया जाए तो वो सेटल डाउन हो जाते हैं। तो सेटलिएबल सॉलिड्स के लिए इमहॉफ कोन का इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं कि आप इनके पैरामीटर्स क्या क्या हैं, क्या होना चाहिए, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। The amount of various kinds of solid present in waste water can be determined. अब आपको अगर बताना है कि Waste Water के अंदर कितने पार्टिकल्स, कितने सेडिमेंट्स प्रेजेंट हैं उसके अंदर, अगर आपको ये एक्सप्रेस करना है तो आप कैसे कैसे पता कर सकते हैं। पहला तरीका हो सकता है उस पानी को 2 घंटे तक छोड़ दो तो सेटलिएबल वाले पार्टिकल्स अलग हो जाएंगे। अब स्टेप बाय स्टेप समझते जाइएगा। सेटलिएबल हैं, सस्पेंडेड हैं, कोलॉइडल हैं हमारे पास या डिसॉल्व्ड हैं हमारे पास। अब इनको कैसे सेपरेट किया जा सकता है? अगर 2 घंटे तक डिस्टर्ब ना करें उस पानी को तो सेटलिएबल वाले सेटल हो जाएंगे। फिर उसके बाद फिल्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उस फिल्टर्स के साइज के अकॉर्डिंग हम ये देख सकते हैं कि अगर हम सस्पेंडेड वाले रेंज के फिल्टर ले लें तो सस्पेंडेड पार्टिकल्स अलग किए जा सकते हैं। अब जो पानी बच गया उसको इवेपोरेट कर लो, तो इवेपोरेट करने से जो डिसॉल्व वाले पार्टिकल्स थे वो बच जाएंगे। बचपन में एक्सपेरिमेंट किया था ना कि एक टीस्पून नमक आपने ऐड कर दिया पानी के अंदर, उसको घोल दिया अच्छे से। अब आपको नहीं पता लग रहा उसमें सॉल्ट है या नहीं है, लेकिन चेक करना है कि कितना अमाउंट ऑफ सॉल्ट उसके अंदर प्रेजेंट है, तो उस पानी को क्या करते थे, हीट करवा के इवेपोरेट करवा दो तो सिर्फ सॉल्ट सॉल्ट बच जाएगा उसके अंदर। तो वैसे ही डिसॉल्व वाले जो सॉलिड्स हैं वो पता करने के लिए आप उसे इवेपोरेट कर सकते हैं। So the suspended solids are also known as filterable solids that are retained on a filter of 1 micrometer pore size. एक माइक्रोमीटर पोर साइज के ऊपर जो रिटेन हो जाएंगे वो कहलाएंगे सस्पेंडेड सॉलिड्स। ऐसे सॉलिड्स जो 2 घंटे तक पानी को अनडिस्टर्ब छोड़ने पर मिल जाते हैं हमें, या इमहोफ कोन के अंदर हमें मिल जाते हैं, they are known as settleable solids. So waste water is allowed to stand in the cone for 2 hours and the quantity of solid settle down in the bottom is directly read out. कि कितने यहाँ पर पार्टिकल सेटल होके दिख जाते हैं वो डायरेक्ट यहाँ से हम इसे इसमें रीडिंग ऑब्जर्व कर लेते हैं। तो ये हमारे पास सेटलिएबल सॉलिड्स। तो समझ में आ जाएगा आपको कि कैसे हमने इनको सेपरेट किया। सबसे पहले इमहॉफ कोन में छोड़ दीजिए 2 घंटे तक, तो सेटलिएबल सॉलिड्स पता लग गए कि कितने थे।
फिर उसके बाद आप उसको फिल्टर कर लीजिए वन माइक्रोमीटर के फिल्टर से, तो उस पर सस्पेंडेड सॉलिड्स मिल जाएंगे। उसके बाद कोलॉइडल एंड डिजॉल्व वाले जो आपके पास हो गए तो उसके लिए इवेपोरेट कर दीजिए उस पूरे पानी को, तो उससे आपको वो मिल जाएगा। तो टोटल सबको ऐड कर देंगे तो टोटल सॉलिड्स एक बार में ही अगर टोटल सॉलिड्स चाहिए आपको तो फिर आप सिंपल है पूरे के पूरे पानी को इवेपोरेट कर लो, टोटल सॉलिड्स मिल जाएंगे उसमें से। पीएच वैल्यू, पीएच वैल्यू ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। इनिशियली फ्रेश सीवेज जो होता है वो एल्कलाइन इन नेचर होता है, बाद में एसिडिक हो जाता है बैक्टीरियल एक्शंस के कारण। क्लोराइड कंटेंट की अगर हम बात करें तो normal chloride content waste water के अंदर 120 मिलीग्राम पर लीटर हम कंसीडर करते हैं। डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन क्या है? डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन, अब ऑक्सीजन से रिलेटेड बहुत सारी टर्म्स आएंगी तो ध्यान रखिएगा इनमें। डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन वो ऑक्सीजन है जो पानी के अंदर घुली हुई है। अब डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन इंपॉर्टेंट किस किस के लिए है? एक्वेटिक प्लांट्स के लिए, एक्वेटिक एनिमल्स के लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। फोर पीपीएम तक, फोर मिलीग्राम पर लीटर तक कम से कम इतनी तो प्रेजेंट होनी चाहिए उनके सर्वाइवल के लिए। इससे कम है तो एक्वेटिक प्लांट्स जो हैं वो सर्वाइव नहीं कर सकते। ऑब्जेक्टिव में अगर आपसे पूछे कि डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को किस मेथड से पता किया जा सकता है तो विंकलर्स मेथड से हम इसको पता करते हैं। ये दो पॉइंट्स आपको यहाँ पर याद रखने हैं। क्लोराइड कंटेंट सीवेज के अंदर जनरली 120 मिलीग्राम पर लीटर होता है। केमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है? केमिकल ऑक्सीजन डिमांड है कि आपके सीवेज में वेस्ट है, ऑर्गेनिक वेस्ट, बायोडिग्रेडेबल भी हो सकता है, नॉन बायोडिग्रेडेबल भी हो सकता है। तो बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर दोनों को डीकंपोज करने के लिए कितनी ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ेगी, इसे हम क्या बोलते हैं? केमिकल ऑक्सीजन डिमांड बोलते हैं। बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक वेस्ट को डीकंपोज करने के लिए कितनी ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, इसे केमिकल ऑक्सीजन डिमांड हम कहते हैं। The oxygen equivalent to organic matter that can be oxidized is measured by using strong oxidizing agent in acidic medium. Potassium dichromate use करते हैं। ये सीओडी टेस्ट जो है इसे डाइक्रोमेट टेस्ट के नाम से भी हम जानते हैं। फिर biochemical oxygen demand, biochemical oxygen demand वो डिमांड होती है जो कि वो ऑक्सीजन है जिस ऑक्सीजन से बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक वेस्ट डीकंपोज किया जा सकता है, तो उसे बोलते हैं biochemical oxygen demand. Biological oxygen demand नहीं होता है। इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी क्वेश्चन आया बीओडी स्टैंड्स फॉर, तो बीओडी का मतलब होता है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। फिर अगर हम ऐसे एक्सप्रेस करें कि अगर थियोरेटिकली बात कर रहे हैं, एक्चुअली होता नहीं है ऐसा कि ऐसी ऑक्सीजन जो पूरा का पूरा जितना भी ऑर्गेनिक वेस्ट है वो सारा डिकम्पोज कर दे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है। लेकिन इमेजिन करें अगर हम, तो उस ऑक्सीजन को बोलेंगे थियोरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड, वो ऑक्सीजन की क्वांटिटी जो कि सारा का सारा वेस्ट डिकम्पोज कर दे। अब केमिकल ऑक्सीजन डिमांड की भी बात करें अगर हम, या फिर बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की भी बात करें, तो इनके अंदर कंप्लीट वेस्ट को डिकम्पोज ये फिर भी नहीं कर सकते, हंड्रेड परसेंट को नहीं कर सकते, लेकिन अगर इमेजिन करें कि अगर कर दे तो उस केस में टोटल जो ऑक्सीजन यूटिलाइज हुई पूरा का पूरा वेस्ट डिकम्पोज करने के लिए, तो उसे हम बोलते हैं थियोरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो थियोरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड सबसे ज़्यादा होती है, फिर केमिकल जो कि बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट के थे, और फिर आती है biochemical oxygen demand. When a sewage is disposed of in a river, the rate of depletion of dissolved oxygen of the river mainly depends on. तो आपने अगर सीवेज को रिवर के अंदर डाल दिया तो अब उस रिवर के अंदर पानी जो था फ्रेश वाटर, उस फ्रेश वाटर के अंदर जो ऑक्सीजन थी वो ऑक्सीजन अब जो वेस्ट आया उसको डीकम्पोज करेगी। तो अब उस वेस्ट की रिक्वायरमेंट क्या थी, वो वेस्ट कितना ऑक्सीजन मांग रहा है कि डीकम्पोज करने के लिए। आपने क्या किया, फ्रेश वाटर जा रहा था, ये फ्रेश वाटर जा रहा था, इस फ्रेश वाटर के अंदर आपने वेस्ट वाटर ऐड कर दिया। अब ये जो वेस्ट वाटर आपने ऐड किया है, ये वेस्ट वाटर कह रहा है कि मेरी तो बीओडी है, मेरी तो कुछ बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड्स हैं। तो ये फ्रेश वाटर कहेगा क्या डिमांड्स हैं आपकी, तो ये कहेगा मुझे इतनी ऑक्सीजन चाहिए होगी इस वेस्ट को डिकम्पोज करवाने के लिए। तो जितना इसका बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड होगा इस पे ही तो डिपेंड करेगा कि यहाँ की जो ऑक्सीजन थी वो कितनी यूटिलाइज होगी या कितनी डिप्लीट होगी, कितनी खत्म होगी। So when a sewage is disposed of in a river, the rate of depletion of dissolved oxygen of the river mainly depends on कि इसका बीओडी कितना है, ये कितना मांग रहा है, इसको कितना चाहिए, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ से ये यूटिलाइज होने वाला है। The BOD test, biochemical oxygen demand, बार बार मैं डेफिनेशन क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ईएससी में भी क्वेश्चन आया हुआ है तो एसएससी में तो बिल्कुल नॉर्मल सी बात है कि ऐसा क्वेश्चन पूछ लेना। तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड टेस्ट को कंडक्ट किया जाता है पाँच दिन के लिए बीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के ऊपर डार्क बॉटल्स के अंदर डाल के। The amount of oxygen utilized by micro organisms anaerobically is called as BOD. Second statement जमा नहीं, गलत है। एनएरोबिक तो मतलब ऑक्सीजन की एब्सेंस में, बीओडी के अंदर वो ऑक्सीजन जो कि अब नाम ही यही है biochemical oxygen demand, organic waste को डिकम्पोज करने के लिए जो आपका ऑक्सीजन यूटिलाइज हो रहा है। सेकंड गलत हो गया। आगे बढ़ते हैं। What is the theoretical oxygen demand of 300 milligram per litre glucose solution? ये सवाल बहुत बार एग्जामिनर्स का फेवरेट हो जाता है, कहीं ना कहीं ये सवाल पूछ ही लेता है और रटे रटाए उत्तर नहीं चलेंगे।
180 करके कुछ करते हैं, 180 करके क्या करते हैं? देखो 180 से डिवाइड होता है कुछ, कुछ क्या होता है, या तो याद रख लीजिए 192 बाई 180 वाला, या फिर प्रोसेस याद रख लीजिए कि ग्लूकोज जो आपके पास होता है, ग्लूकोज होता है C six H twelve O six. इसका अगर मॉलिक्यूलर वेट देखेंगे तो C six H twelve O six का मॉलिक्यूलर वेट आपके पास आता है 180। कार्बन 12 था, इंटू सिक्स कर दिया, हाइड्रोजन का खुद का 12, ऑक्सीजन आपके पास 16 इंटू सिक्स कर लीजिएगा तो आपके पास इसका आ गया 180। 6 ऑक्सीजन के साथ मिल करके ये six C O two plus six H two O बना देता है। अब आपने यूज किया 180 ग्राम ग्लूकोज, 180 ग्राम ग्लूकोज को ऑक्सीडाइज करने के लिए 192 ग्राम ऑक्सीजन की जरूरत पड़ी to give 264 gram carbon dioxide. अब तक जितने भी सवाल आए हैं ऐसे क्वेश्चंस वो ईएससी में और उसको सेम रिपीट एक बार एसएससी, एसएससी ने भी किया था, वो आए हैं ऑक्सीजन से रिलेटेड है कि कितनी ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वाला आपको ना करना हो तो भी चल जाएगा। आपको यहाँ से दिखा कि 180 ग्राम ग्लूकोज को ऑक्सीडाइज करने के लिए 192 ग्राम ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ी, तो 1 ग्राम ग्लूकोज के लिए कितना होगा, 192 बाई 180। क्वेश्चन में आपको दिया है कि 300 मिलीग्राम पर लीटर के लिए कितना होगा, तो 192 बाई 192 बाई 180। अब 300 मिलीग्राम पर लीटर में पुट किया तो आंसर आ जाएगा मिलीग्राम पर लीटर में, जिस यूनिट में ये पुट करेंगे उसी में आंसर आ जाएगा। सो 320 हमारा आंसर आ गया। अब ये क्वेश्चन आपसे पूछा ही गया है, बहुत बार पूछा गया है, तो इसीलिए या तो ये याद रख ले कि 192 बाई 180 से मुझे मल्टीप्लाई करना है फटाफट और आंसर आ जाएगा, लेकिन प्रोसेस भी याद होना चाहिए। अब तक तो नहीं पूछा है, लेकिन हो सकता है पूछ ले कि जब ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है तो उसके लिए कितना कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा या कितना कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा। तो फिर उस केस में आपको यही देखना होगा कि पर ग्राम ग्लूकोज के लिए, या फिर आपको जैसे इसमें बोला कि 300 मिलीग्राम पर लीटर वाला ग्लूकोज सॉल्यूशन अगर है तो उसके लिए कितना ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रिलीज होगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड के लिए आपको क्या देखना पड़ेगा कि 180 ग्राम ग्लूकोज के लिए आपको 180 ग्राम अगर ग्लूकोज लेते हैं 192 ग्राम ऑक्सीजन के साथ, तो वो आपको 264 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड। तो 180 के रेफरेंस में 264 ग्राम बोला आपने, अगर 1 ग्राम के लिए देखेंगे तो वो हो जाएगा 264 बाई 180। फिर इसके बाद अगर आप 300 मिलीग्राम पर लीटर के लिए देखेंगे तो वो हो जाएगा 264 बाई 180 इंटू 300। तो कितनी कार्बन डाइऑक्साइड पर लीटर रिलीज होगी, 440।
440, very good, 440 milligram पर लीटर। हालांकि पूछता नहीं है, अभी तक नहीं पूछा है, लेकिन अगर पूछ ले कभी तो आपको ये याद रखना है। तो इसीलिए अगर ये रिएक्शन आती है तो लिख देंगे, फिर भी अगर ये वैल्यूज ही याद कर लें तो टाइम बचेगा वहां पे। ग्राम और मिलीग्राम को चेंज नहीं करेंगे। क्या ग्राम और मिलीग्राम को इसलिए नहीं चेंज करेंगे क्योंकि रेफरेंस देखिए आप, यहाँ पर वन ग्राम, यहाँ पर, यहाँ पर भी ग्राम में थी वैल्यू, यहाँ पर भी ग्राम में थी, तो 192 ग्राम अपॉन 180 ग्राम। अब ये यूनिट लेस हो गया है, जितनी यूनिट यहाँ पर पुट करेंगे, जिससे मल्टीप्लाई करेंगे, वही यूनिट में आंसर आ जाएगा। हमने 300 मिलीग्राम पर लीटर में पुट किया तो आंसर हमारा 300 मिलीग्राम, मिलीग्राम पर लीटर में आ गया आंसर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। थोड़ा सा दिखने में खतरनाक लगता है कि क्या केमिकल रिएक्शन चल रही है, लेकिन है बहुत सिंपल, प्रोसेस यही रहेगा। ऐसा नहीं है कि अलग अलग कोई केमिकल रिएक्शंस आपको दे देगा। ग्लूकोज का ही पूछता है जनरली, ग्लूकोज की इक्वेशन अगर आपको याद है तो आप इजीली बता पाएंगे। तो 192 बाई 180 करना है, जो क्वेश्चन के अंदर वैल्यू दी हुई हो 300, 400, 500 या जो भी दे दे, बस उससे मल्टीप्लाई कर देना 192 बाई 180 को, तो आंसर जल्दी आ जाएगा हमारा। फिर आते हैं बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, जो अभी अभी हमने डिस्कस किया था कि वो ऑक्सीजन की क्वांटिटी जो चाहिए होगी बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक वेस्ट को डीकंपोज करवाने के लिए, वो कहलाती है biochemical oxygen demand. Biochemical oxygen demand को पता कैसे करते हैं कि किसी पर्टिकुलर वेस्ट का कितना ऑक्सीजन डिमांड है। शुरू शुरू में क्या होता है कि जल्दी जल्दी ऑक्सीजन यूटिलाइज करता है, जितना ज़्यादा ऑर्गेनिक वेस्ट प्रेजेंट होता है उतना ही जल्दी जल्दी वो पानी की ऑक्सीजन को यूटिलाइज करता रहता है, फिर बाद में धीरे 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 यूज़ करता रहता है। तो अगर हमें ऑब्जर्व करना है तो एक टाइम तो लेना होगा। जैसे कंक्रीट की स्ट्रेंथ होती है, हम क्या बोलते हैं कि 28 डेज तक की स्ट्रेंथ काउंट कर लो। क्या 28 डेज बाद कंक्रीट की स्ट्रेंथ नहीं बढ़ती क्या? तो बढ़ती है, बिल्कुल बढ़ती है, लेकिन हम 28 डेज के अकॉर्डिंग टेस्ट कर लेते हैं कि 28 डेज पर कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ इतनी होती है। तो कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ को डिफाइन करने के लिए हमने 28 डेज का पीरियड लिया। वैसे ही हम यहाँ पर कह रहे हैं कि ऑक्सीजन तो यूटिलाइज होती रहेगी, बाद में भी होगी, लेकिन हम 5 दिन के अकॉर्डिंग मान रहे हैं। 5 डेज का टेस्ट कर लेंगे तो उसे BOD 5 बोल देंगे कि 5 दिन पर कितनी ऑक्सीजन यूज करेगा ये पानी, उसको उसकी BOD 5 बता देंगे हम। तो BOD रिप्रेजेंट की जाती है BOD 5 या 5 डेज पर 20 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर के ऊपर, जो कि 67% होती है अल्टीमेट BOD की। अब ये धीरे धीरे वर्ड जो है ना, वेस्ट कितना वेस्ट है, आपके पास कोई पानी है, अब कोई आपसे पूछे कि ये कितना गंदा पानी है या कितना Waste Water है, तो उसकी डेफिनेशन क्या है, उसका पैरामीटर क्या है ये डिफाइन करने का, तो उसको हम बताते हैं उसकी बीओडी से कि इसको कितना ऑक्सीजन चाहिए होगा, उससे बताते हैं कि कितना ऑक्सीजन चाहिए होगा इस वेस्ट को डिकम्पोज करवाने के लिए, उससे उसकी इंटेंसिटी बताते हैं कि ये Waste Water कितना Waste Water है। तो आप जो पांच दिन का टेस्ट करते हैं वो लगभग 67% रिप्रेजेंट करता है कि टोटल वेस्ट कितना है इसके अंदर, या टोटल ऑक्सीजन कितनी चाहिए होगी, अल्टीमेट ऑक्सीजन कितनी चाहिए होगी सारे के सारे वेस्ट को डिकम्पोज करने के लिए। तो 67% वाली वैल्यू आती है अगर हम पाँच दिन के ऊपर टेस्ट करते हैं, तो जो टोटल वेस्ट होगा उसका लगभग 67% हमें पाँच दिन के ऊपर मिल जाता है कि इतनी ऑक्सीजन यूटिलाइज होगी। अब इसके लिए क्या होता है, अगर आप टेस्ट करना शुरू किया आपने, आपने इनिशियली देखा कि डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन, लेट से इनिशियली देखा कि डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है वो 25 मिलीग्राम पर लीटर थी, और बाद में जाकर के देखा तो पता लगा कि वो 5 मिलीग्राम पर लीटर रह गई। पांच दिन बाद आपने देखा, कितने दिन बाद, 5 डेज बाद। तो क्या आपको पता लग पाएगा कि कितनी ऑक्सीजन यूटिलाइज हुई थी? आप इसमें बता सकते हैं कि यहाँ 25 से 5, 20 मिलीग्राम पर लीटर यूटिलाइज हो गई। ये एक जस्ट एक एग्जांपल है, प्रोसेस एक्चुअल डिस्कस करेंगे अभी हम। तो पांच दिन में कितनी यूटिलाइज हुई पता हो गया हमें। आज आपने टेस्ट किया था कि 25 मिलीग्राम पर लीटर है, और आज से पांच दिन बाद आकर के आपने देखा तो जीरो मिली आपको 5 डेज बाद। तो क्या आप श्योर होंगे कि 25 मिलीग्राम पर लीटर ही चाहिए उस वाटर को डिकम्पोज होने के लिए, इतनी ऑक्सीजन ही चाहिए उसको डिकम्पोज होने के लिए? क्या आप श्योर होंगे? हम कहेंगे नहीं पता। क्यों नहीं पता? क्योंकि हमें क्या पता कि एक दिन बाद ही वो जीरो हो गया था, या दो दिन बाद जीरो हुआ, तीन दिन बाद जीरो हुआ, चार दिन बाद जीरो हुआ, कह सकते हैं ना। अगर मान लीजिए आपके घर के अंदर 10 चपाती रखी हुई थी, पांच आपने खा ली, पांच बची रह गई शाम तक, तो घर वाले कहेंगे कि हाँ इसने खाना खा लिया था। अब 10 में से मान लीजिए जीरो बच गई, शाम तक घर वाले अगर आए बाद में, मान लीजिए काम से बाहर गए हुए थे, तो वो कहेंगे हमारा बच्चा कहीं भूखा तो नहीं रह गया, कहीं रोटी कम तो नहीं पड़ गई, तो वो पूछते हैं ना। तो इसी तरीके से हम देख रहे हैं कि हमें चेक करना है पांच दिन में कितनी यूटिलाइज हुई। अब ये पांच में से क्या पता फर्स्ट डे ही खत्म हो गई, सेकंड डे खत्म हो गई, थर्ड डे हो गई, कब ये जीरो हुआ हम बता नहीं पाते। तो इस केस में बीओडी बता पाना मुश्किल हो जाता है जब फाइनल जीरो हो जाए। क्लियर? तो इन्हीं का यूज आएगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के अंदर।
The BOD is determined by diluting a known volume of sample. Waste water का कुछ सैंपल होगा हमारे पास, उसमें थोड़ा एरेटेड वाटर ऐड करेंगे, ऐसा पानी ऐड करेंगे जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट हो ताकि वो डिकम्पोज हो पाए। तो एरेटेड वाटर इसके अंदर हम ऐड करेंगे, फिर उसके बाद हम कैलकुलेट करेंगे कि डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन अब कितनी है। मतलब आपने सैंपल बना लिया कि wastewater जो था प्लस इसके अंदर एरेटेड वाटर ऐड किया, इस वाटर का डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन शुरुआत में कितना था, पहले दिन कितना था, पाँच दिन बाद कितना था, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन फाइनल कितना था। अब क्योंकि हमने इसमें ये wastewater के साथ एरेटेड वाटर मिलाया या ऐसा पानी जिसके अंदर ऑक्सीजन थी अच्छी खासी मात्रा में, उस पानी को मिलाया, तो एक डाइल्यूशन फैक्टर का भी हम इस्तेमाल करते हैं। डाइल्यूशन फैक्टर होता है कि कितना मिक्स करने के बाद, ये जब मिक्स कर दिया तो टोटल वॉल्यूम कितना अपॉन wastewater का वॉल्यूम कितना था। The diluted sample is then incubated at 20 degree Celsius for 5 days और पाँच दिन के बाद हम फिर से उसकी डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कैलकुलेट करते हैं। जितना डिफरेंस आता है उनके अंदर उसके अकॉर्डिंग हम बताते हैं कि कितना ऑक्सीजन कंज्यूम हुआ होगा। तो बीओडी का हमारा फॉर्मूला होता है डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन इनिशियली कितना है माइनस डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन फाइनली कितना है into dilution factor. Dilution factor होता है कि आपने wastewater प्लस साफ पानी या ऐसा पानी जिसमें खूब सारी ऑक्सीजन थी, एरेटेड वाटर आपने ऐड किया, डिवाइडेड बाय wastewater. तो wastewater से डिवाइड करना है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपने 95 ml एरेटेड वाटर लिया अगर, और इसके साथ 5 ml waste water consider किया अगर, तो इसका डाइल्यूशन फैक्टर कितना हो जाएगा, 95 प्लस 5 डिवाइडेड बाय 5, तो 20 हो जाएगा। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन में वो बोलता है कि a 5 ml waste water has been diluted to 100 ml, तो अब इसका मतलब क्या हो गया, 5 ml जो था उसमें 95 ऐड करके 100 बना दिया गया। तो थोड़ा सा वर्ड्स पर ध्यान दीजिएगा कि डायरेक्टली आपको एरेटेड वाटर दिया है या ये दिया है कि उस wastewater का टोटल वॉल्यूम कितना बना दिया एरेटेड वाटर ऐड करके, तो इन वर्ड्स पर आप ध्यान दीजिएगा। फिर dissolved oxygen initial minus final into dilution factor से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल क्वेश्चन जो हर बार इस टॉपिक को समझने के लिए हम करते होते हैं। डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन इनिशियल आपको दे रखा है कि 5 मिलीग्राम पर लीटर था, जब 5 दिन बाद देखा तो 2 मिलीग्राम पर लीटर है। 5 ml of sample is mixed to form 100 ml।
तो 5 एम एल जो था उसको मिक्स किया एरेटेड वाटर के साथ ताकि 100 एम एल डाइल्यूटेड सैंपल बन जाए। तो इसका मतलब 5 प्लस हंड्रेड, 5 प्लस 95 किया होगा तब जाके वो 100 बना होगा। तो आप अगर dissolved oxygen, sorry dilution factor अगर आप पता करेंगे तो डाइल्यूशन फैक्टर होता है कि डाइल्यूटेड सैंपल का वॉल्यूम कितना है, डाइल्यूटेड सैंपल का वॉल्यूम कितना है डिवाइडेड बाय waste water. तो waste water डाइल्यूटेड आपके पास 100 हो गया, ये 5 हो गया, तो ये 20 आ गया। बीओडी की अगर हम बात करेंगे तो BOD will be defined as BOD 5, कौन सी बीओडी? 5 वाली, अल्टीमेट वाली नहीं। BOD 5 will be defined as dissolved oxygen initial कितना है, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन फाइनल कितना है, multiplied by dilution factor. Dissolved oxygen initially 5 था, फाइनल 2 था, डाइल्यूशन फैक्टर 100 बाई 5 था, तो आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, 60 मिलीग्राम पर लीटर या 60 ppm, 60 ppm, 60 milligram पर लीटर। अब यहीं पे अगर वो सवाल आपसे ये पूछ ले कि इनिशियल डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन 5 था, फाइनल डीओ जो है वो 0 था, 5 दिन बाद जब आकर के देखा तो आप कहेंगे हमें नहीं पता, हमें नहीं पता कब 0 हुआ। और इसमें आपको ये दे दिया 5 ml of sample is mixed with 95 ml, तो 5 प्लस 95 किया तो 100 बन गया। तो डाइल्यूशन फैक्टर आपको कैलकुलेट करना आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 2 में हमें नहीं पता कि कब वो 0 हुआ था, तो 5 दिन में BOD 5 तो ये बताता है कि 5 दिन में कितनी ऑक्सीजन यूटिलाइज करेगा। अब हमें नहीं पता कि ये 0 पहले दिन ही हो गया, तो हो सकता है और ज्यादा चाहिए होता है इसको, इसके अकॉर्डिंग तो हम बोल देंगे कि ये 5 मिलीग्राम उसने यूज किया, लेकिन हमें क्या पता उसने एक दिन में ही 5 यूज कर लिया हो, 2 दिन में यूज कर लिया हो, 3 दिन में यूज कर लिया हो। तो BOD 5 नहीं बता सकते हम इसका, एज फाइनल डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन हमें 0 मिला इसके अंदर। अब जो बीओडी यूटिलाइज हो रही है या जो ऑक्सीजन यूटिलाइज हो रहा है वो ऑक्सीजन कैसे कैसे यूटिलाइज हो रहा है इसकी बात कर लेते हैं। समय के साथ साथ ऑक्सीजन कैसे यूटिलाइज हो रहा है। तो पहली स्टेज के अंदर जो ऑक्सीजन यूटिलाइज होगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम, हम बीओडी की बात कर रहे हैं, तो उस डिमांड को हम क्या बोल देते हैं, कार्बोनेशियस डिमांड कहते हैं या फर्स्ट स्टेज डिमांड कहते हैं। बाद में जो सेकंड स्टेज में यूटिलाइज होता है उसे नाइट्रोजनस डिमांड या फिर सेकंड स्टेज डिमांड बोलेंगे। The first demand occurs due to oxidation of organic matter and is called as carbonaceous demand or first stage demand. The later demand occurs due to biological oxidation of ammonia and is called as nitrogenous demand or second stage demand. Nitrogenous demand starts only after 8 days because the production of because the reproduction rate of nitrification bacteria is very low. आपसे पूछा जाता है कि अगर बीओडी कितने स्टेजेस में होता है, दोबारा से सुनिए, आपसे अगर पूछा जाता है कि बीओडी कितने स्टेजेस में यूटिलाइज होता है ऑक्सीजन, तो पहले ऑक्सीजन यूटिलाइज होगा कार्बोनेशियस, कार्बन वाले कंपाउंड्स को डीकम्पोज करने के लिए ऑर्गेनिक वेस्ट के अंदर। बाद में जो अमोनिया प्रेजेंट होता है उसके अंदर आठ दिन बाद लगभग अमोनिया जो प्रेजेंट होता है उसको डीकम्पोज करना स्टार्ट करता है। तो कार्बोनेशियस डिमांड पहले आती है, फिर आती है नाइट्रोजनस डिमांड। कल भी हमने बात की थी ना waste water, raw water engineering के अंदर कि फ्री अमोनिया जो होता है N H three, that denotes recent pollution, फिर धीरे धीरे वो डीकम्पोज होता रहता है। पार्टली डीकम्पोज्ड मैटर जो होता है वो हाईली टॉक्सिक होता है, फुल्ली डीकम्पोज मैटर जो होता है वो टॉक्सिक नहीं होता है, उसकी वजह से बस मेथेमोग्लोबिनीमिया नाइट्रेट्स की वजह से जो होता है। तो जो भी वेस्ट वाटर होता है उसके अंदर अमोनिया प्रेजेंट रहता है और ऑर्गेनिक वेस्ट भी है। तो अब ऑर्गेनिक वेस्ट जो कार्बन वाला है वो पहले डिकम्पोज हो जाएगा और बाद में नाइट्रोजन वाले जो वेस्ट हैं वो डिकम्पोज होने शुरू होंगे। तो कार्बोनेशियस डिमांड फर्स्ट स्टेज होती है और नाइट्रोजनस सेकेंड स्टेज डिमांड होती है। अब अगर हम बात करें कि ultimate total amount of waste कितना प्रेजेंट है, तो फिर से वही बात आ जाएगी कि पैरामीटर क्या है ये डिफाइन करने का कि वेस्ट को बता किससे रहे हो। तो हमने कहा ऑक्सीजन से बता रहे हैं, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड से बता रहे हैं कि इस वेस्ट को कितना ऑक्सीजन चाहिए डिकम्पोज होने के लिए। तो हमने कहा ठीक है, सबसे पहले हमने पूछा कि टोटल बताना है, टोटल अमाउंट ऑफ वेस्ट कितना प्रेजेंट है, तो उस टोटल अमाउंट ऑफ वेस्ट को डिकम्पोज करने के लिए कितना ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, तो वो हम बता रहे हैं। सो, आपके पास एल टी है amount of organic matter present at any time, कुछ टाइम, कोई भी टाइम टी के ऊपर कितना आपके पास अमाउंट ऑफ ऑर्गेनिक मैटर बचा हुआ है। टी को टाइम डेज रिप्रेजेंट करते हैं हम। के जो है उसे बोलते हैं कि रेट कांस्टेंट, कि डीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट, ऑक्सीजन कैसे खत्म होता जा रहा है पर डे, तो ये डीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट या रेट कांस्टेंट उसे हम बोल देते हैं। ज्यादा से ज्यादा कितना ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है या ज्यादा से ज्यादा कितना ऑक्सीजन चाहिए होगा उस सारे ऑर्गेनिक वेस्ट को डीकम्पोज करने के लिए, या यूं कहें कि अल्टीमेट जो आपका ऑर्गेनिक वेस्ट है वो कितना होगा, अल्टीमेट ऑक्सीजन वाली डिमांड कितनी होगी, वो कह रहे हैं हम यहाँ पर। तो इसके अंदर हम ऐसे बोलते हैं कि जो रेट होगा amount of organic matter present at any time with respect to time, तो D L T upon D T वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा कि रेट ऑफ डिप्लीशन जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, कितना आपके पास वेस्ट प्रेजेंट है। जैसे इनिशियली अगर आप देखेंगे तो बहुत सारा वेस्ट प्रेजेंट है, जल्दी जल्दी ऑक्सीजन जो है वो कंज्यूम होगा यहाँ पर, तो वो जो कंजम्पशन का रेट है वो डिपेंड करेगा कितना वेस्ट वहां पर प्रेजेंट है उसी के अकॉर्डिंग। तो इसीलिए हम यहाँ पर लिख रहे हैं कि rate of depletion directly proportional कितना उस टाइम के ऊपर ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है। यहां से आपने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटा के ये डीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट लगा दिया। फिर उसके बाद आप इसे इंटीग्रेट कर रहे हैं। इंटीग्रेट करने पर आपकी फाइनल वैल्यू आती है L T is equal to L naught into E raise to the power minus K T. Log base E के रिस्पेक्ट में हम यहाँ पर आप इंटीग्रेट करने के बाद पुट कर रहे हैं, लॉग हटा दिया तो ये ई की पावर माइनस के टी आ गया। अब बीओडी किसी भी टाइम टी पे अगर आप देखेंगे कि कितना डिमांड है तो वो आ जाएगा अल्टीमेट क्या था उसमें से कितना हट चुका या कितना है एट प्रेजेंट उसकी बात कर रहे हैं, तो कितना ऑक्सीजन और चाहिए होगा, तो biochemical oxygen demand in T days की कितनी होगी, तो L naught minus at present कितना प्रेजेंट है। समझ में आया आपको? एल टी हमने बोला कि amount of organic matter present at any time, इस टाइम कितना ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है। एल नॉट था अल्टीमेट वाला, तो टी डेज के अंदर कितना बीओडी आया हमारे पास, अल्टीमेट में से कितना प्रेजेंट में है वो आप कर दीजिए। तो एल नॉट में से L naught into E raise to the power minus K T कर दिया। यहां से इसको सिंप्लीफाई करके हम ये बता सकते हैं कि हमारा जो फॉर्मूला निकल के आ गया ये याद रखना है हमें अब कि कितने भी टी डेज के ऊपर कितनी बीओडी है ये अगर आपको चेक करना है तो अल्टीमेट बीओडी क्या है into one minus E raise to the power minus K T आपको पुट करना है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अब डीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट जो किसी गिवन सिस्टम के लिए होता है वो कैसी इंप्योरिटीज प्रेजेंट है इनके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि अगर शुगर जो है वो प्रेजेंट है तो उस केस में डीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट की वैल्यू ज़्यादा होती है। कुछ और कॉम्प्लेक्स इंप्योरिटीज जैसे फिनोल, टोलिन, एल्डिहाइड्स ये सब हैं तो उनके लिए के की वैल्यू लेस होती है। के की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन रहेगी, इतना ज़्यादा आपको सोचना नहीं पड़ेगा जेईई एग्जाम्स के लिए। तो in general deoxygenation constant can be under base E या फिर बेस 10। अगर नहीं गिवन होगा तो आप बेस ई चूज कर लीजिएगा। वैसे तो क्वेश्चन में दिया हुआ होना चाहिए कि बेस ई लेना है, बेस 10 लेना है। E raise to the power something की वैल्यू अगर क्वेश्चन में गिवन है तो आप समझ जाइएगा। कैलकुलेशन अगर आपको आसान करनी हो, उसमें कुछ गिवन ना है तो 10 भी ले सकते हैं, लेकिन अगर कैलकुलेटर हो आपके पास तो आप ई बेस लीजिएगा। तो BOD T is equal to L naught one minus E raise to the power minus K T. यहाँ पर के की वैल्यू वो यूज करेंगे, अगर ई बेस यूज कर रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग के की वैल्यू यूज करिएगा, अगर 10 यूज कर रहे हैं तो उसके रेफरेंस में आपको के की वैल्यू इस्तेमाल करनी होगी। अगर आपको के की वैल्यू पूछे कोई और टेम्परेचर पर 20 डिग्री के अलावा कोई और टेम्परेचर पर अगर आपसे के की वैल्यू पूछी पूछता है तो आपको बताना है कि deoxygenation constant K D at any T degree Celsius is equal to कि जो 20 डिग्री सेल्सियस पर वैल्यू थी multiplied by 1.047 raise to the power T minus twenty. अब ऑब्जेक्टिव में अगर ये क्वेश्चन आएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि ये वाला जो क्वेश्चन होगा इसमें 1.047 जेनरिक सी वैल्यू ही दी हुई होनी चाहिए, तभी हम सॉल्व कर पाएंगे। एग्जैक्ट न्यूमेरिक वैल्यू होगी तो बिना कैलकुलेटर कैसे करेंगे।
So this equation is known as Van't Hoff Arrhenius equation. इस इक्वेशन का नाम वेंट हॉफ एरेनियस इक्वेशन आता है। The rate of BOD exerted at any time, rate of BOD exerted किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कि कितना बीओडी बचा हुआ है, कितना बीओडी रिमेनिंग है। Standard BOD is measured at 20 degree Celsius and 5 days के ऊपर। करेक्ट सीक्वेंस क्या है कि थियोरेटिकल ऑक्सीजन डिमांड सबसे ज्यादा होगी, फिर केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, फिर उसके बाद आपकी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट, उसके बाद बात करते हैं केमिकल ऑक्सीजन डिमांड। ये तो ऑलरेडी हम देख ही चुके हैं। Theoretical oxygen demand this has also been done. Ultimate का जो बीओडी 5 होता है वो अल्टीमेट का लगभग 67% होता है। BOD test is conducted at a temperature of 20 degree Celsius पे बीओडी टेस्ट हम करते हैं। The standard 5 day BOD at 20 degree Celsius as compare to the ultimate BOD is, तो 5 दिवस की जो बीओडी होती है लगभग 67% होती है as compare to total BOD या अल्टीमेट वाली बीओडी जो है उसके कंपैरिजन में। The ratio of 5 day BOD to ultimate BOD is about, तो 5 डे और अल्टीमेट का लगभग 2/3 का प्रोपोर्शन हो गया, 67% का मतलब तो यही है। नेक्स्ट, उसके बाद following observations were made on a 3% dilution of waste water. Dilution आपको एरेटेड वाटर का गिवन है, 5 दिन के बाद आपको इतना गिवन है इसका। DO of waste water sample 0.6 milligram per litre, calculate 5 day BOD and ultimate BOD आपको बतानी है। हाँ, डीऑक्सीजनेशन, डीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट पे आता है। देखिए एक चीज के लिए आप थोड़ा सा प्रिपेयर रहें कि फेस Waste Water Engineering पूरा पढ़ना है, तो आने वाले 1-2 घंटे और जो हैं वो लगेंगे, तो जस्ट बी प्रिपेयर्ड और आराम से मस्त पढ़ते रहें। कोई जल्दबाजी नहीं हो रही है, कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा है, कोई टॉपिक स्किप हो रहा है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि क्वेश्चंस नहीं कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, सब कवर हो रहा है, बस शांतिपूर्ण तरीके से मस्त आराम से पढ़ते रहें। देखिए, following observations were made.
देखिए question, following observations were made on a 3% dilution of waste water. 3% dilution का मतलब हो गया कि डाइल्यूशन फैक्टर की वैल्यू, डाइल्यूशन फैक्टर हो जाएगा आपके पास 100/3। DO of aerated water is 3 milligram per litre. अब एरेटेड वाला पानी जो आपने मिलाया है, साफ पानी जो आपने मिलाया है, तो साफ पानी को एकदम ब्लू कलर से दिखा देते हैं हम। Dissolved oxygen of aerated water is 3 milligram per litre, और ये कब है? शुरू में ही होगी ऑब्वियसली, तो 3 मिलीग्राम पर लीटर। फिर आपको बोला Waste Water जो है उसका नहीं बताया हुआ कि डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कितना है। DO of diluted water sample after 5 days of incubation, तो आपको फाइनल दे दिया। ये सब ऊपर वाली वैल्यूज जो हैं वो हम लिख रहे हैं इनिशियली, नीचे वैल्यूज जो लिख रहे हैं वो फाइनली क्या हो रहा है वो लिख रहे हैं। तो फ्रेश वाटर के अंदर अब Waste Water ऐड कर रहे हैं या Waste Water में फ्रेश ऐड कर रहे हैं, और इस Waste Water का इनिशियल डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन हमें नहीं पता। Diluted water sample after 5 days, तो 5 दिन बाद शुरू में ये जो मिक्स किया तो ये मिक्स बन गया हमारा कुछ ऐसा, और इसमें 5 डेज बाद 0.8 मिलीग्राम पर लीटर बचा। तो ये डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन फाइनल, ये इनिशियल है कि इनिशियली क्या था, फाइनली क्या हुआ। अब इनिशियली हमारे पास 3 मिलीग्राम पर लीटर था, इसका Waste Water का अभी हमें नहीं गिवन है। DO of waste water sample, sorry given है ये dissolved oxygen of waste water sample 0.6 milligram per litre.
0.6 मिलीग्राम पर लीटर था। अब इनिशियली इसका नहीं पता हमें कि कितना है इसका डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि हमें डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो मिक्स का होता है वो चाहिए होता है इनिशियली, और डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन मिक्स का जो होता है वो चाहिए होता है फाइनल वाला। तो initial minus final into dilution factor हम करते होते हैं। तो ये वैल्यू हमारे पास नहीं है। ये वैल्यू पता करने के लिए क्या करेंगे आप कि आपने कितना क्वांटिटी ऐड किया है। आपको क्वेश्चन में दिया गया था 3% डाइल्यूशन। 3% डाइल्यूशन का मतलब है, आप अगर ये बोल देते हैं कि if 3 ml of waste water has been used then aerated water कितना होगा, 97 ml होगा। तो अगर एरेटेड वाटर 97 ml लिया, वो 3 लिया, तभी तो दोनों मिलकर के 100 हुए, और 100 बाय waste water तो 100 बाय 3 डाइल्यूशन फैक्टर आया। तो अब हम ये कह रहे हैं कि आपने 3 मिलीग्राम पर लीटर लिया और इसकी क्वांटिटी जो आपके पास रही वो क्वांटिटी कितनी रही कि ये आपने 3 ml लिया, सॉरी ये तो एरेटेड वाटर है, एरेटेड वाटर को आपने 97 ml लिया और ये आपने waste water को 3 ml लिया, तब दोनों मिल करके 100 ml बने होंगे। और इस 100 ml के अंदर कितना ऑक्सीजन इनिशियली था ये पता करना है, फाइनल हमें पता है। तो आपको डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन इनिशियल पता करना है, dissolved oxygen of mix initially कितना था। तो उसके लिए हम कहेंगे dissolved oxygen initially waste water का कितना था multiplied by volume of waste water plus dissolved oxygen initially aerated water का कितना था plus sorry multiplied by volume of aerated water upon volume of waste water plus volume of aerated water. तो यहां से आप बताएं dissolved oxygen initially waste water का 0.6 मल्टीप्लाइड बाय 0.3, 0.3 नहीं 3 ही है ये तो, plus dissolved oxygen initially 3 milligram per litre into 97 divided by दोनों का वॉल्यूम जो कि 100 हो जाएगा। तो इनिशियल डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन यहां से कैलकुलेट करें, Initial dissolved oxygen कितना होगा? 2.928, 2.928 milligram per litre. Initially 2.928 है, बाद में 0.8 हो गया, तो आप BOD5 बता सकते हैं। BOD5 can be calculated. So BOD5 would be written as BOD5 होगा डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन इनिशियली कितना, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन फाइनली कितना, multiplied by dilution factor. Dissolved oxygen initially हमारे पास था 2.928 माइनस फाइनली आपके पास 0.8 बचा, dilution factor 100 by 3, 70.93 milligram per litre, 70.93 milligram per litre. Calculate 5 day BOD and ultimate BOD. KD की वैल्यू आपको दे रखी है 0.1 पर डे। डाइल्यूशन फैक्टर क्वेश्चन में दिया हुआ है 3% डाइल्यूशन। चलिए आगे बढ़े, बेस 10 ले लीजिए, बेस 10 ले लीजिए क्वेश्चन के अंदर। तो BOD at any time t is equal to जो आपके पास BOD ultimate थी into 1 minus 10 raise to the power minus K D. अब आपको बताना है BOD ultimate, तो आप अगर टाइम की वैल्यू 5 डेज कंसीडर कर लेते हैं तो उस केस में बीओडी टी अल्टीमेट की value, sorry BOD T time 5 के ऊपर आपको 70.93 गिवन है, इक्वल्स टू बीओडी अल्टीमेट पता करना है, 1 minus ten raise to the power minus K की वैल्यू आपको दी हुई है 0.1 पर डे, तो 0.1 और 5 दिन, तो यहाँ से बीओडी अल्टीमेट आ जाएगा। अब ये सवाल हमने डायरेक्ट ऐसे क्यों नहीं किया वो 67% के अकॉर्डिंग, इसलिए नहीं किया क्योंकि ये 0.1 वाली जो वैल्यू दे रखी है, के की वैल्यू अलग दे रखी है। डीओ मिक्स समझ नहीं आया, मिक्सचर वाले क्वेश्चंस नहीं करते हैं क्या आप नॉन टेक के अंदर? 3 मिलीग्राम पर लीटर इसमें था, 97 एम एल इसमें था, 0.6 मिलीग्राम पर लीटर इसमें था, 3 एम एल इसका था। अब मिक्स कर दिया तो मिक्स करके क्या बना इनका, इसके अंदर डिजॉल्व ऑक्सीजन कितना होगा, तो इसका concentration C one V one plus C two V two upon V one plus V two, one zero three point seven three, one zero three point seven three three, लगभग क्लोज आ गया। अगर हम वो करते टू थ्री बाई टू कर देते इसका तो। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर इनिशियली उसने हमें दिया कि wastewater जो था वो अगर 3 मिलीग्राम पर एरेटेड वाटर जो था वो 3 मिलीग्राम पर लीटर उसके अंदर अगर ऑक्सीजन था, wastewater के अंदर 0.6 मिलीग्राम पर लीटर था, तो डाइल्यूशन फैक्टर यूज किया 3% का, इसका मतलब 100 बाई 3 यूज करेंगे डाइल्यूशन फैक्टर, या यूं कहिए कि 97 M L of waste water, 97 M L of aerated water use किया अगर हमने, तो उसके अंदर 3 एम एल ऐड कर दें अगर हम wastewater को, तो डाइल्यूटेड मिक्स हमारा 100 एम एल वाला बना था। तो डाइल्यूशन फैक्टर क्या होता है, डाइल्यूटेड वाला वाटर का volume divided by waste water वाला वॉल्यूम, तो यही तो 100 बाई 3 होता है। और ऑक्सीजन अब इसमें प्रेजेंट करनी है कि शुरुआत में 100 एम एल ये जो मिक्स बना इसके अंदर इनिशियल डिजॉल्व ऑक्सीजन कितनी थी, वो पता करने के लिए डी ऑफ मिक्स ऐसे कैलकुलेट किया हमने। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Pollution potential of domestic sewage generated in a town and its industrial sewage can be compared with reference to.
हाँ, BOD 5 वो कर सकते हैं, 2/3 होगा BOD अल्टीमेट का, उससे भी कर सकते हैं। बस क्वेश्चन के अंदर जो डेटा दिया हुआ हो वो सही दिया हो, के की वैल्यू उसी अकॉर्डिंग ही दी हुई हो। कई बार ऐसे क्वेश्चंस मेंस में अगर हम देखते हैं तो वैल्यू अगर 2/3 से करते हैं तो या तो सिर्फ 2/3 से कर दीजिए, लेकिन अगर फॉर्मूला लिख करके करते हैं तो कई बार वैल्यू अलग आ जाती हैं। तो उसका रीज़न वही है कि गिवन डेटा ऐसा है, लेकिन यूजुअली अगर हम देखेंगे तो ट्रेंड यही है। पॉपुलेशन इक्विवेलेंट एक ऐसी टर्म होती है जो हमें ये बताती है, पॉपुलेशन इक्विवेलेंट एक ऐसी टर्म है जो हमें ये बताती है कि कोई इंडस्ट्री कितने लोगों के बराबर वेस्ट जनरेट कर रही है। पॉपुलेशन इक्विवेलेंट हमें क्या बताता है कि कोई पर्टिकुलर इंडस्ट्री कितने लोगों के बराबर वेस्ट जनरेट कर रही है, कि हम जो डोमेस्टिक वेस्ट जनरेट करते हैं एक पर्सन, तो वो एक पर्सन का डोमेस्टिक वेस्ट के कंपैरिजन में अगर हम बात करें तो कितने लोगों के हिसाब से उसने वेस्ट जनरेट कर दिया, ये टर्म बताता है पॉपुलेशन इक्विवेलेंट। ये कौन बताता है? पॉपुलेशन इक्विवेलेंट बताता है। So population equivalent is basically कि उस इंडस्ट्रियल वेस्ट की स्ट्रेंथ कितनी है, उसकी इंटेंसिटी कितनी है। Average BOD objective point of view से वेरी इंपॉर्टेंट। एवरेज BOD जो कंसीडर किया जाता है वो 80 gram per capita per day consider किया जाता है। अब 80 ग्राम को आप और क्या लिख सकते हैं, किलोग्राम में अगर कन्वर्ट करेंगे तो 0.08 kg per person per day waste generate होता है। Average BOD of domestic supply या domestic sewage sorry is 80 gram per person per day या 0.08 kg per capita per day. Total BOD industry की कितनी है वो आपको क्वेश्चन में गिवन होगी। जो यूनिट यहाँ अडॉप्ट करेंगे केजी पर डे वही यहाँ यूज करना है। यहाँ ग्राम में यूज हो तो ग्राम में, यहाँ टन में हो जाए तो उसको कन्वर्ट कर लीजिएगा अकॉर्डिंगली। जो यूनिट ऊपर हो वही है नीचे, ठीक है। So total BOD 5 of industry in KG per day upon 0.08 KG per day हम यूज करते हैं। अभी क्वेश्चन आपके सामने है कि एवरेज सीवेज किसी सिटी से आ रहा है 95 into ten raise to the power 6 litre per day. अब इसमें अगर हम ये हटा दें, सिटी की जगह अगर इंडस्ट्री कर दें तो बात वही है। Average sewage from a industry is 95 into 10 raised to the power 6 liter per day and average 5 day BOD उसकी 300 milligram per liter है against a standard 75 milligram per day per capita at 20 degree Celsius. तो जो हम बता रहे हैं ना 80 वाला, उसकी जगह इसने 75 यूज करवा लिया। Then the population equivalent of the city is, population equivalent अगर आपको बताना होगा तो आप सिंपली क्या करेंगे, BOD produced per day city की कितनी प्रोड्यूस हो रही है, पानी कितना आ रहा है, 95 into ten raise to the power 6 litres per day आ रहा है, और इस पानी में हर एक लीटर के अंदर 300 मिलीग्राम पर लीटर है।
हर लीटर के अंदर 300 मिलीग्राम पर लीटर वेस्ट आ रहा है। तो आपका टोटल वेस्ट जो है वो कितना हो जाएगा, 95 into ten raise to the power six litre total waste water आ रहा था, जिसमें हर लीटर के अंदर 300 मिलीग्राम वेस्ट था। तो मल्टीप्लाई बाय 300 कर दिया, डिवाइडेड बाय स्टैंडर्ड बीओडी जो आपको दे रखी है क्वेश्चन में 75। क्वेश्चन में नहीं गिवन हो तो 0.08 केजी पर डे लेना है या फिर 80 ग्राम पर डे। आंसर आ जाएगा 380 into ten raise to the power six. Next, water के अंदर बायोकेमिकल रिएक्शंस जो होती हैं इनके बारे में बात करते हैं। वाटर के अंदर बायोकेमिकल रिएक्शंस जो होती हैं, अलग अलग प्रकार के बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। ऑक्सीजन की एब्सेंस में काम करने वाले भी होते हैं, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में भी काम करने वाले बैक्टीरिया हमारे पास होते हैं। तो वो मिल करके जो रिएक्शंस करते हैं जिनके कारण वेस्ट डिकम्पोज होता है वो कहलाता है बायोकेमिकल रिएक्शंस। एरोबिक रिएक्शन वो रिएक्शन जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होंगी, एनएरोबिक रिएक्शंस वो रिएक्शंस जो ऑक्सीजन की एब्सेंस के अंदर होती हैं। एनएरोबिक रिएक्शंस बहुत धीरे होती हैं और ये ऑर्गेनिक मैटर जो होता है उसको कंप्लीटली रिमूव नहीं कर पाते हैं। ऑर्गेनिक एनारोबिक रिएक्शन से फाउल स्मेलिंग गैसेस जो हैं वो भी जनरेट होती हैं। अलग अलग टाइप के बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो बैक्टीरिया जो है वो होते क्या है, ऑर्गेनिक मटेरियल को डीकम्पोज करते हैं। वो अपनी एनर्जी जो चाहिए उनको और जो मटेरियल डीकम्पोज कर रहे हैं वो यूज़ करेंगे। अब वो मटेरियल कहाँ से यूज़ कर रहे हैं इसकी बात करते हैं कि एनर्जी कहाँ से लेंगे, मटेरियल कौन सा होगा, इसकी अगर हम बात करेंगे तो इसी के बेसिस के ऊपर बैक्टीरिया के कैटेगराइजेशन हो जाते हैं। Energy for bacteria is derived from biological oxidation और रिडक्शन ऑफ ऑर्गेनिक और inorganic compounds. Material is derived from organic और इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स। बैक्टीरिया को अलग अलग सोर्सेज में हमने डिवाइड कर दिया। ऑटोट्रॉफ बैक्टीरिया वो बैक्टीरिया होते हैं जो अपना एनर्जी और मटेरियल दोनों ही इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से लेते हैं। हेटेरोट्रॉप एनर्जी और मटेरियल दोनों ही ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से। फोटोट्रॉप जैसा नाम बता रहा है कि एनर्जी जो अपनी लेंगे वो सनलाइट से या फिर सोलर एनर्जी वो ले रहे हैं, फोटो वाली एनर्जी ले रहे हैं। इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को वो मटेरियल सोर्स की तरह ट्रीट करेंगे। फैकल्टेटिव हेटेरोट्रॉप्स, फैकल्टेटिव वर्ड है कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस और एब्सेंस दोनों में काम करेगा वो बैक्टीरिया। हेटेरोट्रॉप का मतलब आ गया कि वो अपना मटेरियल जो है वो तो ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से ले रहे हैं, मटेरियल और एनर्जी। तो मटेरियल और एनर्जी ऑर्गेनिक सब्सटेंस से ले रहे हैं। फैकल्टेटिव का मतलब कि वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस और एब्सेंस में भी काम कर रहे हैं। ये आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछा हुआ है, ये ऑब्जेक्टिव में पूछा गया था।
क्लियर? नेक्स्ट, एरोबिक हेटेरोट्रॉप की अगर हम बात करें तो एरोबिक हेटेरोट्रॉप कौन से होते हैं? एरोबिक मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में काम कर रहे हैं, हेटेरोट्रॉप मतलब कि जो ऑर्गेनिक मटेरियल है वही उनके लिए एनर्जी और मटेरियल का काम कर रहा है। एनएरोबिक हेटेरोट्रॉप मतलब हेटेरोट्रॉप्स यूज कर सकते हैं आप ऑर्गेनिक मैटर के लिए, एनएरोबिक आप यूज कर सकते हैं ऑक्सीजन की एब्सेंस में जो काम कर रहे हैं। तो इनमें फैकल्टेटिव से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है कि फैकल्टेटिव स्टेबलाइजेशन पॉन्ड अगर आपके पास है, so in facultative stabilization pond the sewage is treated by dual action of aerobic and anaerobic bacteria, दोनों का होता है। Most of the bacteria in sewage are, ज्यादातर बैक्टीरिया सीवेज के अंदर जो होता है वो सेप्रोफाइटिक नेचर का होता है। अब सेप्रोफाइटिक नेचर का मतलब कि वो मटेरियल और सोर्स जो अपना है दोनों उस वेस्ट से ही ले रहा है। जिन दोस्तों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया वो सेशन को लाइक कर सकते हैं। किसी को कोई प्रॉब्लम है, कोई थकान है, कुछ प्रॉब्लम है तो बता दीजिए जल्दी से, कोई ब्रेक चाहिए तो बताएं। कंटिन्यू तो करेंगे ही, मैं तो बस पूछ रहा हूँ, लोकतंत्र की हत्या नहीं होनी चाहिए, आपका पार्टिसिपेशन इंपॉर्टेंट है। थर्टी सेकेंड का ब्रेक चाहिए तो हाँ थर्टी सेकेंड के लिए आंखें बंद कर लीजिए, वो इंपॉर्टेंट है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, उसके बाद बात करते हैं दोस्तों सीवर्स जो हैं इनके डिजाइन की।
हाँ, 3% डाइल्यूशन का मतलब ओवरऑल डाइल्यूटेड सैंपल का वॉल्यूम 100 है, 3 जो है वो Waste Water का है। The major roles of a sewer system. Sewer system का रोल क्या है सबको पता है कि सीवर सिस्टम अगर ना हो तो पूरी जो गलियां हैं, सड़क जो है वो सब भर जाएंगे Waste Water से, बहुत ज़्यादा फाउल स्मेलिंग हो जाएगी, एनवायरनमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगा वहाँ पर। तो इसीलिए सीवर सिस्टम को डिज़ाइन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Improvement in the environment by removing the sewage as it originates. जैसे ही वेस्ट ओरिजिनेट हुआ फटाफट से उसको वहाँ से हटा दीजिए। अब ये चीज़ें हमें ऐसे रियलाइज़ नहीं होती हैं, ये चीज़ें हमें तभी रियलाइज़ होती हैं जब चीज़ें कोई एक्चुअल में रुक जाएं, हॉल्ट पे आ जाएं, स्टॉप हो जाएं। इमेजिन कर लीजिए कि सीवरेज सिस्टम ब्लॉक हो गया, घर से वेस्ट बाहर जा ही नहीं पा रहा है, तो कैसी सिचुएशन हो जाएगी, कितनी बुरी हालत हो जाएगी। तो जैसे ही वेस्ट ओरिजिनेट हुआ इंस्टेंटली वो वहाँ से सोर्स से हट जाए, तो ये हम चाहेंगे। Preventing inundation of low lying areas. पूरे शहर के अंदर कुछ ऐसी जगह भी होगी जहां पर, जहां पर लो लाइंग है, वो बाकी लेवल के हिसाब से कम लेवल, नीचे लेवल के ऊपर है, तो बारिश का पानी आएगा तो वो सारा का सारा वहीं फ्लो करके जाएगा, सीवेज का पानी भी जाने की टेंडेंसी वहाँ पे रह सकती है। तो इसीलिए वो इनंडेशन ना हो जाए, वो पानी से सबमर्ज ना हो जाए, इसके लिए हमें यूज़ करना पड़ता है ये। Next, avoiding cross connections with fresh water sources by seepage. ऐसा ना हो कि अगर सीवेज कोई आपने सीवेज के कोई आपने पैरामीटर्स नहीं अडॉप्ट कर रखे हैं, सीवेज सिस्टम अगर है नहीं तो सीवेज वाला पानी हो सकता है आपके किसी फ्रेश वाटर सोर्स के साथ मिक्स हो जाए, चाहे वो सीपेज के थ्रू हो, लीकेज के थ्रू हो, कैसे भी हो, तो वो प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। अब इनमें से फ्लो के फॉर्मूला की बात करते हैं कि जो वेलोसिटी होनी चाहिए सीवर वाले पानी के, जो वेलोसिटी क्या होनी चाहिए, तो इसके लिए एक फॉर्मूला आता है Hazen Williams formula, 0.85 C R raise to the power 0.63 S raise to the power 0.54। Manning's formula आप सभी को याद है, फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ चुके हैं, इरिगेशन इंजीनियरिंग के अंदर पढ़ चुके, 1 by N R raise to the power two by three S raise to the power one by two, जहां पर आर हाइड्रोलिक रेडियस या हाइड्रोलिक मीन डेप्थ कहलाता है, एस जो है वो स्लोप हो जाएगा यहाँ पर कि जिसके स्लोप के ऊपर आप उसे प्रोवाइड कर रहे हैं। Wetted area upon wetted perimeter R की वैल्यू। डार्सी विशबैक फार्मूला से हम हेड लॉस की वैल्यू बता सकते हैं, या हेड लॉस अगर पता हो तो वहां से बता सकते हैं कि वेलोसिटी कितनी रही होगी, F L B square upon two G D का इस्तेमाल करके। अब पाइप के डिज़ाइन के अंदर आपको पाइप का साइज कैसे सेलेक्ट करना है, पाइप का साइज कैसे सेलेक्ट करना है, तो ये डिपेंड करेगा आपका कि कितना के लिए कर रहे हैं आप, कितने के लिए करना चाह रहे हैं। डायामीटर अगर आपका पाइप का 0.4 मीटर से कम कंसीडर कर रहे हैं डायामीटर पाइप का पॉइंट फोर से कम कंसीडर कर रहे हैं तो ऐसे केस में वो सीवेज ज़्यादा से ज़्यादा आधा भरा हुआ होना चाहिए, डी बाई टू भरा हुआ होना चाहिए। मैक्सिमम से मैक्सिमम डिस्चार्ज जो बने उसके लिए आधा भरा हुआ होना चाहिए, वो सीवेज पूरा नहीं होना चाहिए। सीवेज को कभी भी, सीवरेज सिस्टम को कभी भी हम प्रेशर के अंदर पानी को उसको नहीं फ्लो करवाएंगे। ओपन चैनल फ्लो कंडीशंस के अंदर वो चलना चाहिए। अगर आप ये कहेंगे कि पाइप का डायामीटर पॉइंट फोर मीटर से कम है तो उसे बस आधा भरा हुआ ही चलाएंगे, इससे ज़्यादा वो भरा हुआ नहीं होना चाहिए। पॉइंट फोर से पॉइंट नाइन के बीच में है तो मैक्सिमम से मैक्सिमम डिस्चार्ज जब उसके अंदर आए तो उस वक्त वो टू बाई थ्री के लगभग भरा हुआ होना चाहिए। तो ये जो डेप्थ ऑफ वाटर है दोनों ही केस में एक जैसी सी दिख रही है। फर्स्ट केस में अगर हम बात करेंगे इस केस में, तो इस केस में वो सिर्फ हाफ भरा हुआ होना चाहिए, इससे ज़्यादा ना भरा हुआ हो। अगर इसका डायामीटर कैपिटल डी है तो डी बाई टू से ज़्यादा फ्लो ना करे पानी उसमें। अगर पॉइंट फोर से पॉइंट नाइन मीटर तक है तो इसके अंदर टू थर्ड से ज़्यादा ना भरा हुआ हो वो। ये डेप्थ ऑफ फ्लो जो है टू बाई थ्री डी ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते हैं। अगर पॉइंट नाइन मीटर से बड़ा है तो पॉइंट नाइन मीटर से बड़ा होने के केस में सेवेंटी फाइव परसेंट या फिर थ्री बाई फोर डी से ज़्यादा नहीं भरा हुआ चलना चाहिए वो। ठीक है। पीडीएफ प्रेमी कृपया टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ, कक्षा के पश्चात प्रोवाइड कर दी जाएगी। D less than point four metre, point four से पॉइंट नाइन तो टू थर्ड भरा हुआ होगा। पॉइंट नाइन से अगर बड़ा डायामीटर आप चूज करते हैं पाइप का तो उस केस में मैक्सिमम डिस्चार्ज जो आपका है वो थ्री बाई फोर डी के बराबर ही होगा। Next, the self cleaning velocity for all sewer in India is usually one से one point two metre per second usually. हम स्पेस इसलिए छोड़ रहे हैं क्योंकि सीवेज वाटर फ्रेश वाटर तो है नहीं, उसके अंदर अब कुछ ना कुछ गैसेस भी इवॉल्व होंगी, तो वो गैसेस के लिए भी हमें वहाँ पर स्पेस को काउंट करवाना होगा। साथ ही साथ में कुछ ना कुछ अगर एडिशनल वाटर आ जाए, स्टोम वाटर भी अगर उसके अंदर आ रहा है तो उसके लिए भी मार्जिन्स कंसीडर करते हैं। हालांकि टोटल ही मानेंगे हम, टोटल डिस्चार्ज जो dry weather flow plus storm water, उसके अकॉर्डिंग ही डिज़ाइन करते हैं और उसके बाद हम बोलते हैं कि इतना गैप कम से कम हम छोड़ेंगे।
The self cleaning velocity 1 से लेके 1.2 मीटर पर सेकेंड ऐसी वेलोसिटी होती है जो दिन में कम से कम एक बार तो आनी चाहिए कि अगर सीवेज मटेरियल कुछ ना कुछ सेडिमेंट्स सेटल हो गए हैं सीवेज वाले वाटर के, तो वो वहाँ से हट जाएं, आपका सीवर ब्लॉक ना हो, एक जगह पर मटेरियल एक्यूमुलेट होना शुरू ना हो जाए। तो एक तो होता है मिनिमम वेलोसिटी या सेल्फ क्लीनिंग वेलोसिटी कि इतनी वेलोसिटी तो दिन में कम से कम एक बार आ जाए। एक होती है मैक्सिमम वेलोसिटी। अब पता लग रहा है कि सीवर के अंदर ये एकदम धुआंधार तरीके से वो पानी है वो फ्लो कर रहा है। जब वेलोसिटी बहुत ज़्यादा अगर हो जाएगी सीवर वाली वाटर की, तो अब क्या होता है कि सीवेज वाले पानी के अंदर होते हैं पार्टिकल, सेडिमेंट्स, वेस्ट जो होता है वो प्रेजेंट होता है। अब वो वेस्ट क्या करेगा, इरोजन क्रिएट करवाएगा कि जो पाइप का मटेरियल है उसको ख़राब करना शुरू कर देता है। आप अगर गाड़ी, आप नई गाड़ी जब लेते हैं या जब गाड़ी पुरानी भी हो जाती है तो भी अपनी गाड़ी से सभी को प्यार होता है, तो आप हमेशा ये इंश्योर करते हैं कि जब भी आप उसको वॉश करते हैं तो जो स्पंज का इस्तेमाल करते हैं, माइक्रोफाइबर क्लोथ यूज़ करते हैं या कोई भी कपड़ा यूज़ कर रहे हैं अपनी गाड़ी के क्लीनिंग के लिए, पहले आप उसे अच्छे से साफ़ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि अगर उसके अंदर डस्ट के पार्टिकल या सैंड के पार्टिकल, डर्ट के पार्टिकल अगर उसके अंदर होंगे तो वो आपकी गाड़ी का जो सरफेस है, जो कोटिंग है उसकी या जो कलर है उसके ऊपर रब होंगे, उससे वो एब्रेजन क्रिएट करवाएंगे, उसकी शाइनिंग, उसकी फिनिशिंग वो कम होती है। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं कि क्लियर वाटर अगर तेज़ वेलोसिटी से जाए तो एब्रेजन तो वो भी करवाएगा, इरोजन वो भी करवा सकता है, लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर यहाँ पर पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं उसके अंदर, वेस्ट के पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं, वो और ज़्यादा क्रिएट करवाएंगे। तो इसलिए एक मैक्सिमम वेलोसिटी भी हम डिफाइन कर देते हैं depending upon the type of material of the sewer. जैसे कंक्रीट सीवर अगर आपके पास है तो इरोजन को अवॉइड करने के लिए 2.5 से 3 मीटर पर सेकंड मैक्सिमम वेलोसिटी बताते हैं। कास्ट आयरन आपके, आपके पास अगर है पाइप तो 3.5 से 4.5 हम बताते हैं। So sewer should be design to carry peak discharge, maximum से मैक्सिमम डिस्चार्ज वो कैरी कर पाए इसके लिए डिजाइन किया जाता है। And should be checked to ensure that minimum discharge, that is minimum hourly discharge velocity is generated, should be greater than the self cleaning velocity. Self cleaning velocity is the minimum velocity at which no solids get deposited at the bottom of the sewer. The self-cleaning velocity of wastewater should be a minimum velocity maintained at 0.5 meter per second. कम से कम वाले फ्लो पर भी कम से कम इतनी तो होनी चाहिए। क्यों अगर एवरेज सीवेज फ्लो है किसी सिटी की पॉपुलेशन पी के लिए तो मैक्सिमम सीवेज फ्लो कितना कंसीडर किया जाता है? 18 plus root P upon 4 plus root P हम बताते हैं। तो पीक सीवेज फ्लो का एक फॉर्मूला है आपके पास जो आपको याद रखना है, 18 plus root P upon 4 plus root P, जिसके अंदर पी पॉपुलेशन थाउजेंड्स में पुट की जाएगी। तो मैक्सिमम या पीक वाला सीवेज फ्लो कैसे कैलकुलेट करते हैं? कुछ इस प्रकार से कैलकुलेट करते हैं। अगर आपके पास पॉपुलेशन किसी सिटी की दी हुई है वन मिलियन पॉपुलेशन अगर किसी सिटी की गिवन है आपको, तो इसके लिए क्यू मैक्स कितना होगा, what will be the peak sewage flow. तो क्यू मैक्स की वैल्यू हम बोलेंगे 18 प्लस रूट पी, तो 10 raise to the power 6 divided by 4 plus 10 raise to the power 6, तो 18 प्लस थाउजेंड्स में, अच्छा एक गड़बड़ हमने अभी कर दी। अब पॉपुलेशन की वैल्यू किस में पुट करेंगे हम, थाउजेंड्स में पुट करेंगे। तो इसके लिए इस डेटा को थोड़ा सा करेक्ट कर लेते हैं, आपकी कैलकुलेशन आसान हो जाए इसलिए। पॉपुलेशन 1 लाख कंसीडर कर लेते हैं, पॉपुलेशन जो है वो 1 लाख कंसीडर कर लेते हैं। 1 लाख का मतलब हो जाएगा कि पॉपुलेशन विल बी 100,000। 1 लाख का मतलब हो गया 100,000। पॉपुलेशन को थाउजेंड्स में पुट करते हैं तो आप 100 पुट करेंगे यहाँ पर, तो 18 plus 10 upon 4 plus 10, 28 by 14, 2 metre cube per second, 2 metre cube per second. जिन दोस्तों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, आप सेशन को लाइक कर सकते हैं। 2 मीटर क्यूब पर सेकेंड आ गया। Next, an industrial waste water enters a stream having a BOD concentration of 10 milligram per liter and a flow of 20 meter cube per second. आपके पास एक फ्रेश वाटर की स्ट्रीम आ रही थी, एक इंडस्ट्रियल वाटर की आ रही थी। BOD concentration 10 milligram per litre, flow जो है वो 20 मीटर क्यूब पर सेकेंड है। यहाँ पे 10 मिलीग्राम पर लीटर तो बीओडी है, 20 मीटर क्यूब पर सेकेंड डिस्चार्ज हो रहा है। If the flow of waste water is 1.5 meter cube per second, BOD concentration is 250 और इसका BOD concentration जो है वो 250 मिलीग्राम पर लीटर है। तो आपको बताना है कि इसके अंदर मिक्स होने के बाद यहां पर कितना BOD होगा। The BOD concentration in the stream at a point downstream the point of confluence, ये मिक्स होने के नीचे जाके यहाँ पर BOD कितना होगा ये आपको बताना है, या आप ये कह लीजिए कि BOD of mix कितना होगा वो बताना है। तो इसमें बहुत सिंपल सा फॉर्मूला यूज करना है आपको कि BOD of mix will be equal to डिस्चार्ज रिवर का कितना है, मल्टीप्लाइड बाय बीओडी रिवर का कितना है, प्लस डिस्चार्ज waste water का कितना है, मल्टीप्लाइड बाय बीओडी waste water का कितना है, डिवाइडेड बाय डिस्चार्ज रिवर का कितना और डिस्चार्ज waste water का कितना। Q R twenty, B O D ten, one point five, two fifty divided by twenty plus one point five. Answer बताएं। Twenty six point seven four four, twenty six point seven four four milligram per litre. Next, minimum velocity कितनी मेंटेन होनी चाहिए, तो इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि 0.45 मीटर पर सेकेंड तो कम से कम होनी ही चाहिए। For impurities like sand up to 1 mm dia with specific gravity 2.65 and organic particles up to 5 mm dia with specific gravity of 1.2, it is necessary that a minimum velocity of 0.45 meter per second and an average velocity of 0.9 meter per second should be developed in the sewers. When finalizing the sizes and gradients of sewers, sewers must be checked for the minimum velocity that would be generated at minimum discharge, that is one third of the average discharge. कि मिनिमम वेलोसिटी को किसके लिए चेक किया जाता है कि जब डिस्चार्ज जितना जाएगा, जो आपका एवरेज डिस्चार्ज होगा, उस एवरेज डिस्चार्ज की वन थर्ड वैल्यू पर भी मिनिमम वेलोसिटी आनी चाहिए। कम डिस्चार्ज जब हो, कितना कम हो, एवरेज का भी वन थर्ड अगर हो, तो Q average by three discharge भी अगर आपके पास है तो इस डिस्चार्ज की वैल्यू के ऊपर भी मिनिमम वेलोसिटी जनरेट होनी चाहिए।
Next, maximum velocity already discuss किया हमने कि मैक्सिमम वेलोसिटी उस मटेरियल को खराब ना हो, वो मटेरियल खराब ना हो, इसके लिए डिफाइन करते हैं। 3.5 से 4.5 कास्ट आयरन सीवर के लिए, सीमेंट कंक्रीट के लिए 2.5 से 3, तो ये दो ज़रूर याद रख लीजिएगा, बाकी सारे याद नहीं भी रहे तो चल जाएगा। सेल्फ क्लींजिंग वेलोसिटी, वो वेलोसिटी जो कि सफिशिएंट हो to flush out any deposited solids in the sewer. अब सीवर के पार्शियल फ्लो कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें कि अगर आपके पास टोटल डायामीटर सीवर का कैपिटल डी था, ये अगर स्मॉल डी डेप्थ भरा हुआ जा रहा है सच that इसके दोनों एंड जो हैं वो सेंटर के ऊपर अल्फा एंगल बनाते हैं, स्मॉल ए हो जाएगा ये ब्लू वाला एरिया, मतलब सीवर को काट के अगर क्रॉस सेक्शन में देखेंगे तो कितना एरिया के अंदर आपको फ्लो ऑफ वाटर होता हुआ नजर आ रहा है, कैपिटल ए टोटल एरिया हो जाएगा आपके पास। तो इसमें अगर हम देखते हैं कि depth of flow diameter of sewer के अकॉर्डिंग इनमें प्रोपोर्शन क्या होगा डी बाई डी का, तो depth of flow upon diameter of sewer जो होता है वो one by two, one minus cos alpha by two के बराबर होता है। अब ये कहाँ पर इस्तेमाल होंगे, ये इस्तेमाल होंगे मेंस के क्वेश्चन में जब सीवर का डिजाइन करेंगे। ऑब्जेक्टिव में क्या आ सकता है, ऑब्जेक्टिव में ये आ सकता है कि एरिया ऑफ फ्लो बताइए, या फिर आपसे वो पूछ लेगा कि हाइड्रोलिक रेडियस बताइए। तो जब तक ये फॉर्मूले याद नहीं होंगे तो कैसे बता पाएंगे। Small a upon capital A is equal to जितना एंगल अल्फा बना रहा था by 360 minus sine alpha by 2 pi से बताते हैं। Wetted perimeter by total perimeter, तो वेटेड पेरीमीटर का मतलब यहां से लेकर के यहां तक ये वाली length upon total is equal to alpha upon 360 से हम डिनोट करते हैं। हाइड्रोलिक मीन रेडियस जो है वो flow area upon wetted perimeter से डिफाइन कर देते हैं, area of flow upon wetted perimeter. Area of flow, अगर आप हाइड्रोलिक रेडियस स्मॉल आर मतलब पार्शियल फ्लो कंडीशन में जब सीवर आधा अधूरा भरा हुआ था उस केस में, जब सीवर कंप्लीटली फिल्ड है तो उस केस में आपकी हाइड्रोलिक रेडियस, इन दोनों का प्रोपोर्शन अगर आप देखते हैं तो small a by small p divided by capital A by capital P, इनसे हम इसको डिनोट कर सकते हैं। नेक्स्ट बात आती है आपके पास वेलोसिटी की। तो वेलोसिटी का प्रोपोर्शन जब सीवर आधा अधूरा भरा हो, पार्शियली भरा हो, और जब सीवर कंप्लीटली फिल्ड हो, तो इन केस में अगर आपको इनके वेलोसिटी के प्रोपोर्शन बताने होते हैं तो मैनिंग्स फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं और आपको हाइड्रोलिक रेडियसेस कैलकुलेट करनी पड़ेगी अलग अलग सिचुएशन के अंदर। नेक्स्ट बात आती है, एक क्वेश्चन करिए छोटा सा, फिर आपको समझ में आएगा। पाइप मटेरियल अगर सेम होगा तो एन की एन वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएंगे, स्लोप भी सेम है तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा, सिर्फ हाइड्रोलिक रेडियस का बच जाएगा।
मैक्सिमम वेलोसिटी के लिए सीवर कितना भरा हुआ होना चाहिए? अगर मैक्सिमम वेलोसिटी चाहिए आपको तो पूरे डायामीटर का 0.81 टाइम्स भरा होना चाहिए। अगर मैक्सिमम डिस्चार्ज चाहिए तो 0.95 भरा हुआ होना चाहिए। वैसे ये तो बात आती है कि जब क्लियर वाटर जा रहा है उस केस में। अगर हम बात करते हैं कि सीवर कितना मैक्सिमम से मैक्सिमम भरा हुआ हो सकता है तो थ्री फोर्थ, वो भी कब, जब डायामीटर की वैल्यू 0.9 मीटर से ज़्यादा हो तो उस केस में थ्री फोर्थ भरा हुआ हो सकता है। अब एक दो क्वेश्चंस करते हैं। देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन के अंदर आपको ये पूछा है, if velocity of flow in a pipe carrying clear water is 2 meter per second while flowing full, what will be the velocity if it is half filled? अगर ये हाफ फिल्ड होगा तो उस केस में क्या होगा? पूरा भरा हुआ अगर होगा तो उस केस के अंदर आप बोलेंगे कि इसका hydraulic radius, area of flow upon wetted perimeter, area of flow हो जाएगा pi by four D square upon wetted perimeter pi D, तो पाई से पाई कैंसिल, डी से इसका स्क्वायर कैंसिल, तो आंसर आ गया डी बाई फोर। नेक्स्ट, अगर हम बात करते हैं कि वो पार्शियली फिल्ड होता और वो भी हाफ फिल्ड, आधा भरा हुआ है, तो आधा भरा हुआ है उस केस के अंदर हाइड्रोलिक रेडियस की वैल्यू क्या आती, स्मॉल are से डिनोट कर लेते हैं। तो एरिया ऑफ फ्लो, तो ये हाफ ऑफ कंप्लीट सर्किल होगा, upon wetted perimeter. तो अब वेटेड पेरीमीटर भी यहां से लेके सिर्फ यहां तक इंक्लूडेड होगा, तो वेटेड पेरीमीटर भी हाफ ऑफ पाई डी हो जाएगा, तो फिर से हमारे पास डी बाई फोर ही आ जाएगा। अब अगर वेलोसिटी के प्रोपोर्शन देखने की कोशिश करेंगे हम, पाइप मटेरियल सेम है अगर हमारे पास, small v upon capital V is equal to one by N R raise to the power two by three. Slope भी सेम है, सेम ही पाइप की बात हो रही है जब, one by N capital R raise to the power two by three, S raise to the power one by two. Slope same तो ये कैंसिल आउट, मटेरियल सेम ये कैंसिल आउट, आर और इनकी वैल्यूज भी सेम है, तो आप ये बोलेंगे कि ऊपर भी डी बाई फोर नीचे भी D by four, small v upon capital V. तो यहाँ से आप ये बता पाएंगे कि capital V will be equal to small v. Clear? चले आगे बढ़ते हैं। Next, the slope of one metre dia. चलिए ये क्वेश्चन सॉल्व करिए आप। कितना बचा है अभी? अभी बचा है forty percent, thirty to forty percent बचा है अभी। रेशियो क्यों देखते हैं? क्योंकि एग्जामिनर पूछना चाह रहा है कि अगर पूरा भरा ना हो, आधा भरा हो, इतना भरा हो, तो वो पूरे के कंपैरिजन में कितना होगा, ये देखना चाह रहा है बस।
चलिए आगे बढ़ते हैं। द स्लोप ऑफ अ, देखिए, the slope of a 1 metre dia concrete sewer laid at 1 in 1000 develops a velocity of 1 meter per second when flowing full. When it is flowing half full, the velocity of flow, तो अभी अभी हमने जो एग्जांपल देखा सेम ही रहता है क्योंकि hydraulic radius same, slope same, material same, सब कुछ सेम, तो 1 ही आ जाएगा आंसर हमारा, 1 ही हो जाएगा। Find hydraulic radius when under full flow condition. Full flow condition में भी d by 4 होगी, पार्शियल में भी उतनी होगी। One sewer has diameter of 300 mm and another one has dia of 600 mm. When both run half full, what will be the ratio of velocity in two pipes? दोनों की फ्लोइंग कंडीशन सेम दे रखी है अगर, तो मतलब हाइड्रोलिक रेडियस सेम होगा कि अगर सेम डेप्थ है, same area of flow upon same wetted perimeter, तो हाइड्रोलिक रेडियस की वैल्यू भी सेम होगी। एक का डायामीटर 300 mm दिया हुआ है और दूसरे का, अच्छा डायामीटर भी अलग अलग है ना, sorry my bad, my bad, diameter अगर दोनों के अलग अलग हैं तो स्मॉल आर की वैल्यू होगी small d by four, capital R की वैल्यू होगी capital D by four. What will be the ratio of velocities? Velocities का रेशियो देखेंगे तो small v by capital V या वी वन वी टू लिख लेते हैं, यहाँ भी आर वन आर टू लिख लेते हैं, R one R two, V one upon V two. Material same है पाइप का, one sewer has dia, what will be if same, तो one by N into R one की जगह पे आप यूज कर लेंगे स्मॉल डी, तो 300 by 4 raise to the power two by three multiplied by slope, slope same है, divided by 1 by N 600 M M by 4 raise to the power two by three. यहाँ से सॉल्व करेंगे तो इनका आपको वेलोसिटीज का प्रोपोर्शन बताना है, ये कैंसिल आउट हो गए 300 बाई, तो ये आ गया 1 by two raise to the power two by three, 1 by two raise to the power two by three.
प्लीज़ ड्रॉट्समैन के लिए भी क्लासेस लीजिए, बहुत बार बोला तो मैंने भी बहुत बार बोला दोस्त, सिलेबस मैच कर लीजिए, मेजॉरिटी ऑफ द थिंग्स यहीं से जाएंगी, तो पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। D one half full condition के लिए अभी अभी तो देखा था ना हमने कि आधा भरा हुआ अगर है तो आधे भरे हुए के केस में हाइड्रोलिक रेडियस पता करेंगे तो हाइड्रोलिक रेडियस कितनी होती है। हाफ फील्ड कंडीशन में hydraulic radius, area of flow कितना हो जाएगा, half of pi by four D square, ये आ जाएगा आपके पास area of flow upon wetted perimeter, तो पूरे सर्किल का पेरीमीटर होता है पाई डी, और अब इसका हाफ यूज कर लेंगे तो आप यहाँ से भी क्या बताते हैं, hydraulic radius half filled condition में D by diameter by four होता है, तो वही पुट कर रहे हैं डायमीटर बाय फोर, दोनों सीवर के केस में हाफ फील्ड कंडीशंस में जा रहे हैं। ठीक है, next, If the slope of sewer A is 1 by 100 and that of sewer B is 1 by 400, the velocity of flow in the two sewer will have a ratio of, velocity का क्या रेशियो होगा कैलकुलेट करके बताएं। टू बाई थ्री कैसे आया? टू बाई थ्री फॉर्मूले में था दोस्त, अभी अभी फॉर्मूला देखा वेलोसिटी का, तो वो क्या था, one by N, one by N R raise to the power two by three S raise to the power one by two. आगे बढ़ते हैं, next, if the slope of sewer A is one in hundred and that of sewer B is one in four hundred, the velocity of flow in the two sewer will have a ratio of, अगर आपको एक के अंदर स्लोप दिया हुआ है वन इन हंड्रेड, दूसरे के अंदर वन इन फोर हंड्रेड, तो वेलोसिटी आपको बोला है कि क्या प्रोपोर्शन होगा। साइज दोनों सीवर का सेम है, फ्लो कंडीशंस सेम है, बताएं आंसर। देखिए फिर से वही फॉर्मूला यूज करेंगे, V A is equal to one by N R raise to the power two by three S raise to the power one by two divided by V B.
वन बाय एन, मटेरियल अगर सेम है तो कैंसिल आउट हो जाएंगे ये, R B raise to the power two by three, S raise to the power one by two, ये कैंसिल आउट, ये cancel out. Flow conditions question में स्पेसिफाई नहीं कर रखी तो माननी ही होगी कि सेम ही होगी हमारी फ्लो की ये जो कंडीशंस है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल, मतलब hydraulic radius, area of flow कितना है with respect to wetted perimeter, बस स्लोप दोनों के अलग अलग हैं, एक का वन बाई हंड्रेड है तो वन बाई हंड्रेड की पावर वन बाई टू और दूसरे का वन बाई फोर हंड्रेड है तो वन बाई फोर हंड्रेड की पावर वन बाई टू। अब ये बन गया फोर टाइम्स, फोर ऊपर चला गया, फोर का रूट आ गया, तो आंसर आएगा टू मीटर। टू प्रोपोर्शन ही तो बताना है तो टू आ जाएगा answer. Option D correct answer हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट, सीवर को अगर डिजाइन करना हो तो मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूं, फिर मेंस में हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे ही करेंगे। सीवर को डिजाइन करना हो तो कैसे डिजाइन करते हैं, आपको क्वेश्चन के अंदर पॉपुलेशन दे रखी है कि थर्टी सिक्स थाउजेंड लोग हैं, वाटर सप्लाई वन थर्टी फाइव लीटर्स है, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड लोगों को वन थर्टी फाइव लीटर पानी दिया तो टोटल पानी आ गया हमारे पास, इतना पानी दिया जिसका एट्टी परसेंट सीवेज में चला जाएगा, एट्टी परसेंट जिसका सीवेज में चला जाएगा, थर्टी सिक्स थाउजेंड इंटू वन थर्टी फाइव। उसके बाद आपको स्लोप जो है वो वन इन सिक्स ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है। Sewer is to be designed to carry four times the average discharge. Average discharge का फोर पॉइंट टाइम्स कंसीडर करना है, आप फोर टाइम्स कंसीडर करना है। कहने का मतलब ये हुआ कि आप जो डिजाइन करेंगे ना सीवेज को, कितने वाटर के लिए डिजाइन करेंगे या कितने डिस्चार्ज के लिए करेंगे, तो आप डिजाइन करेंगे कि वन थर्टी फाइव लीटर हर किसी को चाहिए, लोग कितने हैं छत्तीस हजार, इतना पानी हो गया जिसका एट्टी परसेंट सीवेज में जाएगा, तो इतना पानी तो एवरेज डिस्चार्ज है कि एट एन एवरेज इतना जा रहा है। अब आपको करना क्या है, आपको इसके फोर टाइम्स के लिए डिजाइन करना है, आपको इसके चार गुना के लिए डिजाइन करना है। छत्तीस हजार लोग, हर कोई एक सौ पैंतीस लीटर पानी यूज कर रहा है, जिस पानी का अस्सी परसेंट सीवेज में जा रहा है, तो ये जो एवरेज वैल्यू आएगी, एवरेज सीवेज कितना जा रहा है, उसके फोर टाइम्स के लिए आपको डिजाइन करना है। मैनिंग्स कांस्टेंट की वैल्यू दे रखी है और वो कांस्टेंट मानी गई। तो सबसे पहले तो हम ये करेंगे thirty five litres per capita per day supply किया गया, इसका अस्सी परसेंट यानी कि पर डे पर पर्सन को इतना पानी दिया गया, छत्तीस हजार लोग थे तो उनसे आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। डायामीटर जो डेप्थ ऑफ फ्लो है अपॉन टोटल डाया, तो ये हमने टू बाई थ्री ले लिया, मतलब पॉइंट नाइन मीटर से ऊपर के डाया की बात करेंगे। छत्तीस हज़ार लोग, एक सौ पैंतीस लीटर पानी दिया, एट्टी परसेंट जिसका कंसीडर किया, फोर से जिसको मल्टीप्लाई किया कि टोटल कितने पानी के लिए हम डिज़ाइन कर रहे हैं, डिवाइडेड बाय एक दिन में दिया, तो एक दिन के लिए हम यहाँ पर eight sixty four double zero use कर सकते हैं। ये आपके पास यहाँ पर लीटर्स में था तो divide by ten raise to the power three कर दिया, तो मीटर क्यूब पर सेकेंड के अंदर हमारे पास डिस्चार्ज आ गया कि क्यू की value zero point one eight metre cube per second I. D by D का फॉर्मूला यूज किया, one by two one minus cos alpha by two equals to two by three. यहाँ से अल्फा की वैल्यू आ गई हमारे पास। अल्फा की वैल्यू अगर हमारे पास आ गई तो वेलोसिटी पार्शियल फ्लो कंडीशन में, फुल फ्लो कंडीशन में फॉर्मूले पुट किए, तो small discharge upon capital discharge, इनकी वैल्यूज हमारे पास आई। यहाँ पर अल्फा की वैल्यूज आपके पास थी, आर और आर के प्रोपोर्शन के अंदर हमने आर के फॉर्मूले यूज किए, यहाँ पर area of flow, wetted perimeter, वो टर्म्स यूज की। तो क्यू जो है वो एरिया इनटू वेलोसिटी वाली टर्म्स, यहाँ पर भी ये एरिया इनटू वेलोसिटी वाली टर्म्स लिखा हुआ था। इसमें सिंप्लीफाई करके हमारे पास प्रोपोर्शंस जो आ जाते हैं वो आ जाते हैं कि स्मॉल क्यू और कैपिटल क्यू के अंदर क्या रिलेशनशिप होगा, small P by capital P में क्या होगा, small A by capital A में क्या होगा, जहां से आप फाइनली क्यू की वैल्यू या डिस्चार्ज की वैल्यू बता देते हैं। तो अभी ये मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी इतना नहीं पढ़ना है आपको। फिर डायामीटर अगर आपसे पूछा है तो डायामीटर भी आप बता सकते हैं। नेक्स्ट, बाकी डिजाइन वाले क्वेश्चंस मेंस के टाइम पे करेंगे। An egg shaped section sewer, egg shaped section sewer जो है वो क्या करता है, एग शेप्ड का होने के कारण कुछ ऐसे होगा, तो दो कंपोनेंट बनते हैं, एक छोटा सीवर वाला कंपोनेंट नीचे, एक बड़ा सीवर वाला कंपोनेंट ऊपर। जब डिस्चार्ज कम होगा या ड्राई वेदर फ्लो होगा तो उस दौरान ये वाला डायामीटर आपका काम में आने लग जाएगा और सेल्फ क्लीनिंग वेलोसिटी बनी रहेगी। जितना ज़्यादा सेक्शन की विड्थ बढ़ती चली जाती है और फ्लो कम होगा तो उतना ही सेल्फ क्लींजिंग वेलोसिटी पे भी असर पड़ता है। इसीलिए एग शेप सीवर हम चूज करते हैं कि बॉटम वाले पोर्शन के अंदर भी अगर कम डिस्चार्ज आएगा तो भी ये अच्छा खासा इसकी डेप्थ बढ़ जाएगी और सेल्फ क्लीनिंग वेलोसिटी कम डिस्चार्ज पर भी मिलेगी हमें। Which of the following sewer is preferred for combined system? तो एग शेप्ड सीवर जो है इनका हम इस्तेमाल करते हैं। जनरली नीचे का डायामीटर डी, ऊपर का टू डी, इस हिसाब से रखा जाता है। कम अगर सीवेज आया इसके अंदर या कम डिस्चार्ज आया तो उस केस में भी ये अच्छा काम करेगा।
तो एग शेप्ड सीवर हम इसमें यूज करते हैं। Next question, the suitable system of sanitation for area of distributed rainfall throughout the year with less intensity is. अगर कम इंटेंसिटी की रेनफॉल हो रही है तो आप कंबाइंड सिस्टम यूज कर सकते हैं। एग शेप्ड सीवर ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया, डिजाइन वाले क्वेश्चंस बाद में करेंगे, ये क्वेश्चन ऑलरेडी कर चुके हैं हम। अब बात करते हैं सीवर्स की लेइंग आउट कैसे करेंगे, सीवर्स को कैसे हम बिछाएंगे, कैसे सीवर्स को हम बनाएंगे। सबसे पहले अगर सीवर आप रोड के ऊपर बना रहे हैं तो पेवमेंट को हटाना होगा। जनरली तभी याद आती है, पूरी रोड कंस्ट्रक्ट हो जाती है फिर उसके बाद याद आता है कि सीवर तो बनाना ही भूल गए, तो पेवमेंट को हटाएंगे पहले। अगर रोड बहुत पहले से बनी हुई है तो, तो हमें वो हटानी पड़ेगी। अदरवाइज अगर रोड नहीं बन रही है, फिर से अगर वहाँ पर सीवेज की रिक्वायरमेंट है सीवरेज सिस्टम सेटअप करने की, तो पहले सीवेज ही सेटअप किया जाएगा ऑब्वियसली, बाद में उसके बाद उस पर रोड बनाई जाएगी। एग्जिस्टिंग अगर है तो पेवमेंट को रिमूव करेंगे, पेवमेंट को रिमूव करेंगे, जो भी वेस्ट वो पेवमेंट का आ रहा है उसे क्लासीफाई करेंगे, उसे डिस्पोज ऑफ करेंगे। फिर उसके बाद क्योंकि आपको, क्योंकि आपको एक्सकेवेशन करनी होगी और फिर उसके बाद उसके अंदर आपको सीवेज पाइप्स जो हैं वो इंस्टॉल करनी है, तो इसके लिए यहाँ पर प्रॉपर बेसिंग अगर करनी है वो आप करेंगे। रिमूवल ऑफ वाटर, अगर यहाँ पर पानी है तो वो पानी को रिमूव करेंगे आप। इसके आसपास अगर कोई इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स हैं, बिल्डिंग्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करना है तो उनके लिए प्रॉपर प्रोविजंस जो हैं वो चूज़ किए जाएंगे। ये पाइप्स ले हो जाने के बाद वापस इसको आप फिल कर देंगे और फिर से इसके ऊपर अगर अब पेवमेंट बनानी है तो वो पेवमेंट बना देंगे हम यहाँ, फिर से पेवमेंट कंस्ट्रक्शन इस पर कर दिया जाएगा। Sewage system is generally designed for 25 years. Sewage system is generally designed for 25 years. Design period की अगर हम बात करें तो डिज़ाइन पीरियड में कौन कौन से, अब 25 इयर्स और कोई ऑप्शन हमारे पास 30 वाला I think इसमें था नहीं, तो 25 चूज़ किया। अलग अलग कंपोनेंट्स की अगर हम बात करें कि जो जगह एक्वायर की जाएगी, लैंड एक्विजिशन जो होगा वो 30 इयर्स के लिए होगा। अगर कन्वेंशनल सीवर्स की बात करें, मतलब जो अंडरग्राउंड सीवर्स होते हैं जिनके अंदर मैन होल्स लगे हुए होते हैं, वो 30 साल के लिए डिज़ाइन किए जाएंगे। नॉन कन्वेंशनल सीवर्स की अगर हम बात करें तो ऐसे जो स्मॉल बोरिंग या शैलो डेप्थ के जो सीवर्स होते हैं उनकी अगर हम बात करें तो उनके लिए 15 साल। पंपिंग मेन यूनिट्स जो हैं वो 15 के लिए, पंपिंग स्टेशन जो हैं वो 30 साल के लिए, मशीनरीज जो हैं वो 15 ईयर्स के लिए, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट को 15 साल के लिए किया जाता है। एफ्लुएंट को डिस्पोज करने का जो हमारा सेटअप है वो 30 साल का, एफ्लुएंट को यूटिलाइज करने का 15 ईयर्स या फिर केस टू केस डिपेंड भी करता है।
पॉपुलेशन फोरकास्टिंग, फिर से वही बात कि कितने सीवेज के लिए डिज़ाइन करना है तो पता होना चाहिए कि पॉपुलेशन कितनी है, पॉपुलेशन कितनी है तो उनको पानी कितना सप्लाई किया जाएगा, पानी कितना सप्लाई किया जाएगा तो उसका 80% सीवेज में आएगा, तो वो हम करेंगे। अब बहुत सारे कंपोनेंट्स आ जाते हैं सीवर के, मैन होल्स होते हैं, drop man holes, lamp holes, clean outs, storm water inlet, catch basins होती हैं, इन्वर्टेड साइफन, स्टॉर्म रेगुलेटर्स, ये सब कंपोनेंट्स होते हैं सीवर के। The means of access for inspection and cleaning of sewer line is known as manhole. Manhole की मदद से हम सीवर का इंस्पेक्शन और उसकी क्लीनिंग करते हैं। The minimum diameter of an opening of a manhole should be, कम से कम 50 सेंटीमीटर डायमीटर होना चाहिए ताकि मैनहोल्स के थ्रू इंस्पेक्शन किया जा सके। Next, before entering a manhole a candle is lowered into manhole. Manhole के अंदर जो आप रोड के ऊपर जब चलते हैं तो आपको ऐसे राउंड कलर के ऐसे ढक्कन दिखते होंगे रोड के ऊपर रखे हुए, वो क्या होते हैं, मैन होल्स होते हैं, उसके नीचे से सीवर जा रहा होता है। तो वो जो मैन होल है उस मैन होल के अंदर एंटर करने से पहले जो वर्कर्स होते हैं वो एक कैंडल या कोई भी एक छोटी सी फ्लेम जो है वो जला करके नीचे देखते हैं। उसका पर्पज़ क्या होता है? उसका पर्पज़ ये होता है वहाँ पे ये चेक करना कि क्या अंदर ऑक्सीजन प्रेजेंट है। अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होगी तो ऑक्सीजन की एब्सेंस में आग जल नहीं सकती, ऑक्सीजन चाहिए होती है उसके लिए। तो ऑक्सीजन को चेक करने के लिए कि अंदर ब्रीदिंग के लिए क्या ऑक्सीजन अवेलेबल है या नहीं है। So to find out the presence of oxygen, a manhole is generally provided at, जहां पर भी कोई बेंड आएगा सीवेज के अंदर, जहां पर भी कोई सीवेज के जंक्शन आएंगे, जहां पर भी सीवेज का जो सीवेज सिस्टम है उसका अगर ग्रेडियंट चेंज हो रहा है, ग्रेडियंट चेंज हो रहा है या फिर यहाँ से फॉलिंग हो रही है उसकी, तो वहाँ पे भी आप मैन होल प्रोवाइड करेंगे। Manholes as per the diameter of pipe, pipe उनकी स्पेसिंग कितनी कितनी होनी चाहिए। जैसे कि अगर 0.3 मीटर तक की जो पाइप्स यूज़ की गई हैं तो 45 मीटर पर स्पेसिंग होनी चाहिए, 0.6 मीटर की है तो 75 मीटर होनी चाहिए स्पेसिंग, 1.5 मीटर से बड़ी है तो 300 मीटर के ऊपर मैन होल्स प्रोवाइड होने चाहिए। शैलो मैन होल किसको बोलते हैं, नॉर्मल किसको, डीप किसको। अगर उनकी डेप्थ 0.7 से 0.9 मीटर है तो शैलो, 1.5 मीटर है तो नॉर्मल, ग्रेटर देन 1.5 मीटर की डेप्थ पे जो प्रोवाइडेड होते हैं वो डीप मैन होल्स कहलाते हैं। ड्रॉप मैन होल्स होते हैं जहां पे भी एक सीवेज दूसरे सीवेज से कनेक्ट हो रहा है और उनके लेवल जो हैं वो अलग-अलग हैं। एक सीवेज जो, एक सीवेज यहाँ पर, दूसरा यहाँ से कहीं जा रहा है, तो यहाँ जो प्रोवाइड किया जाएगा वो क्या प्रोवाइड किया जाएगा, ड्रॉप मैनहोल प्रोवाइड किया जाएगा। It is also required in the same sewer line in sloping ground when drop manhole when drop more than 0.6 meter is required to control the gradient and to satisfy the maximum velocity. कई बार ये होता है कि अगर आपको दो प्लेसेस से, इस एक ए प्लेस से बी प्लेसेस तक wastewater को लेके जाना है, आपका डिज़ाइन स्लोप मान लीजिए कुछ ये था कि इस लाइन के अलोंग डिज़ाइन करना चाहिए हमें, स्लोप इतना रहना चाहिए, लेकिन आपको कनेक्ट करना है इन दोनों को। अगर आपने इस लाइन के अलोंग इनको कनेक्ट कर दिया तो फ्लो की वेलोसिटी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो हम ऐसा ना अडॉप्ट करके हम क्या करेंगे, स्लोप के अकॉर्डिंग ही चलेंगे। हमने इस स्लोप के अलोंग इसे डिज़ाइन किया, अब यहाँ पर फिर फर्दर फॉल दे दिया कि सीवर का ऐसे फॉल दे दो, फिर उसके बाद फिर इस स्लोप के अकॉर्डिंग किया, फिर यहाँ फॉल दे दो, फिर ऐसे ले गए। तो ये फॉल प्रोवाइड करना बेटर रहता है क्योंकि ये डिज़ाइन स्लोप के अकॉर्डिंग अगर हम चलेंगे तो वेलोसिटीज़ भी उसी अकॉर्डिंग मेंटेन रहेंगी। अगर पूरा ऐसे फ्लो दे दिया तो एनर्जी ज़्यादा हो जाएगी, ज़्यादा वेलोसिटी से वो वाटर फ्लो करके आएगा, पाइप का मटेरियल जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो ऐसे केस में जब दो अलग अलग सीवर्स आ रहे हैं अलग अलग लेवल पे, तब भी ड्रॉप मैनहोल दिया जा सकता है, या एक सीवर का ही स्लोप चेंज हो रहा है अगर, या वहाँ पर फॉल आ रहा है उसमें, तो उस केस में भी वहाँ पर प्रोवाइड किया जा सकता है। When a sewer connects with another sewer where the difference in level between the inert level of branch, इसका inert level मतलब ये बॉटम वाला लेवल जो होता है इसका, इसके बॉटम लेवल से इसके बॉटम लेवल के बीच में डिफरेंस जो है वो ज़्यादा होगा, and water line in the main sewer at maximum discharge is greater than 0.6 meter, a manhole may be built either with vertical or nearly vertical drop pipe from higher sewer to lower. यहाँ manhole provide कर देंगे। Drop manhole is also required in same sewer in sloping ground, जो भी sloping ground का example लिया हमने। The diameter of drop pipe should be at least equal to the incoming pipe. जितनी पाइप आ रही थी इतना तो कम से कम यहाँ डायमीटर होना चाहिए। लैंप मैनहोल्स जो हैं, जैसा नाम ही बता रहा है, तो लैंप मैनहोल्स लाइटिंग के पर्पसेस से इस्तेमाल होते हैं कि जब आप मेंटेनेंस कर रहे होते हैं तो उस केस में। So it is an opening or hole constructed in sewer for purpose of lowering a lamp inside it. Stoneware या कंक्रीट पाइप का हो सकता है, एक टी जंक्शन के थ्रू इसको प्रोवाइड किया जा सकता है। Electric lamp is inserted in lamp hole and the light of lamp is observed from manholes. तो अगर आप दूर दूर तक देख रहे हैं सीवर के अंदर, ये सीवर था, इसके अंदर बहुत सारे ऐसे लैंप मैन होल्स के थ्रू लैंप्स दे दिए गए। अगर यहाँ से ये लैंप नहीं दिखाई दे पा रहा है तो ऑब्वियस सी बात हो जाएगी कि उसके अंदर कुछ ना कुछ ऑब्स्ट्रक्शंस होंगे, कुछ ना कुछ उसके अंदर बीच में प्रॉब्लम आ गई है, तो उसको क्लीन आउट किया जा सकता है, उसको फ्लश करके क्लीन कर सकते हैं। क्लीन आउट्स क्या होते हैं? एक ऐसी अंडरग्राउंड पाइप है जो कनेक्टेड होती है सीवर में। It is generally provided at upper end of lateral sewer in place of manholes. अगर कोई पाइप ब्लॉक हो जाती है तो यहाँ पर ये क्लीन आउट जो है, इस क्लीन आउट के कवर को ओपन किया जाता है और यहाँ से पानी फ्लश करेंगे ताकि इन पाइप्स के अंदर अगर कोई इम्प्योरिटीज जमा हो गई थी तो वो यहाँ से निकल जाए, वो फ्लश आउट हो जाए। यहाँ पर लार्ज ऑब्स्टेकल्स अगर होंगे तो उसके लिए तो रॉड्स वगैरह इंसर्ट करके उनसे हमें क्लीन करना पड़ेगा, उससे वो ऑब्स्ट्रक्शन जो है उन्हें हमें क्लियर करना होगा। नेक्स्ट आते हैं स्टॉर्म वाटर इनलेट्स क्या होते हैं। स्टॉर्म वाटर इनलेट्स, शुरुआत में क्लास की स्टार्टिंग में आपको एक फोटो दिखाई थी जिसके अंदर बारिश का पानी जो आकर के उस इनलेट के अंदर जा रहा था। So storm water inlets are provided to admit the surface run off to sewers. इनको तीन मेजर ग्रुप्स के अंदर हम देते हैं जो कि आपके होते हैं कर्ब इनलेट्स, गटर इनलेट्स और combined inlets. They are provided either depressed और flush with respect to elevation of pavement surface. Pavement surface के आसपास ये प्रोवाइड करते हैं, उनसे नीचे लेवल पर, कम एलिवेशन पर, ताकि पानी उसके अंदर एंटर हो पाए। क्लियर ओपनिंग जो है वो 25 mm से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Connecting pipe from the street inlet to the sewer should be of minimum 200 mm dia. Maximum spacing 30 metre की रिकमेंड की गई है इनलेट्स के बीच में रोड के किनारे पर जो प्रोवाइड किए जाते हैं। कैच बेसिन्स क्या होते हैं? कैच बेसिन्स ऐसा एरिया है कि जब बारिश का पानी आ रहा था तो वो पानी अपने साथ और कोई मलबा या वेस्ट या डेबरी जो है वो कैरी करके ना ले जाए, तो वो कैच बेसिन्स के अंदर वो वहाँ पर वेस्ट रह जाएगा और relatively clear storm water sewer के अंदर जा पाएगा। यहाँ पर कैच बेसिन्स की प्रॉपर क्लीनिंग जो है वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पर पानी कुछ ना कुछ रुकेगा भी, वहाँ पर जो वेस्ट आकर अगर एक्यूमुलेट हो रहा है तो उसको क्लीन नहीं करेंगे तो वहाँ पर थोड़ा सा एम्बियंस ख़राब होगा, वहाँ पर इम्प्योरिटीज़ होंगी, मॉस्किटोज, फ्लाइज, ये सब वहाँ पर आने शुरू हो जाएंगे। इन्वर्टेड साइफन या डिप्रेस्ड सीवर जो है एक ऐसा सीवर है जिसके अंदर ग्रेविटी फ्लो के कारण पानी फ्लो होता है। तो इन्वर्टेड साइफन्स का इस्तेमाल करते हैं जब भी कोई पाइपलाइंस अगर आ जाती हैं, एक तरफ से सीवर जा रहा है, एक तरफ से कोई पाइपलाइंस आ गई, तो उस केस में पानी को थोड़ा सा डिप्रेस करके या सीवर का पानी जो है वो यहाँ पर प्रेशर के अंडर भी जा सकता है, तो उसे इन्वर्टेड साइफन बोलते हैं। रेगुलेटर्स क्या होते हैं? These are used for preventing overloading of sewer या पंपिंग स्टेशंस, ट्रीटमेंट प्लांट्स या डिस्पोजल अरेंजमेंट। जो एक्सेस वाला पानी होता है उसको हम डाइवर्ट कर देते हैं, रेगुलेट कर देते हैं।
चलो पढ़ाई तो बहुत हो गई, पढ़ाई अभी करनी है, क्लास ख़त्म नहीं हुई है, ठीक है। क्लास तो पूरा पढ़ने के बाद ही ख़त्म होगी। अगर आपको बोला है कि आज इस सेशन में पूरा पढ़ेंगे तो पूरा पढ़ेंगे। अब सुने आप, घर घर की बातें कर लेते हैं थोड़ी सी। अनअकैडमी की स्पेशल क्लास नहीं होगी, क्वेश्चंस कर रहे हैं ना, उस क्लास में भी तो क्वेश्चंस करते हैं, यहाँ क्वेश्चंस कर रहे हैं, यहाँ पूरा सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, तो आराम से मस्त पढ़ते रहें। देखो कोई बात नहीं, पढ़ाई के अलावा बाकी बातें भी ज़रूरी हैं, तो घर घर की बातें करते हैं। तो हमारे घर में क्या होता है, घर के अंदर हम रहते हैं, घर के अंदर रहते हैं तो हमें बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, हमारे आराम करने के लिए, हमारी क्लीनलीनेस के लिए, घर की क्लीनिंग के लिए, सब चीज़ों के लिए। तो उसके अंदर क्या होता है, हमें पानी चाहिए होता है। पानी घर पे आएगा कहाँ पर, टैप्स के अंदर आएगा, टैंक के अंदर भी हम स्टोर कर लेते हैं। पीने वगैरह पानी की बातें तो बहुत कर ली हमने। अब ऐसा पानी जैसे वॉशरूम्स में आ रहा है पानी तो पाइप्स के थ्रू आएगा। अब वो यूज़ तो हम कर लेंगे, लेकिन उस पानी को बाथरूम में अगर वो पाँच मिनट भी इकट्ठा हो जाता है तो हम वाइपर से क्लीन करने लग जाते हैं, जो भी ट्रैप्स हैं, या फिर देखिए जो भी आपकी ड्रेन पाइप्स होती हैं उनके ऊपर जो जाली लगी होती है, अगर जैसे ही पानी नहीं जाता है इंस्टेंटली हम कोशिश करते हैं कि वो ब्लॉक हो गई होगी, ऊपर से क्लीन हो, उसको क्लीन करते हैं ताकि पानी वहाँ से ड्रेन आउट हो जाए। आप इमेजिन करिए अगर ये सारे प्रोविजंस हम ना करें तो क्या हालत होगी। तो इसीलिए घर घर की बातों में घर के अंदर हमें ज़रूरत पड़ जाती है ऐसी चीज़ों की जो इस्तेमाल होंगी हमारे घर से waste water को बाहर भेजने के लिए, ठीक है। तो उन्हीं के अंदर आते हैं ट्रैप्स। अब ट्रैप्स क्या होते हैं, आप अगर अपने वॉशरूम को यूज़ करते हैं उसके बाद जो है उससे जो भी स्मेल जो होती है वो क्यों नहीं आती है, इसलिए नहीं आती है क्योंकि जो भी वेस्ट गया है वो वेस्ट उस वेस्ट पाइप के थ्रू चला गया। अब वो ऐसा तो है नहीं कि वेस्ट पाइप डेली क्लीन हो रही है, वेस्ट पाइप तो क्लीन होती नहीं है ना, उसके अंदर तो वेस्ट रहेगा ही रहेगा कुछ ना कुछ कांटेक्ट में तो उसके। अब उस वेस्ट की वजह से वो जो स्मेल है वो वापस हमारे वॉशरूम में ना आ पाए, इसके लिए हमें ट्रैप्स यूज़ करना होगा या वाटर सील्स यूज़ करते हैं। जैसे आप जो डब्ल्यू सी होता है या जो आपकी टॉयलेट सीट होती है उसको अगर आप ऑब्जर्व करते हैं तो उसके अंदर भी सर्टेन क्वांटिटी ऑफ वाटर रहता है वहाँ हमेशा। तो वो एक वाटर की लेयर प्रेजेंट रहती है जो कि क्या करती है, <clears throat> वो एक वाटर की लेयर प्रेजेंट रहती है जो कि क्या करेगी, उस उन गैसेस को नीचे से ऊपर नहीं आने देगी, बाहर नहीं निकलने देंगे।
हमारे वॉशरूम के अंदर नहीं आने देगी। तो वो सेपरेट करके रखती है उस वेस्ट पाइप को और जो हमारा वॉशरूम है, इन दोनों के एनवायरनमेंट को सेपरेट करके रखते हैं। तो ट्रैप्स क्या होते हैं? ट्रैप कर देना, रोक देना। These may be defined as fittings placed at the ends of soil pipes और sullage pipes to prevent the passage of foul gases from the pipes to the outside, बाहर की तरफ स्मेल ना आए। This is possible because traps do enclose or maintain water seal between the pipe and the outside. Soil pipes जो ह्यूमन वेस्ट को कैरी करती हैं वो सॉइल पाइप्स कहलाती हैं। सलेज पाइप्स के अंदर बाथरूम्स, सिंक्स और वॉश बेसिन हो गए आपके, किचन हो गया, इनका पानी कैरी करता है, ह्यूमन वेस्ट उसके अंदर नहीं काउंट होता है। ट्रैप्स अलग अलग टाइप के होते हैं, P, Q and S traps आपके पास होते हैं, तीन टाइप के होते हैं शेप्स के according, depending upon their use. Floor traps या नहानी ट्रैप्स, तो ये आपके जहां पर भी हाउस ड्रेन होता है वहां पर ये प्रोवाइडेड होते हैं। गली ट्रैप की अगर हम बात करें तो at the junction of unfoul roof और रूम ड्रेन या फिर एक फाउल बाथरूम या किचन ड्रेन जो है वहां पर हम प्रोवाइड करते हैं। इंटरसेप्टिंग ट्रैप प्रोवाइड किया जाता है at the junction of house sewer and lateral sewer. तो पूरी civil engineering है ही घर घर की बातें, तो सर और बताएंगे क्या, घर घर की बातें ही तो बताएंगे। पूरी civil engineering में मेजॉरिटी ऑफ द थिंग्स हैं क्या, घर कंस्ट्रक्ट होगा, किस पे होगा, सॉइल पे होगा, घर में पानी चाहिए होगा, खेत भी होंगे हमारे घर के, तो खेत में इरिगेशन के लिए पानी चाहिए होगा, अब पानी है तो वाटर सप्लाई भी चाहिए होगा, फिर उसके बाद वाटर वेस्ट को मैनेजमेंट वो जो करना है वो भी चाहिए होगा। तो सारी बातें ही यही है। जब आप खुद बता दीजिए नहीं है क्या घर घर की बात है। बिल्डिंग मटेरियल से शुरू कर लीजिए, घर बनाएंगे तो बिल्डिंग मटेरियल चाहिए, कंक्रीट भी चाहिए होगा उसके अंदर, आरसीसी भी चाहिए होगी उसके अंदर, एस्टिमेट भी बनाना पड़ेगा उसका कि एस्टिमेटिंग देखते हैं, कॉस्टिंग देखते हैं उसकी। फिर उसके बाद हमारे पास अगर खेत हैं तो इरिगेशन भी चाहिए होगा, बारिश भी चाहिए होगी, हाइड्रोलॉजी अगर वहाँ पे है तो, एनवायरनमेंट इंजीनियरिंग भी पढ़नी पड़ेगी क्योंकि क्लीन वाटर घर पे आएगा कैसे, घर पे आ गया तो उसे ट्रीट कैसे करेंगे। फिर इसके अलावा अगर घर के अंदर कोई शेड है जिसके अंडर आप अपनी कार्स का जो कलेक्शन है वो खड़ा कर रहे हैं, या फिर एग्रीकल्चरल जो आपका वो प्रोडक्शन है उसको स्टोर कर रहे हैं, तो उसके लिए कोई स्टील का स्ट्रक्चर भी आपको बनाना पड़ेगा। फिर घर से लेकर के खेत तक जाने के लिए आपको एक रोड भी कंस्ट्रक्ट करनी पड़ेगी, तो हाईवे पे भी काम करना पड़ेगा आपको। और क्या बच गया, सारी चीज़ें तो आ गई।
अब हाँ, ये नहीं बोलेंगे कि घर से खेत तक जा रहे हैं रेलवे पे ही, लेकिन फिर भी ज़रूरत पड़ सकती है कभी, हो सकता है आपके खेत के आसपास से कोई ट्रेन गुजर रही हो। Foundation engineering, soil engineering, obviously घर बनाएंगे किस पे, तो उस पे भी आपको पता होना चाहिए। तो सारे सब्जेक्ट तो आ गए इसमें, बारह के बारह। Next, a trap which admits waste water from floors of bath and kitchen is called as, उसे क्या बोलते हैं? नहानी ट्रैप बोलते हैं। हाँ, नानी के घर जाने के लिए ट्रेन भी चाहिए होती है, वेकेशन पे जाने के लिए फ्लाइट भी चाहिए होती है। The pipe which is used to carry the discharge from sanitary fittings like bathrooms, kitchen, etc. is known as waste pipe. The pipe which is installed in the house drainage to preserve the water seal of the traps is known as anti-siphonage pipe. Traps are used in household drainage system to prevent foul gases की एंट्री हमारे घर में ना हो, इसके लिए। हाँ, सिविल वाले इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट करते हैं, सिविल वाले सब कर सकते हैं, सिविल वाले महान होते हैं, शक्तिमान होते हैं। A sewer which receives the discharge of a number of house sewer is known as lateral sewer, उसको हम बोलते हैं। The inspection pit or chamber is a manhole provided in a base drainage system. At every change of direction, at every change of gradient, at every 30 meter interval, all of the above are correct. Which of the following is responsible for the corrosion of concrete sewer? तो कंक्रीट सीवर के लिए उसकी सेप्टिक कंडीशंस जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल होती हैं। कंक्रीट सीवर के अंदर क्या होता है कि वहाँ पर हाइड्रोजन सल्फाइड गैस फॉर्म हो जाती है। अब वो जो हाइड्रोजन सल्फाइड गैस है वो पानी के साथ मिलकर सल्फ्यूरिक एसिड बना देती है, H two S O four. H two S O four जो है वो कंक्रीट के अंदर जो सीमेंट है उसके अंदर जो कैल्शियम सल्फेट है उसके साथ रिएक्ट करके ऐसा कंपाउंड बना देगा जो कि उसका वॉल्यूम इंक्रीज कर देगा। वॉल्यूम इंक्रीज होने का मतलब अब किसी कंक्रीट, कोई कंक्रीट चाह रहा है कि मेरा वॉल्यूम इंक्रीज हो जाए, तो अब उसके पार्टिकल ही टूट टूट कर अलग होंगे, डिसइंटीग्रेशन होंगे, उनका कोरोजन होगा। तो कोरोजन ऑफ कंक्रीट सीवर के लिए रिस्पॉन्सिबल गैस कौन सी है? H two S, hydrogen sulphide. कौन सा कंपाउंड रिस्पॉन्सिबल है? हाइड्रोजन सल्फाइड सल्फ्यूरिक एसिड बन, बन जाता है, तो वो कंक्रीट सीवर का कोरोजन करा देता है और उसे खराब कर देता है।
ठीक है, नेक्स्ट, अब सीवेज ट्रीटमेंट। अब सीवेज ट्रीटमेंट बहुत आसान सा चैप्टर है, सबसे आसान चैप्टर जो है तो वो सीवेज ट्रीटमेंट है। तो बस इसको थोड़ा सा ध्यान से समझ लीजिएगा, बाकी एज सच कुछ मुश्किल आपको नहीं आएंगे। कोरोजन आयरन में होता है, लेकिन कोरोजन के लिए टर्म जो हम इस्तेमाल करते हैं वो यही यूज़ करते हैं कि मटेरियल का हटना, उससे ख़राब होना। सीवेज ट्रीटमेंट के अंदर हमारे पास कुछ चीज़ें आती हैं जिन्हें हम बोलते हैं यूनिट ऑपरेशंस या यूनिट प्रोसेसेस। यूनिट ऑपरेशन का मतलब कि जैसे स्क्रीनिंग कर दी, wastewater आया उसको स्क्रीन आउट कर दिया, उसके अंदर कोई केमिकल एजेंट ऐड नहीं किया, कोई केमिकल रिएक्शन नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रहा, तो स्क्रीनिंग कर रहे हैं उसकी। एरेशन किया, उसके अंदर खूब सारी हवा प्रोवाइड कर दी, ऑक्सीजन दे रहे हैं उसके अंदर ताकि वो ऑक्सीजन आगे जाके डीकम्पोज करेगी वेस्ट को। लेकिन अभी यूनिट ऑपरेशन के अंदर क्या कर रहे हैं, सिर्फ एरेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो स्क्रीनिंग, एरेशन, सेडिमेंटेशन, पानी को अलाउ कर दिया कि उसमें से पार्टिकल सेटल डाउन हो जाए, तो ये सब क्या है, यूनिट ऑपरेशन है। इसके अंदर कोई एक्सटर्नल और कोई फोर्स एजेंट किसी का भी इस्तेमाल नहीं हो रहा, सिर्फ और सिर्फ एक फिजिकल बैरियर, फिजिकल फोर्स ऐसा कुछ कर रहे हैं, तो ये कहलाते हैं यूनिट ऑपरेशन। यूनिट प्रोसेसेस के अंदर क्या होगा, कोई ना कोई केमिकल या बायोलॉजिकल, बायोकेमिकल रिएक्शंस वहां पर हो रही होंगी, तो इसे हम बोलते हैं यूनिट प्रोसेसेस। अब यूनिट प्रोसेसेस अलग-अलग प्रकार से हो सकते हैं, जैसे अगर आपको कोरोजन एक बार और बताना है, कोरोजन एक बार और सुन लीजिए, फिर उसके बाद इस टॉपिक पे आ जाइएगा। कोरोजन के अंदर हमने ये बोला कि आपके सीवर के अंदर H two S gas form होती है, वो एच टू एस गैस जो है सल्फ्यूरिक एसिड बना देती है एच टू एस ओ फोर। अब ये एच टू एस ओ फोर जो सीमेंट के अंदर कैल्शियम सल्फेट होता है या सीमेंट के अंदर जो कैल्शियम कार्बोनेट होता है उसके साथ रिएक्ट करके कैल्शियम सल्फेट्स और ये फॉर्म कर देती है। जब ऐसे कंपाउंड्स फॉर्म होते हैं इनका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा होता है, वॉल्यूम ज़्यादा होने की वजह से क्या हो जाएगा, कंक्रीट वॉल्यूम इंक्रीज करने की कोशिश करेगा और फिर उसका डिसइंटीग्रेशन हो जाएगा, फिर उसका डिसइंटीग्रेशन हो जाएगा जिसे बोल देंगे टूटना या फिर कंक्रीट का कोरोजन होगा। Hydrogen sulfide is produced in sewer lines and it gets oxidized to sulfuric acid, which reacts with the constituents of cement, which forms calcium sulfate. Calcium carbonate और उनके साथ रिएक्ट करके वो बना देगी कैल्शियम सल्फेट। लाइम जो प्रेजेंट होगा उसके साथ रिएक्ट करता है। कैल्शियम सल्फेट ज़्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा और एग्जिस्टिंग कंपाउंड्स को रिप्लेस करेगा, जिसके कारण पाइप का मटेरियल एक्सपेंड होने की कोशिश करेगा, डिसइंटीग्रेट हो जाएगा उस कोशिश में।
देखिए नेक्स्ट, अब बात कर रहे थे हम यूनिट प्रोसेसेस की, और यूनिट प्रोसेसेस में दो तरीके हैं, सस्पेंडेड ग्रोथ सिस्टम और अटैच्ड ग्रोथ सिस्टम। अगर आपको पानी ठंडा करना होता है, ठीक है, तो कई बार हम क्या करते हैं, घर पे गेस्ट आ गए मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे, अब उनको ठंडा पानी पिलाना है, ठंडा पानी है नहीं फ्रिज में रखा हुआ, पहले सिर्फ आइस रखी हुई है, तो दो तरीके हो सकते हैं उस पानी को ठंडा करने के लिए। आपने किसी कंटेनर के अंदर, जग के अंदर आपने या जार के अंदर, उसके अंदर आपने क्या किया, नॉर्मल वाटर लिया और नॉर्मल वाटर के अंदर ये आइस क्यूब्स ऐसे ड्रॉप कर दिया, तो उससे वो ठंडा हो गया, मिक्स कर दिया। तो आपने इन आइस क्यूब को क्या किया, सस्पेंडेड फॉर्म के अंदर रखा। तो पहला तरीका ये हो सकता है। दूसरा तरीका क्या होगा कि ये जो भी आपका आरओ सिस्टम या जहाँ से भी आप वाटर को ले रहे थे उससे पानी आ रहा था, अब आप टाइम कैसे पास करें, मतलब इतनी आदत हो गई है इंस्टा चलाने की, फ़ोन चलाने की, कि तीस सेकेंड में भी हम बोर होने लगते हैं, तो कुछ ना कुछ टाइम पास चाहिए होता है। तो नीचे जग रख रखा है, ऊपर से पानी गिर रहा है, तो हम क्या करते हैं, आइस को बीच में पकड़ के रख लिया यहाँ पर। अब ये पानी आएगा, इस आइस पे गिरेगा, यहाँ से ये मेल्ट हो हो के नीचे जाता जाएगा और ठंडा पानी इसमें आता जाएगा, मतलब ऐसे इनडायरेक्टली ठंडा कर देते हैं हम। तो अब इन दोनों सिस्टम के अंदर क्या हुआ, पहले सिस्टम में तो आपने सस्पेंशन में ही पूरे जग के अंदर ही आपने वो आइस को डाल दिया। दूसरे के अंदर क्या होगा कि आपने इसके अंदर नहीं रखा है, इस पानी के अंदर नहीं रखा है, बस आपने उसके रास्ते में रख दिया ताकि ये जो पानी यहाँ से आके गिरे ये इस आइस पे गिरे और इसके साथ साथ वो मेल्ट होता हुआ नीचे आ जाए यहाँ पर। तो ये वाला सिस्टम हमारा कौन सा हो गया, ये सिस्टम हो गया हमारा अटैच्ड ग्रोथ सिस्टम, कि एक मीडियम के साथ ये आइस अटैच थी जिसके कांटेक्ट में ये आया। इसी तरीके से हमारा ट्रीटमेंट होता है। Waste water जो होता है उसके अंदर एक तो आप जो बैक्टीरिया होते हैं उनको सीधा इसके अंदर पूरे सस्पेंशन में ही छोड़ दीजिए, जिससे कि ये क्या करेगा, अब इसको डीकम्पोज करता रहेगा। दूसरा तरीका ये होगा कि आप एक कोई स्क्रीन ले लीजिए, कोई फिल्टर ले लीजिए, कोई मीडिया ले लीजिए जिस पर बैक्टीरिया प्रेजेंट था, और उसके ऊपर अब पानी को थ्रो करिए, जिससे कि वो पानी इसके कांटेक्ट में आएगा और फिर वो पानी नीचे आपका कलेक्ट हो जाएगा। Just give me one moment, ये एक लैपटॉप जो है ये भी डिस्चार्ज हो गया, फ़ोन भी हो गया, तो मैं चार्जर कलेक्ट करके लाया बस।
पॉल्यूशन वाला कल पढ़ेंगे, आज Waste Water तक पढ़ेंगे, है ना, आज Waste Water तक पढ़ेंगे। तो ये समझ में आ गया होगा आपको सस्पेंडेड ग्रोथ प्रोसेस के अंदर क्या होता है कि आप पूरे के पूरे सस्पेंशन में ही बैक्टीरिया ऐड कर देते हैं, और अटैच्ड ग्रोथ प्रोसेस जैसे कि ट्रिकलिंग फिल्टर्स या रोटेटिंग बायोलॉजिकल कॉन्ट्रैक्टर्स, ये पढ़ेंगे हम। इनके अंदर बैक्टीरिया को क्या कर देते हैं हम, बैक्टीरिया को एक लेयर के ऊपर लगाया हुआ होगा और पानी को उसके ऊपर थ्रो करेंगे ताकि वो उसके कांटेक्ट में आए और फिर उसके बाद उसका डिकम्पोजिशन वहां पर जो वेस्ट है वो हो जाए। ओवरऑल ट्रीटमेंट हमारा कुछ इस प्रकार से चलता है, आप ध्यान से सुन लीजिएगा, अब ध्यान से देखिएगा आप, बस हो गई बहुत बातें। देखिए बायोलॉजिकल प्रोसेस जो ओवरऑल है इनके, या फिर सीवेज ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो सीवेज ट्रीटमेंट में क्या-क्या चीज़ें होंगी। अब एक बार यहाँ ध्यान से समझ लीजिएगा, सेम ही चीज़ रिपीट होनी है बार बार, जो अलग अलग ये टॉपिक्स आएंगे उनके अंदर। सबसे पहले आपका आया Waste Water, सबसे पहले आया आपका Waste Water. उस Waste Water में से बड़ी बड़ी फ्लोटिंग इंप्योरिटीज को स्क्रीन के थ्रू यहीं पर हटा दिया गया, तो स्क्रीनिंग कर दी हमने, स्क्रीनिंग का वेस्ट यहीं सेपरेट हो गया, तो उस वेस्ट को इजीली डील किया जा सकता है कि किस प्रकार का वेस्ट है। जनरली स्क्रीनिंग में वेस्ट जो आता है वो इतना ऑर्गेनिक वेस्ट नहीं होता, इनऑर्गेनिक होता है, वो हटाया जा सकता है। फिर उसके बाद ग्रिट चैम्बर्स आ जाएंगे। ग्रिट चैम्बर के अंदर जो कंकर पत्थर आते हैं, जो हैवी इंप्योरिटीज होंगी इनऑर्गेनिक नेचर की, तो वो इनऑर्गेनिक नेचर वाली इंप्योरिटीज जो हैं वो आकर यहाँ सेटल हो जाएंगे, कंकर पत्थर सारे यहाँ रुक जाएंगे। तो ये हैवी होते हैं, आगे के प्रोसेसेस में हमारे लिए दिक्कत भी नहीं करेंगे। इनको डिस्पोज ऑफ करना भी ईजी होता है कि अगर कंकर पत्थर मिट्टी कुछ भी है उसे कहीं भी डिस्पोज ऑफ कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो एनवायरनमेंट के लिए नुकसानदायक नहीं है। अब क्या होगा, आपके पास यहाँ से दो ऑप्शंस हैं। आप एक तो ये कर सकते हैं कि प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक होता है, ग्रिड चैम्बर के अंदर तो इनऑर्गेनिक इंप्योरिटीज हटी, फिर इसे एक सेडिमेंटेशन टैंक में छोड़ते हैं। वो प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक में क्या होता है कि इनऑर्गेनिक पार्टिकल ऑलरेडी हट ही चुके थे, यहाँ पर 60 से 70% ऑर्गेनिक पार्टिकल सेटल डाउन हो जाते हैं, तो वो ऑर्गेनिक पार्टिकल यहाँ से हटाए जा सकते हैं। इस प्रोसेस को तेज करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, आप बीच में बहुत सारी एयर जो है वो यहाँ पर देते हैं, तो एयरिंग एयर चैम्बर में अगर आप उसे एरेशन चैम्बर्स में डालेंगे और खूब सारी एयर भी उसको मिलेगी, तो बैक्टीरिया यहाँ पर वेस्ट को डीकम्पोज कर रहा होगा। 60% से 70% तो यहीं पर सेटल डाउन हो गए। आप अगर इस प्रोसेस को और तेज करना चाहते हैं तो आप क्या कर दीजिए, आगे के प्रोसेसेस से जो सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में नीचे स्लज होती है, मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया होता है, उसमें से कुछ पोर्शन आप हटा करके यहाँ पर डाल सकते हैं, जिससे आपका आगे जैसे ये पानी यहाँ से फर्दर प्रोसेसेस में जाए तो इसके पास ऑलरेडी बहुत सारे बैक्टीरिया हों जो उस वेस्ट को डिकम्पोज कर रहे होंगे। तो प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक से आपने क्या किया, यहाँ पर 60 से 70% जो वेस्ट था वो यहीं पर सेटल हो गया, ऑर्गेनिक वेस्ट। इनऑर्गेनिक तो वहीं हट गया, ऑर्गेनिक जो बचा उसका 60 से 70% जो रिलेटिवली हैवी था ऑर्गेनिक में वो नीचे सेटल हुआ। अब ये प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक से जो नीचे सेटल हो गया, जिसे प्राइमरी स्लज बोलते हैं, इसे एन एरोबिक डाइजेस्टर या फिर ऑक्सीजन की एब्सेंस में रिएक्शंस करवाते हैं, जिससे कि वहां पर मीथेन या कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसेस जो हैं वो फॉर्म होती हैं, और ये जो स्लज है इसको फर्दर आगे डाइजेस्ट होने के बाद डिस्पोजल के लिए भेज दिया जाता है। अब उसको चाहे आप डायरेक्टली डिस्पोज करें या इरिगेशन पर्पसेस के लिए यूज़ करें, वो बाद की बात है कि उसका क्या करना है। तो ये तो हो गया कि जो चीज़ यहाँ से सेटल हुई थी, जो यहाँ पर सेटल हो गया था उसका क्या हुआ। जो सेटल नहीं हुआ, ऊपर की और हल्के पार्टिकल्स, ऑर्गेनिक पार्टिकल्स जो बच गए, उन हल्के ऑर्गेनिक पार्टिकल्स को फर्दर लेकर के गए हम बायोलॉजिकल रिएक्टर्स में, जहां पर हम ऑक्सीजन, बैक्टीरिया सब प्रोवाइड कर रहे हैं। तो वो बैक्टीरिया जो है इसको फर्दर डीकम्पोज कर रहे हैं। यहाँ डीकम्पोजिशन जब हो रहा है उसके बाद उसे सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में डाला। अब सेडिमेंट होने दे रहे हैं, मतलब सेटल डाउन होने दे रहे हैं। तो यहाँ पे आकर के अब पार्टिकल सेटल हो जाएंगे, यहाँ भी स्लज फॉर्म हो गई। अब इस स्लज को चाहे तो पीछे के प्रोसेसेस में कहीं भी ऐड कर दीजिए, क्योंकि इस स्लज के अंदर खूब सारा बैक्टीरिया होगा, तो उसे यहाँ ऐड कर दीजिए, यहाँ ऐड कर दीजिए, कहीं भी ऐड कर सकते हैं आप।
आप चाहें तो इस स्लज को, मतलब सारी तो नहीं ऐड कर सकते ऑब्वियसली, कुछ ऐड करेंगे, तो जो बच गई अब उसको डिस्पोजल के लिए भेजना है तो डिस्पोजल से पहले उसे एनारोबिक डाइजेस्टर में भेज सकते हैं, जहां से फिर से मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड ये रिलीज हो जाएंगे। डाइजेस्टेड स्लज को आप आगे स्लज डिस्पोजल के लिए हैंडल कर सकते हैं। यहाँ से निकलेगा ट्रीटेड Waste Water. अब ट्रीटेड Waste Water का मतलब ये नहीं है कि एकदम बिल्कुल मिनरल वाटर यहाँ से बाहर निकल रहा है, उसमें भी इम्प्योरिटीज होंगी, ऑब्वियसली वो पीने लायक नहीं होगा, लेकिन अब ये पानी के अंदर जो इम्प्योरिटीज थी जो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा सकती थी वो हमने निकाल दी है। अब इस पानी को आप इरिगेशन पर्पसेज के लिए यूज कर सकते हैं, इसे एफ्लुएंट बोलते हैं। तो ये जो Waste Water का एफ्लुएंट निकला इसको आप इरिगेशन के लिए यूज कर सकते हैं, एफ्लुएंट फार्मिंग कर सकते हैं, या फिर आप इसको फ्रेश वाटर्स के अंदर, रिवर्स के अंदर डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं, आफ्टर इंश्योरिंग कि इसके अंदर जो क्वालिटी पैरामीटर्स या जो इसके पैरामीटर्स होने चाहिए वो सूटेबल होने चाहिए कि फ्रेश वाटर में ऐड कर सकते हैं इसको। तो फ्रेश वाटर में ऐड कर देंगे तो जो बचा हुआ थोड़ा बहुत वेस्ट है उसको फ्रेश वाटर का डिजॉल्व ऑक्सीजन फिर से प्योरीफाई कर देगा। तो ओवरऑल ये प्रोसेस था हमारा। ब्रीफ में फिर से सुने, गंदा पानी आया, रॉ Waste Water आया, स्क्रीनिंग की, फ्लोटिंग इंप्योरिटीज हटी, ग्रिड चैम्बर में आया, कंकर पत्थर यहाँ से हटे, फिर उसके बाद प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक में गया, इनऑर्गेनिक वेस्ट पहले ही हट चुका था, ऑर्गेनिक का 60 से 70% यहाँ सेटल डाउन हो जाएगा, वो 60 से 70% को निकाला, एनारोबिक डाइजेस्टर में उस स्लज को लेके गए, वहां से उसको डिस्पोजल के लिए भेज दिया। ऊपर का जो पानी बच गया था जिसमें हल्के ऑर्गेनिक पार्टिकल्स थे उनको बायोलॉजिकल रिएक्टर्स में लेके गए, ऑक्सीजन बैक्टीरिया सब दिया, जिसने उसको डीकम्पोज किया, फिर टैंक में डाल दिया उसको सेटल डाउन होने के लिए। सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में स्लज सेटल हुई, इसको भी आगे डाइजेस्ट करवा के बाहर भेजा स्लज के, स्लज डिस्पोजल के लिए अलग से, और ट्रीटेड Waste Water को हमने अलग से बाहर निकाल दिया। अब उसका क्या करेंगे वो तो डिस्पोजल वाले चैप्टर का बात है। A fundamental difference between sedimentation tank for water and sewage is, so sludge from sewage sedimentation is to be removed more frequently. अगर आपके पास क्लियर वाटर का सेडिमेंटेशन टैंक जो रॉ वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग के अंदर हमने पढ़ा था, तो उसमें इतनी इंप्योरिटीज नहीं होती, इतने जल्दी सेटल नहीं होता, लेकिन यहाँ पर इंप्योरिटीज बहुत ज़्यादा है, तो सीवेज वाले केस में जो टैंक होगा उसकी क्लीनिंग जल्दी करनी पड़ेगी। ओवरऑल जो ट्रीटमेंट प्रोसेसेस थे, प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक तक के ट्रीटमेंट को प्राइमरी ट्रीटमेंट बोलते हैं। फिर जहां पर बैक्टीरिया का काम आ जाता है, बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन आ जाते हैं, इनकी बात करते हैं, तो वहां पर सेकेंडरी प्रोसेसेस आ जाते हैं। सो प्राइमरी ट्रीटमेंट के अंदर क्या क्या चीजें काउंट होती हैं। Preliminary treatment, this is known as 1 degree treatment, जब प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक का आप इस्तेमाल करते हैं। फ्लोटिंग मटेरियल्स हटा दिए जाते हैं, लार्ज इनऑर्गेनिक इंप्योरिटीज हटा दी जाती हैं, तो यहाँ पर इनऑर्गेनिक इंप्योरिटीज हट गई, फ्लोटिंग मटेरियल्स यहाँ पर हट गए। It comprises of screens, grit chamber, skimming tank, oil and grease traps. Primary treatment के अंदर क्या होता है, ऑल ट्रीटमेंट यूनिट्स होंगी और इसके साथ साथ में प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक होगा। प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक को प्राइमरी क्लैरिफायर के नाम से भी हम जानते हैं और इसका पर्पस क्या है? ऑर्गेनिक वाले पार्टिकल्स को हटाना। इसका पर्पस क्या है? ऑर्गेनिक वाले पार्टिकल्स को हटाना। It does not remove the colloidal and dissolved organic content of waste water. Large debris को तो स्क्रीन से हटा देते हैं, इनऑर्गेनिक सॉलिड्स को ग्रिट चैम्बर में हटाते हैं, जो कंकर पत्थर को हटाया हमने। ऑर्गेनिक सॉलिड्स को सेडिमेंटेशन टैंक के अंदर रिमूव किया जाता है। So primary treatment of sewage consist of floating material को हटा रहे हैं, सैंड एंड ग्रिट को हटा रहे हैं, ऑर्गेनिक मैटर को हटा रहे हैं, all of the above. Primary sedimentation tank remove 60 to 70% of the organic matter. 60 to 70% of organic matter को प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक जो है वो रिमूव कर देता है। सेकेंडरी ट्रीटमेंट या फिर 2 डिग्री ट्रीटमेंट में क्या आया कि प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक से जो वेस्ट आया था, क्योंकि प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक में 60 से 70% पार्टिकल सेटल हो चुके थे, उनको तो स्लज डिस्पोजल के लिए भेज दिया। अब जो हल्के पार्टिकल बच गए उनको लेके आए हम एरेशन रिएक्टर के अंदर, खूब सारी एयर प्रोवाइड की उसको, बैक्टीरिया प्रोवाइड किया, फिर छोड़ दिया सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में स्लज को सेटल डाउन होने के लिए और फिर इस स्लज को डिस्पोजल के लिए भेज दिया। इसका कुछ पोर्शन फिर से यहाँ पर यूज कर सकते हैं ताकि इस एरेशन चैम्बर के अंदर और बैक्टीरिया आ जाए, प्रोसेस थोड़ी और तेज हो जाए। After primary treatment, its waste water is further treated for the removal of colloidal and soluble organic matter present in wastewater. This is known as secondary treatment system. It consists of biological conversion of organics into biomass or bacteria that can be subsequently removed by sedimentation in secondary sedimentation tank. Contact between microorganism and organic matter is optimized by suspending the biomass or by passing wastewater over a film of biomass attached to solid surfaces. The most common biomass system is activated sludge process. So a part of settled sludge in secondary clarifier, इसका कुछ पार्ट वापस से हम भेज देते हैं यहाँ पर प्रोसेस को तेज करने के लिए। Recirculating a portion of biomass maintains large amount of microorganism in contact with the wastewater and speeds up the conversion process. The most common attached biomass system is trickling filter. तो इनके बारे में एक एक करके हम पढ़ेंगे। सीवेज ट्रीटमेंट के अंदर हम क्या करते हैं, जो भी हमारे फिल्टर्स होते हैं या जो सिस्टम है अटैच ग्रोथ सिस्टम, उसके अंदर बहुत सारे पत्थर रख देते हैं। उन पत्थरों के ऊपर बैक्टीरिया प्रेजेंट रहेगी, उनके थ्रू Waste Water को पास करेंगे तो वो डीकम्पोज करते रहेंगे वो बैक्टीरिया, और डीकम्पोजिशन के बाद ऐसे लेयर्स जो हैं वो डीकम्पोज्ड मटेरियल की वहाँ से हटती रहेगी। अब जो यहाँ से पानी बाहर निकला उस पानी के अंदर खूब सारे बैक्टीरिया होंगे, बायोमास जिसको बोलते हैं, बैक्टीरिया प्लस वो वेस्ट जो है, तो बायोमास खूब सारा होगा, उसको हम रिच बायोमास को वापस से प्रीवियस प्रोसेसेस के अंदर ऐड कर देंगे, जिससे प्रोसेसेस ओवरऑल तेज हो जाएंगे। Secondary system produces excess biomass that is biodegradable by microorganism.
Secondary sludge are usually combined with primary sludge and further treated aerobically और anaerobically. When treated anaerobically, oxygen की एब्सेंस में अगर हम ट्रीट करते हैं तो methane, H two S, carbon dioxide जैसी गैसेस जो हैं वो फॉर्म होती हैं। The methane has significant heating value and may be used to meet power requirement. Power requirements को मीट करने के लिए मीथेन का इस्तेमाल हो कर सकते हैं। पुराने ज़माने में जब, अ, एलपीजी सिलेंडर्स इतने ज़्यादा कॉमन नहीं थे, कोई कोई ही यूज़ करता था या हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता था, उस टाइम पे विलेज एरिया के अंदर गोबर गैस के जो होते थे, अ, प्लांट्स जो हैं वो यूज़ करते थे लोकली, छोटे-छोटे, तो हाउस लेवल के ऊपर ही। तो उनके अंदर भी क्या होता है, मीथेन गैस जो है वो जनरेट होती थी, जिनको, जिनसे कि कंबशन पर्पसेस के लिए उसको यूज़ किया जा सकता था। टर्शरी ट्रीटमेंट सिस्टम के अंदर क्या होता है, और ज़्यादा अगर आपको ट्रीट करना है waste water को और फर्दर ट्रीट करना है, तो इतना ज़्यादा इंटेंस ट्रीटमेंट जो है वो हमें नहीं चाहिए होता है। टर्शरी ट्रीटमेंट जनरली इंडिया के अंदर हम नहीं करते हैं, कोई एक्सेप्शनल ही केसेस ना हो गए, कोई महामारी के केस में ही ना हो गया हो, कोई एपिडेमिक के केस में, अदरवाइज उसको नहीं करते हैं। The main gas liberated from anaerobic sludge digester जो होती है वो मीथेन फॉर्म होती है। Anaerobic treatment is best suited for, anaerobic treatment जो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनिक वेस्ट होते हैं उनके लिए एनएरोबिक ट्रीटमेंट किया जाता है। The appropriate percentage of water in sewage is, तो सीवेज में लगभग 99.9% पानी ही होता है, बाकी इंप्योरिटीज होती हैं। तो अप्रोप्रिएट की बात कर रहे हैं, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन मेजॉरिटी पोर्शन वाटर ही होता है, बाकी इंप्योरिटीज होती हैं। नेक्स्ट, पहला प्रोसेस स्क्रीनिंग। स्क्रीनिंग के अंदर अगर हम बात करें तो कोर स्क्रीन होती है, 45 से 60 डिग्री पे इनको रखा जाता है, फिर मीडियम, फिर छोटे साइज की स्क्रीन होती है, ग्रेटर देन 50 एम एम, 20 टू 50 और लेस देन 20 एम एम स्पेसिंग होती है। आप स्क्रीन बनाते किससे हैं, तो 10 एम एम डाया की थिक बार्स होती हैं, उनसे ऐसे उन बार्स को ऐसे रख करके स्क्रीन्स बना दी जाती हैं। अब ये जो स्क्रीन्स बना दी इसको इंक्लाइंड रखेंगे, इसको इंक्लाइंड रखते हैं लगभग 45 से 60 डिग्री के ऊपर, तो स्क्रीनिंग से फ्लोटिंग मटेरियल हटा दिया जाता है। फिर ग्रिट चैम्बर आता है, ग्रिट चैम्बर के अंदर इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज वो हटाते हैं हम, क्योंकि अगर कंकर पत्थर पंप्स के अंदर चले गए, पाइपलाइंस में अगर आगे, आगे फर्दर जाएँगे तो वो प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं, उनके अंदर इश्यूज आ जाएँगे, ब्लॉक हो सकते हैं, डैमेज हो सकता है पंप्स को। सो रिमूवल ऑफ ग्रिट जो है वो ग्रिट चैम्बर के अंदर किया जाता है। They are provided in the form of channel of long length, channels बना देंगे, स्मॉलर क्रॉस सेक्शन एरिया के चैनल्स होंगे लेकिन लेंथ ज़्यादा होगी, तो जब उनके थ्रू वाटर फ्लो करके जा रहा होगा तो वहीं पर वो ग्रिड जो है सेटल हो जाएगी। They do not allow settlement of organic matter, organic matter हल्के होते हैं वो वहाँ से हट जाएँगे। अगर कभी कभार कोई सेटल हो भी गया तो वेलोसिटी इतनी होती है कि बाद में वो वॉश आउट हो जाएगा, ऑर्गेनिक मैटर वहाँ से हटता चला जाएगा।
तो ग्रिट चैम्बर के अंदर वेलोसिटी को कंट्रोल करने वाले डिवाइसेस भी वहां पर रहते हैं। ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या पूछेगा, ग्रिट चैम्बर रिमूव क्या करता है, सैंड या ग्रिट को रिमूव करता है, इनऑर्गेनिक इंप्योरिटीज को रिमूव करता है, ये तो बेसिक आपको पता ही होना चाहिए। Grit chamber removes particle size greater than point two M M, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, स्टेट एग्जाम्स में पूछा हुआ है। पॉइंट टू एम एम से बड़े साइज के पार्टिकल्स को ग्रिट चैम्बर रिमूव करता है। स्पेसिफिक ग्रेविटी 2.65 जो सॉइल के पार्टिकल्स की लेते हैं वही ले रहे हैं यहाँ पर इनऑर्गेनिक वाले। Surface overflow rate 2160 metre cube per metre square per day, इतना सरफेस ओवरफ्लो रेट या सेटलिंग की वेलोसिटी कंसीडर की जाती है। स्टोक्स लॉ को अप्लाई नहीं करते हैं ग्रिट चैम्बर में क्योंकि पार्टिकल साइज 0.2 एम एम से बड़ा होता है। यही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे पूछा था। Horizontal flow velocity 0.15 to 0.3 metre per second consider करते हैं। कितने समय तक वहां पर पानी अलाउ होगा, एक सर्टेन वाटर अगर आता है तो 40 से 60 सेकंड तक डिटेंशन टाइम कंसीडर करते हैं। इनकी डेप्थ 1 से 1.5 मीटर तक कंसीडर की जाती है। फ्री बोर्ड ऊपर खाली रखेंगे 0.3 metre. Length of the channel is generally increased by 20% जब टर्बुलेंस को अगर हम अकाउंट कर रहे हैं कि इनलेट पर पानी आया वहाँ टर्बुलेंस है, पार्टिकल नहीं सेटल हो रहे होंगे, आउटलेट पर पानी जा रहा है तो वहाँ टर्बुलेंस है, पार्टिकल सेटल नहीं हो रहे होंगे। तो इनलेट के ऊपर और आउटलेट के ऊपर, मतलब यहाँ पर पानी जब बाहर निकल रहा होगा तो टर्बुलेंस होगा, यहाँ पानी एंटर कर रहा होगा तो टर्बुलेंस होगा, पार्टिकल सेटल नहीं हो पा रहे हैं तो इस पोर्शन में ही सेटल हो रहे हैं, इसीलिए जो लेंथ हम कंसीडर करते हैं उसको 20% बढ़ा करके मान लेते हैं। फिर डिजाइन ऑफ ग्रिड चैम्बर के अंदर रेनॉल्ड्स नंबर की calculation rho V upon mu into X, यहाँ पर एक्स आपका characteristic dimension of chamber chamber, तो इनके बारे में नहीं पढ़ना है। जेई पॉइंट ऑफ व्यू से ये पर्टिकुलर सिस्टम जो है ये आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस पता होना चाहिए ग्रिड चैम्बर क्या है और ग्रिड चैम्बर की जो मेन मेन बातें जो आपको बताई, कहाँ से सवाल पूछे जाते हैं। ग्रिड चैम्बर का डिज़ाइन जो है ये मेंस के अंदर करेंगे हम कि कैसे ग्रिड चैम्बर को डिज़ाइन करना है। आसान है, जैसे टैंक को डिज़ाइन करते हैं वैसे ही ग्रिड चैम्बर को डिज़ाइन करते हैं, बस उसके अंदर यहाँ पर हमारी बात जो आ जाती है वो इसके जो पैरामीटर्स हैं लेंथ के, फ्री बोर्ड के, डिस्चार्ज के, वो यूज़ करने होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट डेट्रीटस टैंक क्या होता है? ग्रिड चैम्बर की तरह ही होता है, डिफरेंस ये होता है कि डेट्रीटस टैंक जो होता है उसके अंदर और ज़्यादा फाइनर पार्टिकल्स भी रिमूव कर सकते हैं as compare to grit chamber. Grease और ऑयल जो सीवेज के अंदर अगर प्रेजेंट है तो उसको रिमूव किया जाता है स्किमिंग टैंक्स की मदद से। स्किमिंग टैंक्स जो हैं वो ग्रीस, ऑयल, सोप एटसेट्रा इन सबको रिमूव करेगा। अगर स्किमिंग टैंक यूज नहीं कर रहे हैं तो grease traps, grease and oil traps का इस्तेमाल कर सकते हैं।
So if oil, grease and soaps, इनको अगर हम रिमूव नहीं करेंगे तो ये सरफेस के ऊपर एक स्कम या एक लेयर बना देता है जो आगे चल के फर्दर हमारा जो प्रोसेसेस होंगे बायोलॉजिकल प्रोसेसेस उनके अंदर प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा, या फिर एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस जो है उसके अंदर जाएगा और ऑक्सीजन उसके अंदर नहीं आने देगा, टॉप की लेयर्स जो है उनको ब्लॉक कर देता है। अगर आपने कहीं पर ऐसे एरिया में कभी ऑब्जर्व किया हुआ हो कि जहाँ पर घर के बाहर खूब सारा ऐसे ही सोप वाला पानी चला जाता है, तो फिर धीरे धीरे वहाँ एनारोबिक कंडीशंस डेवलप हो जाती हैं उस इकट्ठे हुए पानी में, क्योंकि वो सोप वाला या ग्रीस वाला जो पानी होता है वो टॉप की लेयर को ब्लॉक कर देता है, ऑक्सीजन ऊपर से उस पानी के अंदर पहुंच नहीं पाती है, उसमें एनारोबिक कंडीशंस डेवलप होती हैं और बहुत ही स्मेली जो है वहाँ पर एरिया हो जाता है वो। सो ऑक्सीजन नहीं आ पाएगी तो बायोलॉजिकल ग्रोथ नहीं हो पाएगी, वहाँ बैक्टीरिया उसको डीकम्पोज नहीं कर पाएगा। इन टैंक्स के अंदर कंप्रेस्ड एयर जो है वो ब्लो की जाती है नीचे से, जिसके कारण वो जो ग्रीस होता है उनका कोएगुलेशन होता है और वो सेपरेट किया जा सकता है, ऊपर से उसको स्किम ऑफ कर देते हैं, हटा देते हैं। स्किमिंग टैंक्स इंडिया के अंदर सूटेबल नहीं है क्योंकि इंडिया के अंदर एवरेज टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा है, वो ग्रीस और ऑयल की स्किमिंग हो ही नहीं पाती है, वो अलग हो ही नहीं पाता, क्योंकि टेम्परेचर यहाँ पर उस ग्रीस को वो एक साथ कोएगुलेट नहीं होने देता। कम टेम्परेचर के ऊपर आपको पता है कि वो ऑयल एकदम से, या एक ऐसे कह लीजिए कि जमा हुआ सा फील करेगा, फ्रीज हुआ सा लगेगा, लेकिन इंडिया के अंदर टेम्परेचर ही ज़्यादा है तो वो ऐसे सेपरेट नहीं हो पाते हैं, इसीलिए हम ग्रीस ट्रैप्स का इस्तेमाल करते हैं। इन प्राइमरी सेडिमेंटेशन, फिर उसके बाद सेडिमेंटेशन टैंक आ जाते हैं। सेडिमेंटेशन टैंक्स के अंदर अगर हम बात करें तो प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक के अंदर लगभग 60% ऑर्गेनिक पार्टिकल्स हट जाते हैं, बाकी जो हटते हैं वो फर्दर आगे की प्रोसेसेस में देखते हैं। अब जो सेटलिंग हुई, पार्टिकल सेटल हुए, वो किस किस कारण से होते हैं, कैसे कैसे होते हैं, इनकी बात करते हैं। चार प्रकार की सेटलिंग होती है, जिसमें से पहली कहते हैं हम डिस्क्रीट सेटलिंग। डिस्क्रीट सेटलिंग जैसे कि ग्रिड चैम्बर के अंदर हर पार्टिकल इंडिविजुअली सेटल हो रहा है, एक पार्टिकल की सेटलिंग दूसरे पार्टिकल की सेटलिंग के साथ कोई छेड़खानी नहीं कर रही है। सो ग्रिड चैम्बर के अंदर वेस्ट पार्टिकल, जो वाटर के, जो वेस्ट होता है वाटर के अंदर, उसके जो पार्टिकल्स हैं वो डिस्क्रीट एक्ट करते हैं, एक दूसरे से कोई इन्फ्लुएंस नहीं है उनकी सेटिंग के अंदर। So settling velocity of discrete particle is determined using Stokes law और ट्रांजिशन लॉ, लेकिन स्टोक्स लॉ जो है वो ग्रिड चैम्बर के अंदर इस्तेमाल नहीं होता। ये बस एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर हम पढ़ते हैं जैसे स्टोक्स लॉ, तो स्टोक्स लॉ में भी हम बोलते हैं पहला अजम्पशन कि पार्टिकल्स की सेटलिंग डिस्क्रीट हो रही है, डिस्क्रीट सेटलिंग हो रही है, तो ये पढ़ते हैं। ऑर्गेनिक सॉलिड जो होते हैं वो बहुत ही कम ऐसा होता है कि वो डिस्क्रीट सेटलिंग होती है उनकी, कहीं ना कहीं इंटरफेरेंस आ जाता है।
फ्लॉक्यूलेंट सेटलिंग के अंदर क्या होता है, अब ये पूरी कहानी अंग्रेजी वाली ना पढ़ें, सिंपल तरीके से भी समझने की कोशिश करें। तो अलग अलग पार्टिकल्स आकर के एक साथ जुड़ गए हैं, ग्रुप बन गया है उनका, फ्लॉक बन गया है, अब वो फ्लॉक जो है वो सेटल हो रहा है यहाँ पर, तो ये फ्लॉक्यूलेंट सेटलिंग कहलाता है। That is it. So example of flocculent settling की अगर हम बात करें तो raw water sewage, organic suspended solids जो प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक के अंदर आते हैं वो फ्लॉक्स बनाकर सेटल हो रहे हैं। सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक्स के अंदर भी बायोफ्लॉक्स बनते हैं, तो ये सब किसके एग्जाम्पल हो गए, फ्लॉक्यूलेंट सेटलिंग के हो गए। ये फ्लॉक्स बनते कहाँ हैं, ऊपर वाले सेक्शंस में बनते हैं, क्योंकि जैसे जैसे नीचे जाके पार्टिकल सेटल होते चले जाते हैं तो उसके अंदर फर्दर कंप्रेशन सेटलिंग और वो सब आने लग जाता है। तो ये फ्लॉक्स ऊपर के रीजन्स में बनेंगे उस टैंक के अंदर टॉप मोस्ट पोर्शंस में, फिर उसके बाद धीरे धीरे नीचे सेटल होते हैं। फिर आते हैं हिंडर्ड या फिर जोन सेटलिंग। अब ये पूरी अंग्रेजी वाली कहानी आपको क्या बोलती है कि हिंडर्ड या जोन सेटलिंग के अंदर क्या होता है, एक पार्टिकल का वेलोसिटी प्रोफाइल दूसरे के वेलोसिटी प्रोफाइल से इंटरेक्ट करने लग जाता है या फिर एक दूसरे को हिंडर करने लग जाता है, फिर उसके बाद जाकर के वो जो सेटल हो रहे हैं उसे हिंडर्ड या फिर जोन सेटलिंग हम बोल देते हैं। सो, ऐसी सेटलिंग जो है वो कंसंट्रेटेड सस्पेंशन जहां आ जाते हैं। सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक के बाद एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस जो हो रहा है उसके अंदर आपको ये देखने को मिलते हैं हिंडर्ड या फिर जोन सेटलिंग। फिर आते हैं कंप्रेशन सेटलिंग के ऊपर। कंप्रेशन सेटलिंग का मतलब है कि जो नीचे पार्टिकल सेटल हो चुके हैं, अब इस नीचे वाले पार्टिकल पर ये इसके ऊपर जो भी मास सेटल हुआ ये फर्दर फोर्स लगा रहा है तो उसकी और फर्दर सेटलिंग कर क्रिएट करवा देता है, तो ये क्या कहलाता है, कंप्रेशन सेटलिंग कहलाता है। ये अलग अलग टाइप की सेटलिंग होती है। प्राइमरी ट्रीटमेंट सिस्टम के अंदर प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक, उसका overflow rate, overflow rate peak case में कितना होगा, डेप्थ कितनी होगी, डिटेंशन टाइम कितना होगा, वन डिग्री सेटलिंग हो रही है, one degree settling followed by secondary treatment या फिर एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस करवा रहे हैं, तो इसके अकॉर्डिंग ये डेटा दिया हुआ है। इतना डेटा याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से टू द पॉइंट सी चीज़ें आएंगी जो आपको याद होनी चाहिए। सरफेस एरिया एवरेज फ्लो का डिस्चार्ज अपॉन ओवरफ्लो रेट, ये वाले फॉर्मूले हमने सेडिमेंटेशन टैंक में भी पढ़े थे। We not की value Q upon B L, तो वह यहाँ पर B L surface area for average flow is equal to average discharge upon average overflow rate. Peak flow के लिए यहाँ पर पीक वाली वैल्यूज आ जाएंगे यहाँ पर। तो overflow rate can be found out from percentage of removal efficiency from the above table. ये जो टेबल ये वाली थी, इससे अगर हम देखें the surface area is calculated for both average and peak flow and large values adopted. तो इतना ज़्यादा उस पर आपको दिल पे लेने की ज़रूरत नहीं है इन सब टेबल्स को।
फिर उसके बाद बात करते हैं दोस्तों कि अगर आप सेडिमेंटेशन करवा रहे हैं, जैसे रॉ वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग में हमने बोला था एलम यूज़ कर लीजिए, कॉपरास यूज़ कर लीजिए कोएगुलेंट्स की तरह, यहाँ पर कोएगुलेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि कोएगुलेशन का अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो पहली चीज़ तो वो महंगा ही पड़ेगा, कॉस्टली हो जाएगा प्रोसेस। दूसरी चीज़ वो wastewater ही था तो उसके लिए इतना ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। फिर भी अगर हम करते हैं कोएगुलेशन तो कोएगुलेशन की वजह से जो स्लज होता है, जो वेस्ट होता है, वो इतना ज़्यादा फॉर्म हो जाता है कि उसे हैंडल करना फिर मुश्किल हो जाएगा यहाँ पर। साथ ही साथ में जो केमिकल आप ऐड करते हैं वो केमिकल पानी के अंदर मौजूद जो बैक्टीरिया होता है उसको किल कर देता है, तो इस वजह से कोएगुलेशन जो होती है वो प्रेफर नहीं की जाती है wastewater के ट्रीटमेंट में। रीजंस, बैक्टीरिया किल हो जाते हैं, कॉस्टली पड़ता है और large amount of sludge form होता है जिसे हैंडल करना भी मुश्किल हो जाता है। It may however be provided in hilly areas because space requirement for coagulation and sedimentation is lesser, तो वहाँ कर सकते हैं। कोएगुलेशन के कारण फॉस्फेट भी रिमूव हो जाता है from sewage which help in controlling eutrophication of lakes. Lakes का यूट्रोफिकेशन क्या होता है कि लेक्स जो होती हैं, झील जो होती हैं, उनके अंदर एल्गी ग्रोथ अगर बहुत ज़्यादा हो जाए, इतनी ज़्यादा एल्गल ग्रोथ हो जाए कि सनलाइट उस पानी के अंदर नहीं जा पा रही, सनलाइट पानी के अंदर अगर नहीं जा पा रही तो अंदर एक्वेटिक प्लांट्स या एनिमल सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, एक्वेटिक प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाएंगे तो उसके अंदर डिसॉल्व ऑक्सीजन कम होती चली जाएगी, डिसॉल्व ऑक्सीजन कम हो जाएगी तो अंदर एनएरोबिक कंडीशंस डेवलप हो जाएंगी और धीरे धीरे वो लेक दलदली हो जाएगी, मार्शी हो जाएगी वहाँ पर। सेकेंडरी ट्रीटमेंट जो है उसको एरोबिकली जनरली हम ट्रीट करते हैं, इसके कारण जो प्रोडक्ट बनता है वो स्टेबल होता है, ट्रीट हुआ हुआ प्रोडक्ट होता है, वेस्ट जो होता है वो ट्रीट हो जाता है लगभग तब। फाउल गैसेस जो हैं वो इवॉल्व नहीं होती हैं इसके अंदर और रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो लगभग तीन गुना हो जाता है एनारोबिक प्रोसेस के, एनारोबिक के कंपैरिजन में तीन गुना हो जाता है। ऑक्सीजन की प्रोसेस, अ, प्रेजेंस में कौन-कौन से काम होते हैं? Trickling filter, activated sludge process, oxidation ponds, ये वो सारी यूनिट्स हैं जिनमें ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ट्रीटमेंट हो रहे हैं। अगर सेप्टिक टैंक की बात करें, इमहॉफ टैंक की या यूएसबी रिएक्टर्स की, इनमें ऑक्सीजन की एब्सेंस में होता है। तो आपको ये नाम याद होने चाहिए। ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे पूछेगा which out of the following is not an aerobic process या which out of the following unit does not include aerobic process. चार ऑप्शन में देगा, trickling filter, oxidation pond, activated sludge process, septic tank. तो आपको चूज करना है कि सेप्टिक टैंक के अंदर एरोबिक प्रोसेसेस नहीं हो रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं अटैच्ड, अटैच्ड ग्रोथ सिस्टम या सस्पेंडेड ग्रोथ सिस्टम। तो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके कि अटैच्ड ग्रोथ सिस्टम के अंदर एक फिल्टर मीड आपके पास है, लेयर है, उसके ऊपर पानी को थ्रो कर रहे हैं ताकि वो कांटेक्ट में आए। सस्पेंडेड ग्रोथ सिस्टम में पूरे टैंक के अंदर ही बैक्टीरिया को डाल दिया कि सस्पेंशन में वो प्रेजेंट है। अब अगर हम बात करते हैं स्टैंडर्ड रेट ट्रिकलिंग फिल्टर, तो ये किसका एग्जाम्पल है? ये आपका ऐसा एग्जाम्पल है जिसके अंदर अटैच्ड ग्रोथ सिस्टम है। यहाँ पर स्टोन्स जो है उनकी लेयर्स प्रेजेंट है जिनके ऊपर बैक्टीरिया है, पानी को इसके अंदर डाला जाता है, वो उनके ऊपर से पास होगा, बैक्टीरिया के कांटेक्ट में आएगा और यहाँ पर एयर भी बीच में हम प्रोवाइड कर देते हैं एयर वेंट्स के थ्रू, जिससे कि ऑक्सीजन मिल रही है, बैक्टीरिया है, वेस्ट है, डिकम्पोजिशन का प्रोसेस यहाँ पर होता रहेगा। तो बस नाम याद रखना है आपको, जेई पॉइंट ऑफ व्यू से ये पता रहना चाहिए कि इनमें से कौन से एरोबिक प्रोसेसेस थे, कौन से एनएरोबिक प्रोसेसेस थे। तो एरोबिक प्रोसेस के अंदर स्टैंडर्ड रेट ट्रिकलिंग फिल्टर आया हमारा। It is most common biological process for small and medium works in temperate climates. Filters are constructed as beds of stone or gravel onto the surface of which settled sewage is sprinkled. कि सीवेज को इसके ऊपर स्प्रिंकल किया जाता है और यहाँ पर अटैच्ड ग्रोथ सिस्टम है कि वेस्ट, ये जो स्टोन्स हैं इनके ऊपर बैक्टीरिया प्रेजेंट है और आप स्प्रिंकल करेंगे सीवेज को तो वो उसके कॉन्टेक्ट में आ रहा है। Air for oxidation process enters the bed through vents at base. Base के ऊपर वेंट्स लगी होंगी जिनसे एयर आ रही है इसके अंदर। The filter usually consist of a two metre circular, two metre deep circular bed of randomly packed angular stone about 50 mm dia, supported on a tile floor which allows the treated liquid to escape freely and ventilate air to enter the bed. कि नीचे थोड़ा सा गैप भी होगा, नीचे टाइल वाला फ्लोर होगा, जो भी पानी ऊपर से डाल रहे हैं इसके थ्रू आके ट्रीट होके नीचे चला जा रहा है। Circular beds permit the use of reaction jet and distributors in which the discharge under a head of 0.5 to 0.8 meter is sufficient. This provides an effective and inexpensive way of distributing the feed over a large area. Sewage trickles through the interstices या गैप्स के थ्रू सीवेज चलता जाएगा, बैक्टीरिया के कांटेक्ट में आएगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो उन सरफेसेस के ऊपर अटैच्ड होंगे और धीरे धीरे वेस्ट को डिकम्पोज करके वहाँ पर फिल्म्स या लेयर्स बना लेंगे जो बाद में सेपरेट आउट हो जाएंगी। The attached biomass is known as biological film और द स्लाइम लेयर इसको बोलते हैं। याद रखने वाली बात यही थी कि स्टोन्स के ऊपर बैक्टीरिया प्रेजेंट, वेस्ट को ऊपर से डाला, नीचे से एयर इसके ऊपर थ्रो की, तो आपका ओवरऑल ये प्रोसेस हो रहा है वेस्ट को डीकम्पोजिशन का। लेयर्स जो फॉर्म हो रही हैं, फिल्म्स जो फॉर्म हो रही हैं, उन्हें स्लाइम लेयर के नाम से हम जानते हैं। स्टैंडर्ड रेट ट्रिकलिंग फिल्टर के अंदर नेक्स्ट बात है कि फैकल्टेटिव बैक्टीरिया प्रेजेंट रहते हैं और ऑक्सीजन के प्रेजेंस में भी, ऑक्सीजन की एब्सेंस में भी काम करते हैं। In standard rate trickling filter screening and primary sedimentation जो है वो पहले हो जानी चाहिए before sewage is applied through the trickling filter, ये पहले आप कर देते हैं। हाई रेट ट्रिकलिंग फिल्टर के अंदर क्या होता है, कि आप रिसर्कुलेशन कर देते हैं, जो वेस्ट था या एफ्लुएंट था उसको रिसर्कुलेट कर देंगे, जिससे बैक्टीरिया या बायोमास की क्वांटिटी और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। तो नॉर्मल वाला जो ट्रिकलिंग था या आपका लो रेट ट्रिकलिंग फिल्टर या स्टैंडर्ड वाला जो फिल्टर था, उसमें प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक से वेस्ट आया, ट्रिकलिंग फिल्टर में डाला, उसको सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में भेज दिया। लेकिन अगर आप ट्रिकलिंग फिल्टर से जस्ट पहले एफ्लुएंट को वापस से इसमें ऐड कर देते हैं या स्लज को ऐड कर देते हैं, तो उस केस में ये बन जाता है high rate trickling filter. Clear? अब इसकी फिर से ये डेटा वाली बात आ जाती है, तो इतना डेटा याद रखने की आपको ज़रूरत नहीं है। एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस की अगर हम बात करें तो ये सस्पेंडेड सिस्टम है। सस्पेंडेड सिस्टम का मतलब कि टैंक के अंदर या एरेशन टैंक के अंदर ही हमने पूरा सस्पेंशन में बनाया हुआ है बैक्टीरिया को। ऐसा नहीं है फिल्टर्स की तरह कि फिल्टर मीडिया पर बैक्टीरिया था, पानी को उस पर थ्रो कर रहे हैं। हमने क्या किया, टैंक के अंदर ही यहाँ बैक्टीरिया सस्पेंशन में प्रेजेंट है जो उस ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज कर रहा है। अब यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें आ जाती हैं, या गेट या इंजीनियरिंग सर्विसेज में ही आपसे पूछता है ये लोडिंग रेट क्या है, या फिर इनसे रिलेटेड जो न्यूमेरिकल वाली बातें आती हैं। एक आध जगह कहीं ना कहीं कोई जेई में क्वेश्चन आ गया तो आ गया, अदरवाइज ये रेयरली पूछे जाते हैं। देखिए लोडिंग रेट की अगर हम बात करें तो organic matter loading rate applied to the reactor is quantified as BOD. BOD के रेट्स में हम बताते हैं कि कितना ऑर्गेनिक मैटर उसके ऊपर अप्लाई किया जा रहा है, उसे बोलते हैं volumetric loading day, volumetric loading rate. KG of BOD applied per day per unit mass of microorganism present in the reactor is called as organic loading rate. कितना BOD उस ऑर्गेनिक वेस्ट के अंदर आ रहा है उसे हम बोल देते हैं loading rate. Solid retention time SRT, या जिसे मीन सेल रेजिडेंस टाइम के नाम से भी हम जानते हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो ऑर्गेनिक मैटर कितने समय तक उस मीडियम के अंदर प्रेजेंट रहा। एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस के अंदर हम कहते हैं in terms of organic matter removal depends on the duration for which the microbial mass retained in the system. कितने समय तक वो माइक्रोबियल मास रुका उसके अंदर। Retention of the sludge depends on the settling rate of the sludge in secondary sedimentation tank. If the sludge settles well in secondary sedimentation tank, proper recirculation of sludge in aeration tank is possible. This will help in maintaining the desired solid retention time. It will not settle in secondary sedimentation tank and recirculation of sludge will be difficult, and this may reduce the solid retention time in the system. कहने का मतलब है कि ये जो पूरा प्रोसेस में घूम घूम के ये वेस्ट आ रहा था, तो जितना ये सेटल जल्दी कर जाएगा, फिर उसके बाद उतना ही ज़्यादा ये इस पूरे ओवरऑल सिस्टम में मेंटेन रह पाएगा। सॉलिड रिटेंशन टाइम या बायोलॉजिकल जो आपका बायोमास है जिसमें बैक्टीरिया है वो जितने टाइम रुकेगा, जितना ज़्यादा उसका रिटेंशन टाइम होगा उतना ही अच्छा काम वो कर पाएगा। ये सॉलिड रिटेंशन टाइम का यहाँ पर पर्पज़ है। स्लज वॉल्यूम इंडेक्स क्या है? स्लज वॉल्यूम इंडेक्स है कि volume of sludge in ml for 1 gram of dry weight of suspended solids, कितना वॉल्यूम स्लज का होगा 1 gram dry weight of suspended solids के लिए, measured after 30 minutes of settling. 30 minute तक wastewater को सेटल होने दिया स्लज को। स्लज के अंदर कितने पार्टिकल सेटल हो रहे हैं, अगर 1 ग्राम पार्टिकल सेटल होते हैं 30 मिनट में तो कितने वॉल्यूम के अंदर वो प्रेजेंट थे, ये स्लज वॉल्यूम इंडेक्स है। Sludge volume index is volume of sludge in ml। कितना वॉल्यूम ले हम स्लज का एमएल के अंदर ताकि उससे 1 ग्राम पार्टिकल्स सेटल हो जाएं सस्पेंडेड सॉलिड के 30 मिनट के अंदर। The quantity of the return sludge is determined on volumetric basis. The sludge volume index varies from 50 to 150 liters milliliter per gram of suspended solids. जितनी कम स्लज वॉल्यूम इंडेक्स होगा उसका मतलब उतना ही बेटर सेटलिंग हुआ। जितना कम होगा मतलब, जितना कम होने का मतलब कि अगर 1 ग्राम अपॉन लेट से आपके पास जो भी वॉल्यूम आया कि कितने वॉल्यूम से 1 ग्राम स्लज सेटल हुई, जितनी ये वैल्यू कम होगी मतलब कम वॉल्यूम में भी अगर 1 ग्राम मिल रहा है इसका मतलब सेटलिंग अच्छी हुई है। ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ स्लज में से भी अगर 1 ग्राम ही मिल रहा है तो सेटलिंग अच्छे से हुई नहीं। तो जितना कम लोअर वैल्यू होगा आपका एसवीआई का उतनी ही सेटलिंग बेहतर होगी। क्वांटिटी ऑफ रिटर्न स्लज की अगर हम बात करें तो कितना आपका स्लज जो है वो रिटर्न पोर्शन के अंदर आया है, मतलब इन टर्म्स ऑफ बैक्टीरिया की बात कर रहे हैं। अब इनको रिप्रेजेंट करते हैं हम एम एल एस एस या फिर M, M L V S S, mixed liquor suspended solids जिसके अंदर लिविंग और डेड बैक्टीरिया दोनों होते हैं, mixed liquor volatile suspended solids जिसके अंदर लिविंग बैक्टीरिया ही कंसीडर करते हैं। तो लिविंग बैक्टीरिया ये टोटल वाला जो मिक्स्ड लिकर सस्पेंडेड सॉलिड्स होते हैं इनका लगभग 80% कंसीडर करते हैं। तो usually solid concentration of about 1500 to 3000 milligram per litre जो कि होता है मेंटेन किया जाता है यहाँ पर एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस में 3000 से 6000 जो होता है वो कंप्लीटली मिक्स्ड के केस में करते हैं हम। Accordingly, the quantity of return sludge is determined to maintain this concentration. Sludge return ratio 20 to 50% रहता है और मास ऑफ बीओडी अप्लाई कितना किया अपॉन मास ऑफ बायोमास, इसे एफ बाई एम रेशियो से बोलते हैं। ये 0.2 से 0.4 के बीच में लगभग रहती है कन्वेंशनल एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस के लिए, और कंप्लीटली मिक्स्ड वाले के लिए 0.2 से 0.6। मिक्सिंग कंडीशन की अगर हम बात करें तो मिक्सिंग कंडीशन के अंदर अलग-अलग तरीके से एयर प्रोवाइड की जा सकती है। एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस में एयर कैसे कैसे प्रोवाइड करें, या तो आप कंप्लीटली हर जगह same amount of air provide कर दीजिए, या फिर शुरुआत में ज़्यादा एयर की ज़रूरत थी वहाँ ज़्यादा एयर प्रोवाइड करें, जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं तो एयर की कम ज़रूरत है तो वैसे प्रोवाइड कर दीजिए। तो ये डिपेंड कर रहा है कि मिक्सिंग कंडीशन या एरेशन कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं। प्लग फ्लो टाइप है या कम्प्लीटली मिक्स टाइप है। प्लग फ्लो टैंक के अंदर जो आपने बीओडी अप्लाई किया अपॉन जो बायोमास आपके पास अवेलेबल था, F by M ratio, oxygen demand जो होती है वो हाईएस्ट इनलेट के ऊपर होती है। जब पानी waste water जस्ट आया ही है तो उस वक्त सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है, बाद में कम है तो उसी अकॉर्डिंग हम एयर को प्रोवाइड कर देते हैं। कंप्लीटली मिक्स सिस्टम के अंदर आपकी डिमांड जो है वो टैंक के थ्रू यूनिफॉर्म रहती है, तो यूनिफॉर्म रेट से वहाँ पर हम एयर प्रोवाइड करते रहते हैं। स्लज बल्किंग का मतलब है कि ऐसी स्लज जो सेटल नहीं हो रही है उसे कह देते हैं कि वो स्लज बल्किंग हो रही है, उसकी स्लज बल्किंग हो रही है। तो या तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं वहाँ पर, या फिर वहाँ पर जो growth of filamentous micro organism हो रहा है जिसके कारण सेटलमेंट या कॉम्पैक्शन उनका नहीं हो रहा है। फ्लो स्कीम कैसी है कि आपने सीवेज को कैसे ऐड किया, सारा सीवेज एक साथ ऐड करके ही ट्रीट करवा दिया या अलग-अलग जगह पर सीवेज आप डाल रहे हैं जिससे कि आप उसको ट्रीट करवा रहे हैं एरेशन टैंक के अंदर, तो फ्लो स्कीम के ऊपर भी ये डिपेंड करेगा। अब एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस के अंदर पहला कन्वेंशनल सिस्टम आता है। तो कन्वेंशनल सिस्टम के अंदर aeration tank is plug flow type, both the influent waste water and recycled sludge जो है वो है टैंक के अंदर एंटर होंगे, चार से आठ घंटे तक उनका ट्रीटमेंट चलेगा। रेट ऑफ एरेशन कांस्टेंट रहेगा throughout the length of tank during the aeration period and the adsorption, flocculation, oxidation, ये सारे प्रोसेसेस जो हैं वहाँ पर होते रहते हैं। सिंपल सी भाषा में ये देखिए, सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक से वेस्ट पहले जब था तो इसे भेजा गया यहाँ पर, यहाँ एरेशन हो रहा था, एरेशन के थ्रू ये आया और फिर आकर सेडिमेंट्री सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक में ये सेटल डाउन हो गया यहाँ पर। तो प्लग फ्लो टाइप के अंदर हम क्या करते हैं, जहाँ पर एयर की ज़्यादा ज़रूरत थी शुरुआत में तो वहाँ ज़्यादा एयर प्रोवाइड करो, जैसे जैसे आगे बढ़ते चले जाएंगे उसमें कम प्रोवाइड करते हैं। कंप्लीटली मिक्स टाइप के अंदर through out same air provide करते हैं। Step aeration, if the sewage is added at one more than one point, यहाँ सीवेज ऐड कर दिया, थोड़ा सा आगे आके ऐड कर दिया, ऐसे सीवेज अगर हम ऐड कर रहे हैं मोर देन वन पॉइंट के ऊपर तो इसे स्टेप एरेशन बोलते हैं। If sewage is added at more than one point along the aeration channel तो इसे स्टेप एरेशन बोलेंगे। तो इससे क्या होगा, load on return sludge reduce हो जाता है, एरेशन जो है वो पूरे टैंक में यूनिफॉर्म हो जाएगा। कंप्लीटली मिक्स टाइप के अंदर तो पूरे में मिक्स किया, पूरे में एयर प्रोवाइड कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये कंप्लीटली मिक्स टाइप का आपका एक्टिवेटेड स्लज प्रोसेस हो गया।
इसका बहुत ही छोटा सा प्यारा सा फॉर्मूला है हाइड्रोलिक रिटेंशन टाइम। यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं गेट ईएससी के अंदर, एक आध बार जेई के अंदर भी आया हुआ है। Hydraulic retention time T equals to V upon Q naught होता है। वी यहाँ पर आपके पास वॉल्यूम ऑफ एरेशन बेसिन कितना है, इन्फ्लुएंट रेट क्या है, डिस्चार्ज जो है उसका, वो आपसे यहाँ पर क्यू के अंदर आपको पुट करना होता है। Usually it is five to eight hours while treating sewage. फिर उसके बाद आते हैं मीन सेल रेजिडेंस टाइम के ऊपर या स्लज एज के ऊपर। तो टोटल बायोमास एरेशन बेसिन में है कितना, divided by biomass wasted per unit. तो V X upon Q W into X R plus Q naught minus Q W into X C. बहुत ही छोटे छोटी वैल्यूज़ हैं, बहुत ही छोटे छोटे प्यारे प्यारे फॉर्मूले हैं, ये आपको याद रखने हैं अगर रख पाएँ तो, नहीं रख पाएँ तो फिर इस टॉपिक को जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से स्किप आप कर सकते हैं। F by M ratio BOD of waste water upon कितना बायोमास उसके अंदर प्रेजेंट है, इसको डिनोट करते हैं हम S naught Q naught upon V X इनसे। तो ये वाले जो फॉर्मूले हैं जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा आप स्किप कर सकते हैं, फिर भी अगर आपको पढ़ना हो, करना ही हो आपको, तो आपको ये पीडीएफ के अंदर पूरा मिल जाएगा अलॉन्ग विद कंप्लीट क्वेश्चंस। थोड़ा सा बचा है अभी, बस थोड़ा सा बचा है टॉपिक, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा बचा हो गया बस। और कितनी टाइम, पंद्रह मिनट बस, फिफ्टीन मिनट्स। चलो ठीक है, आगे बढ़े।
चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक की बात कर रहे हैं। सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक के ऑब्जेक्टिव क्या है? बहुत आसान है, जो टफ वाला पोर्शन था वो होना था वो हो गया, ये तो बिल्कुल ईजी है। सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक के अंदर हमें क्या करना है कि जो प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक के अंदर 60 से 70% ऑर्गेनिक वेस्ट सेटल हो चुका था और बाद में जो सेटल नहीं हुआ था उसको ट्रीट करवा के अब यहाँ पर लाके सेटल करवा रहे हैं हम। So produced a sufficiently clear effluent. It must concentrate the biological solids to minimize the quantity of sludge that must be handled. Sludge को मिनिमाइज करने की हम कोशिश करेंगे यहाँ पर। अगर सेकेंडरी सेडिमेंटेशन टैंक की बात करें तो हिंडर्ड या जोन सेटलिंग इसके अंदर होती है। एक पार्टिकल की सेटलिंग को दूसरे पार्टिकल का सेटलिंग जो है उनके वेलोसिटी प्रोफाइल्स ओवरलैप करते हैं यहाँ पर अपर मोस्ट पोर्शन के अंदर। नीचे वाले पोर्शन के अंदर क्या होगा, ऊपर वाले पोर्शन के अंदर तो एक पार्टिकल की सेटलिंग दूसरे पार्टिकल की सेटलिंग, ऐसे हिंडर्ड या जोन सेटलिंग। नीचे ऑलरेडी ये सेटल हो चुके हैं तो ये जो नीचे वाली लेयर होगी इसको फर्दर ये ऊपर की लेयर्स का वेट जो है ये सेटल करवाएगा, नीचे जो स्लज सेटल हो गई थी ये। तो स्लज के वॉल्यूम को रिड्यूस करने के लिए हम क्या करते हैं, स्लज थिकनर प्रोवाइड करते हैं। स्लज थिकनेस कैसे कर सकते हैं, एक तो ग्रेविटी के थ्रू कर सकते हैं, वेट उनका इंक्रीज कर दीजिए, सेंट्रीफ्यूगेशन उनको रोटेट करिए जिसकी वजह से स्लज का वॉल्यूम रिड्यूस हो जाए, या सीडिंग कर सकते हैं, कोई केमिकल कोई एजेंट ऐड कर सकते हैं जिसकी मदद से उसका वॉल्यूम रिड्यूस हो जाए। स्लज बल्किंग किसको बोलते हैं, स्लज का बल्क कर जाना मतलब स्लज प्रॉपरली सेटल नहीं हुई, स्लज प्रॉपर सेटल नहीं हुई तो वॉल्यूम उसका बढ़ा हुआ ही है, इंक्रीज हुआ है, यहाँ पर पार्टिकल सेटल नहीं हुए, तो ऑर्गेनिक मैटर पूरे तरीके से या तो रिमूव नहीं हो पा रहा या पूरे तरीके से सेटल नहीं हो पा रहा। कारण क्या हो सकता है, हो सकता है अच्छे से एयर नहीं प्रोवाइड की गई हो, इनसफिशिएंट एयर दी गई हो जिसकी वजह से पूरा ऑक्सीडेशन नहीं हुआ होगा, या फिर ये हो सकता है कि किसी कारण से एसिडिक मीडियम ज़्यादा हो गया होगा, पीएच कम हो गया होगा, बैक्टीरिया ही किल हो गया होगा, जिस कारण से ये ऐसा रिजल्ट हमें देखने को मिला। तो इसको कम कैसे कर सकते हैं, स्लज बल्किंग को कम कैसे कर सकते हैं, आप क्लोरिनेशन कर सकते हैं जिसकी वजह से स्लज जो है उसका वॉल्यूम रिड्यूस हो जाएगा, सेटल डाउन हो जाएंगे पार्टिकल्स। न्यूट्रिएंट्स ऐड कर सकते हैं जिसकी वजह से बैक्टीरिया ग्रो करे और उसको वो डिकम्पोज करे। स्लज डाइजेशन की अगर हम बात करें तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में अगर हम कर रहे हैं तो इसे बोलते हैं एरोबिक डाइजेशन। स्लज को डाइजेस्ट करवा रहे हैं फर्दर हम यहाँ पर, तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में करवाना है, खूब सारी ऑक्सीजन प्रोवाइड करनी है अगर उसे, तो इसका ऑपरेशनल कॉस्ट जो होता है वो ज़्यादा होता है, मतलब ऑपरेट करने का, ऑक्सीजन प्रोवाइड करने का, पूरा सेटअप बनाने का ओवरऑल कॉस्ट जो है, कैपिटल कॉस्ट उसका लेस रहता है। एन एरोबिक डाइजेशन की अगर हम बात करेंगे तो ये डाइजेशन चैम्बर्स बनाने के लिए आपका इनिशियल कॉस्ट ज़्यादा होगा, बाद का कम होता है कंपैरेटिवली। सो एन एरोबिक डाइजेशन जो होता है it is carried out for primary sludge, या जो प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक से आती है सिर्फ उसे ही करते हैं।
It produces lesser biomass and its primary function is to convert as much as sludge possible to liquid and gases so that the energy by using the liquid and gases can be obtained efficiently. कि हम एनारोबिक प्रोसेस के थ्रू गैसेस बना लेते हैं या लिक्विड्स बना देते हैं जिन्हें फर्दर एनर्जी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। Comparison of aerobic and anaerobic की बात करें तो एनएरोबिक डाइजेशन जो है वो एनर्जी को मीथेन के केस में मोस्टली रिकवर करता है। एनएरोबिक डाइजेशन के अंदर पैथोजेंस कंप्लीटली किल हो जाते हैं क्योंकि ऑक्सीजन उसके अंदर नहीं होती है। ऐसे ही बैक्टीरिया बच पाते हैं जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में भी काम करते हैं। Anaerobic has lower operational cost as compare to aerobic digestion. Only demerit of anaerobic digestion is that it requires closed processes. Closed process चाहिए इसको कंप्लीट करवाने के लिए। अब अगर आपको ऑक्सीडेशन का प्रोसेस करवाना है पॉन्ड्स के अंदर तो आप ऑक्सीडेशन पॉन्ड्स के अंदर उस वेस्ट को छोड़ देते हैं। अब ये पूरी अंग्रेजी की कहानी का मतलब यही है, वो जो wastewater यहाँ पर आ रहा है ऊपर ऊपर ऑक्सीजन ज़्यादा रहेगी, एयर के भी डायरेक्ट कांटेक्ट में इस वजह से भी, और जैसे जैसे डेप्थ में जाएंगे तो पार्टिकल्स ज़्यादा होते जाएंगे, यहाँ पर ये पानी में टर्बिडिटी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, एयर के ऊपर से सनलाइट नहीं आ पाएगी, सनलाइट नहीं आ पाएगी तो नीचे सनलाइट पहुंची नहीं, नीचे सनलाइट पहुंची नहीं, एनारोबिक कंडीशंस डेवलप हो जाएंगी, प्लांट्स का फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, ऑक्सीजन यहाँ होगी नहीं। तो सबसे नीचे एनारोबिक बैक्टीरिया की लेयर होगी, फिर फैकल्टेटिव होंगे जो एरोबिक एनारोबिक दोनों कंडीशंस में काम कर लेंगे, फिर अब आपके पास एरोबिक लेयर यहाँ पर रहेगी। तो इस तरीके से ओवरऑल ऑक्सीडेशन बॉन्ड के अंदर चीज़ें होती हैं। डेप्थ जो है वो 1 से लेके 1.5 मीटर, डिटेंशन टाइम 15 टू 30 डेज, बीओडी रिमूवल लगभग 80 से 90% हो जाता है यहाँ पर। स्लज एक्यूमुलेशन 2 से 5 सेंटीमीटर हर साल होती है। कम से कम डेप्थ ऑफ वाटर जो पॉन्ड में रहना ही चाहिए वो 30 सेंटीमीटर तो एटलीस्ट रहना चाहिए। लेंथ और विड्थ का रेशियो जो है वो 2.5 से 3 के बीच में लगभग होना चाहिए। ऑर्गेनिक लोडिंग रेट 150 टू 325। याद रखने योग्य बात क्या है, वो ये है कि ऑक्सीडेशन पॉन्ड जो है वो किसका एग्जाम्पल है, एरोबिक डाइजेशन का या एरोबिक रिएक्शंस का एग्जाम्पल है, ये याद रखना है। The detention period for oxidation ponds is usually kept as, oxidation pond के लिए डिटेंशन पीरियड कितना रखा जाता है, अगर आपको याद रहा तो याद बताइए जल्दी से।
Ten to fifteen days. Next, oxidation pond जो है इसका डिजाइन भी आता है, मेंस में आता है, प्री में ऐसे इसका इतना कोई काम नहीं है। Next, the least expensive and most suitable excreta disposal unit for rural areas would be septic tank use कर सकते हैं या सोक पिट भी यूज कर सकते हैं। A septic tank is, septic tank एक सेटलिंग टैंक भी होता है, डाइजेशन टैंक भी होता है, सेटल्स भी होते हैं पार्टिकल वहां पर और उनका डीकम्पोजिशन भी होता है, तो both A and B. Connecting pipe in mm for septic tank should not be less than, septic tank के लिए कनेक्टेड पाइप जो है वो किससे कम नहीं होनी चाहिए, फिफ्टी, फिफ्टी एम एम से कम नहीं होना चाहिए। सेप्टिक टैंक की अगर हम बात करें तो सेप्टिक टैंक आप सभी को पता है क्या होता है, एक ऐसा टैंक होता है जिसके अंदर अगर हम हमारे घर के लेवल पे देखें तो वहाँ पे इस्तेमाल होता है और उसके अंदर जो भी वेस्ट आता है, हमारी जो वेस्ट पाइप से आता है उसके अंदर जाएगा, उसके अंदर जो मेजर इम्प्योरिटीज़ हैं, सॉलिड इम्प्योरिटीज़, वो वहीं पर रह जाएगी, रिलेटिवली क्लियर वाटर उससे ऊपर से बाहर निकल जाएगा और फिर उसके बाद उसका ट्रीटमेंट तो अलग से हम कर ही रहे हैं। तो सेप्टिक टैंक एक ऑर्डिनरी सेटलिंग टैंक ही है, एक्सेप्ट that कि इसके अंदर डिटेंशन टाइम जो है वो ट्वेंटी ट्वेल्व से लेकर के थर्टी सिक्स आवर्स, डिज़ाइन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम चौबीस घंटे कंसीडर करते हैं। ऑक्सीजन की एब्सेंस के अंदर यहाँ पर डाइजेशन होते हैं। Directly raw sewage is entered into septic tank and the sludge settles at the bottom. The settled sludge is allowed to remain in the tank for six to twelve months. उसके बाद हम उसको रिमूव कर देते हैं वहां से। याद रखने योग्य चीजें क्या क्या है। डिटेंशन टाइम सेटलिंग टैंक का पूछ लिया जाता है, बारह से छत्तीस घंटे, हम चौबीस मानते हैं।
मिनिमम कैपेसिटी 1000 लीटर होनी चाहिए, उसकी डेप्थ 1.2 से लेके 1.8 मीटर होनी चाहिए। क्लीनिंग क्लीनिंग इंटरवल जो है वो जनरली वन ईयर मानते हैं हम, six months to one year होता है। अब सेप्टिक टैंक जो है उसका वॉल्यूम कितना होना चाहिए? उसका वॉल्यूम इतना होना चाहिए कि एक साल में, मतलब आप ये कह रहे हैं कि एक साल बाद वो क्लीन होगा, तो एक साल बाद अगर वो क्लीन होगा, आपने बोला वन डे टू 365 डेज, तो थ्री सिक्सटी फिफ्थ डे वो, मतलब थ्री सिक्सटी फिफ्थ डे के बाद क्लीन होना है वो। तो अगर सबसे लास्ट वाले दिन पे बात करें, थ्री सिक्सटी फिफ्थ वाले डे पे, तो मैक्सिमम से मैक्सिमम जितनी स्लज इसमें डिपॉजिट होनी थी वो हो चुकी, और हर दिन कितना पानी इसके अंदर आ सकता है वो आ गया, तो इतना वॉल्यूम तो कम से कम इसका होना चाहिए। तो Q into D T, या फिर आप ये कह लीजिए कि जितना डिटेंशन टाइम है, अगर 24 घंटे हम मान रहे हैं तो इतने में कितना डिस्चार्ज आ गया, plus sludge accumulation rate into cleaning interval, कि स्लज कितना डिपॉजिट हो रहा है एक साल के अंदर। तो ये sludge accumulation rate multiplied by cleaning interval का मतलब कि एक साल के अंदर कितना स्लज टोटल आ गया, तो एक साल में इतना स्लज आ गया और एक दिन में इतना पानी इसके ऊपर स्टोर हो सकता है, तो इतना कम से कम इसका वॉल्यूम होना चाहिए अगर आप मान रहे हैं कि एक साल में वो क्लीन होगा। The minimum width of the septic tank is taken as 75 centimetre. Detention period कितना एज्यूम करते हैं, 12 से 36 घंटे या फिर हम 24 घंटे एज्यूम करते हैं। फिर सेप्टिक टैंक को डिजाइन करना है तो ये अभी के लिए रहने देते हैं। इमहॉफ टैंक क्या होता है? इमहॉफ टैंक एक इम्प्रूवमेंट है सेटिंग टैंक, जो आपका सेप्टिक टैंक था उसमें, इसमें दो चैम्बर्स बना देते हैं, इसीलिए इसको डबल स्टोरेज चैम्बर भी बोलते हैं। एक नीचे वाला चैम्बर, एक ऊपर वाला चैम्बर। नीचे वाले को डाइजेशन चैम्बर बोल देते हैं क्योंकि यहाँ जो भी सीवेज आया उसके अंदर यहाँ से सेटलिंग शुरू हुई, तो ऊपर वाले चैम्बर में सेटलिंग हो गई, तो ये सेटलिंग चैम्बर। अब जो स्लज आके नीचे सेटल हो गई तो ये इसके अंदर यहाँ पर डाइजेस्ट होती रहेगी, तो इससे एक थोड़ा सा इसका जो इन्फ्लुएंस है या रॉ सीवेज जो है उसमें सेपरेशन मेंटेन रहता है, आपकी जो स्लज सेटल हुई या जो ऊपर से वाटर जो है वो फ्लो कर रहा है उसके अंदर। तो आउटगोइंग एफ्लुएंट जो होता है वो large amount of organic load अगर उसके अंदर होता है, sorry the outgoing effluent is not allowed to carry large amount of organic load क्योंकि ये इस चैम्बर के अंदर ही यहाँ पर सेटल हो गया। So it is also called double storey digestion tank. It is used in small treatment plants requiring only primary treatment, वहाँ यूज करते हैं। They are economical and do not required skill supervision. Rotating biological contactors के अंदर क्या होता है, पूरी अंग्रेजी वाली कहानी जो है वो क्या कह रही है आपको, वो कहानी ये कह रही है कि इसके अंदर कुछ डिस्क्स होती हैं, ये डिस्क ऐसे रोटेट करती हैं। इन डिस्क का वन, इन डिस्क का 40% डायामीटर इन डिस्क्स का 40% डायामीटर इस पानी के अंदर प्रेजेंट रहता है। इन डिस्क्स के ऊपर यहाँ होते हैं बैक्टीरिया। अब ये जब डिस्क्स ऐसे रोटेट करेंगी तो जो पोर्शन एयर में है तो यहाँ से ये ऑक्सीजन ले लेंगे और फिर ये पानी में चले जाएंगे। तो वो बैक्टीरिया को ऑक्सीजन यहाँ से मिल रही है, यहाँ जाके डिकम्पोजिशन करा रहा है, फिर से डिस्क रोटेट करके ऊपर आई तो फिर से यहाँ से एयर ले ली उसने, तो अब वो एयर भी मिलते जा रही है और वो बैक्टीरिया इस पानी के कांटेक्ट में भी है। तो ऐसे इनके रोटेशन के कारण क्या हो रहा है, इसका एरेशन हो रहा है, यहाँ डिकम्पोजिशन यहाँ पर हो रहा है। तो जैसे जैसे वो डिकम्पोज होगा इन डिस्क के ऊपर फिल्म्स बनती जाएंगी उस वेस्ट की और वो बाद में स्क्रैप आउट हो जाएंगी। फिर जो स्लज निकली, अब इस स्लज का क्या करना है आपके ऊपर है कि स्लज को डिस्पोज करना है या कैसे इसको हैंडल करना है, ये फर्दर हैंडल किया जा सकता है। तो ये रोटेटिंग बायोलॉजिकल कॉन्ट्रैक्टर जो हुए, ये हुआ हमारा अटैच्ड ग्रोथ सिस्टम के इन डिस्क्स के ऊपर ये ऑर्गेनिक वेस्ट जो है या ऑर्गेन जो बायोमास है, बैक्टीरिया जो है वो यहाँ पर प्रेजेंट है। So rotating biological contractor are aerobic attached growth system. In this case, it is the film that is moving at the rate of 3 to 6 rounds per minute and the water is still. पानी रुका हुआ होता है, 40% तक डिस्क्स को पानी में डाला जाता है, 60% एयर के अंदर रहता है। It takes oxygen from atmosphere when exposed. The biofilm attached to the surface gets a chance to interact with dissolved organism when immersed. ऊपर आएगा तो एयर के कांटेक्ट में, पानी में है तो पानी के कांटेक्ट में। धीरे धीरे ये फिल्म की ग्रोथ इंक्रीज हो जाती है, वो फिल्म उससे हट, हट जाती है, नीचे स्लज फॉर्म हो जाती है। नेक्स्ट चैप्टर आता है कि अब क्या करें। ट्रीट कर दिया waste water को, waste water को घर से ले गए, फिर बाद में ट्रीटमेंट प्लांट तक पहुंच गया, ट्रीटमेंट प्लांट में ट्रीट हो गया, तो अब waste water एकदम मिनरल वाटर तो बना नहीं, अभी भी वो एफ्लुएंट ही है। तो एक तो आप उसे कर सकते हैं डाइल्यूट। डाइल्यूट करने का मतलब कि रिवर्स में उसको डाल सकते हैं, हालांकि ध्यान रखना होगा कि रिवर में डालने लायक होना चाहिए वो, वरना वो रिवर को पोल्यूट करेगा। तो डाइल्यूशन कर सकते हैं, डिस्पोजल इन वाटर कर सकते हैं। दूसरा कि आप लैंड पे डिस्पोजल कर सकते हैं, मतलब इरिगेशन के लिए यूज़ कर लीजिए, तो एफ्लुएंट इरिगेशन या ब्रॉड इरिगेशन बोलते हैं, सीवेज फार्मिंग, ये सब हम कर सकते हैं। तो इनमें से सबसे कॉमन जो होता है वो डाइल्यूशन होता है, क्योंकि इतनी ज़्यादा लैंड अवेलेबल नहीं होती, हर कोई इतने जल्दी रेडी भी नहीं होता waste water को अपने खेत में डालने के लिए। और अगर ज़्यादा waste water ऐड किया जाता है खेत में तो वो ऑर्गेनिक वेस्ट जो होता है, कुछ ना कुछ ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ वो उस सॉइल के वॉइड्स को क्लॉग कर देते हैं, जिसकी वजह से बाद में वो, अ, जो सीवेज सिकनेस हो जाती है उस पर्टिकुलर लैंड के अंदर, इसीलिए थोड़ा सा कम प्रेफर किया जाता है। 10 मिनट का टॉपिक बचा है बस। सो डाइल्यूशन, डाइल्यूशन की बात करें तो डाइल्यूशन के अंदर मतलब नेचुरल वाटर बॉडीज के अंदर उसको ऐड करेंगे। नेचुरल वाटर बॉडी के अंदर क्या है, नेचुरल जो बॉडीज बह रही हैं, पानी जो बह रहा है रिवर के अंदर, उसमें खूब सारी ऑक्सीजन है, बहुत सारी ऑक्सीजन है। तो अब अगर आपने ये wastewater इसके अंदर ऐड कर दिया तो wastewater या फिर ये कहेंगे इसको कि ट्रीटेड wastewater, ट्रीट किया है ना, उसमें से मेजर इम्प्योरिटीज हटा दी हमने। अब इतना ही उसकी कंसंट्रेशन है कि ये रिवर का पानी आसानी से अपने अंदर जो डिजॉल्व ऑक्सीजन थी उससे इसको जो बचा हुआ इम्प्योरिटी है उसको भी ट्रीट कर देगा और इसे भी साफ पानी बना देगा। और इसके अंदर ऑक्सीजन फर्दर एनवायरनमेंट से भी इसके टर्बुलेंस के कारण मिक्स हो जाएगी और साथ ही साथ में एक्वेटिक प्लांट्स वगैरह हैं इनसे भी वो आती जाएगी और पीछे से पानी आ रहा है सेफ जो क्लियर वाटर, तो वो ऑक्सीजन साफ पानी कंटिन्यूअसली आगे फर्दर मिलता चला जाएगा। अब डाइल्यूशन के लिए भी ये ध्यान रखेंगे कि इसका डाइल्यूशन फैक्टर क्या है। अगर डाइल्यूशन फैक्टर अबव 500 है, अबव 500 होने का मतलब कि अगर आप ये बोलते हैं कि एक लीटर wastewater है, अगर आप ये बोलते हैं कि एक लीटर wastewater अगर है और उसके अंदर 499 लीटर क्लियर वाटर डाला गया, मतलब 500 लीटर अब डाइल्यूटेड सैंपल बना दिया, तो wastewater प्लस जो आपका एरेटेड वाटर या फ्रेश वाटर था, इनका प्रोपोर्शन देखिए आपकी डाइल्यूटेड करने के बाद 500:1, इससे भी अगर ज़्यादा है, इतना कम प्रोपोर्शन है, तो उस केस में कोई और ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है आपको। No treatment such as sewage can directly be discharged into the volume of diluted water. अगर 300 से 500 के बीच में है तो प्राइमरी ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, प्लेन सेडिमेंटेशन जो है ये भी करना पड़ेगा, और इसके अंदर सस्पेंडेड सॉलिड्स 150 ppm से ज़्यादा ना हो। अगर डाइल्यूशन फैक्टर 150 से 300 के बीच में है तो सेडिमेंटेशन, स्क्रीनिंग ये तो असेंशियल हो ही जाएंगे, और सेडिमेंटेड पार्टिकल्स जो है, एफ्लुएंट जो आके डाइल्यूट होगा अब वो 60 ppm से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर 150 से भी कम है तो उस केस में कंप्लीट ट्रीटमेंट आपको करना पड़ेगा, पूरा कंप्लीट ट्रीटमेंट करेंगे। और the sewage effluent should not contain suspended solids more than 30 ppm and its BOD5 at 18.3 degree should not exceed 20 ppm। तो ये इसके डाइल्यूशन फैक्टर से रिलेटेड चीज़ें आ जाती हैं। नेक्स्ट बात करें तो डाइल्यूशन की टॉलरेंस लिमिट, ये याद रखनी है ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये इंपॉर्टेंट है। BOD5 की अगर हम बात करें तो 20 मिलीग्राम पर लीटर, टोटल सस्पेंडेड सॉलिड्स की अगर हम बात करेंगे तो 30 मिलीग्राम पर लीटर, ये मैक्सिमम लिमिट्स है। When sewage is discharged into natural body of water, receiving water pollute हो जाता है। पॉल्यूट होने के बाद फिर उसके अंदर जो ऑक्सीजन प्रेजेंट थी वो उसको डीकम्पोज करना शुरू करेगी और धीरे धीरे उसको प्योरीफाई करेगी। इसी पूरे प्रोसेस को बोलते हैं self purification of natural streams. अब उस सेल्फ प्योरिफिकेशन के अंदर क्या-क्या बातें आती हैं, क्या-क्या रोल्स प्ले होते हैं। पहला कि डाइल्यूट ही हो गया, वो डाइल्यूट होके पार्टिकल्स डिस्पर्स हो गए तो उसकी कंसंट्रेशन डाइल्यूट हो गई वेस्ट की।
दूसरा कि जैसे ही रिवर के अंदर आपने waste water, treated waste water डाला तो पार्टिकल सेटल हो जाते हैं, सेडिमेंटेशन हो जाते हैं, इसीलिए उसका सेल्फ प्योरिफिकेशन हो गया। तीसरा हो सकता है कि सनलाइट के प्रेजेंस में, कि सनलाइट के प्रेजेंस में ब्लीचिंग एक्शन हो जाता है, कि वो जो वेस्ट है, बैक्टीरिया जो है सनलाइट से वो ट्रीट हो जाता है। फिर नेक्स्ट होता है केमिकल फोर्सेस जो होते हैं, तो उसमें ऑक्सीडेशन होगा, जो पूरा प्रोसेसेस हमने पढ़े कि ऑक्सीडेशन के कारण वो वेस्ट जो है ट्रीट हो गया, जो ट्रीटेड wastewater था वो और ज़्यादा ट्रीट हो गया यहाँ पर। अब प्योरिफिकेशन किस किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा उतना ही वहाँ पर बायोलॉजिकल रिएक्शन जल्दी से काम करेंगी, लेकिन टेम्परेचर ज़्यादा होने पर पानी में डिजॉल्व ऑक्सीजन की मात्रा भी कम हो जाती है, तो ये भी इंपॉर्टेंट रोल है। टर्बुलेंस की अगर हम बात करें तो टर्बुलेंस अगर प्रेजेंट रहेगा तो मतलब मिक्सिंग जल्दी होगी, ऑक्सीजन भी मिक्सिंग होगी उसके अंदर। वहाँ की हाइड्रोग्राफी कैसी है, पानी का डिस्चार्ज कितना है, अवेलेबल डिजॉल्व ऑक्सीजन कितना है, ऑर्गेनिक मैटर कितना प्रेजेंट था, री एरेशन कितने जल्दी हो रहा है पानी का, तो ये सारी चीज़ें भी हम इसके अंदर नोट करते हैं। Larger amount of dissolved oxygen present in water, the better and earlier self purification it is. Algae which absorb carbon dioxide and gives oxygen, ये भी हेल्पफुल होती हैं सेल्फ प्योरिफिकेशन प्रोसेसेस के अंदर। तो which one of the following sets of processes is a part of self purification of streams? Settling होती है, बायोडिग्रेडेशन होता है उसका, और फिर एरेशन होता है। पार्टिकल्स सेटल भी करते हैं, सेडिमेंटेशन भी होता है, उनका डाइल्यूशन भी होता है, और बायोकेमिकल रिएक्शंस जो हैं वो भी यहाँ पर होती हैं इनकी। So dilution, sedimentation and oxidation. A polluted stream undergoes self purification. तो अलग अलग जोन्स बनते हैं, यहाँ से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन कौन से जोन बनते हैं। सबसे पहले आता है जोन, पहले तो क्लियर वाटर होता है, फिर उसमें wastewater आ गया। तो क्वेश्चन में आपको दिया कि अब पॉल्यूटेड स्ट्रीम, तो पहले पॉल्यूट हो चुकी है, अगर पॉल्यूट हो चुकी है तो सबसे पहले जोन ऑफ डिग्रेडेशन आएगा, फिर उसके बाद आता है एक्टिव डीकम्पोजिशन का, फिर उसके बाद जोन ऑफ रिकवरी आता है, फिर क्लियर वाटर आपको वहां पर देखने को मिलता है। तो जोन ऑफ डिग्रेडेशन, अब एक तरफ ये डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन का परसेंटेज इन जनरल अगर हम कहें कि 40% से ज्यादा था फ्रेश वाटर स्ट्रीम्स में, तो क्या हुआ, क्लियर वाटर था, क्लियर वाटर में अच्छा खासा ऑक्सीजन था। अब क्या हुआ, जैसे ही wastewater ऐड किया तो जोन ऑफ डिग्रेडेशन आया, ऑक्सीजन इस्तेमाल होनी शुरू हो गई उस वेस्ट को डीकम्पोज करते हैं करने के लिए। तो धीरे धीरे ये वाटर जो है डार्क कलर का होता जाएगा, ग्रे कलर का होता जाएगा। ऑक्सीजन आ भी रही है पानी के अंदर, फ्रेश वाटर के अंदर ऑक्सीजन फिर आ भी रही है, ऐड भी हो रही है, लेकिन उससे ज्यादा यूटिलाइज हो रही है, इसीलिए ये नीचे चला जा रहा है। फिर उसके बाद क्या होगा, 40% से जब कम चला जाएगा तो अब हम बोल देंगे कि ये रिवर जो है अब अपने एक्टिव डीकम्पोजिशन जोन में चल रही है। पानी यहाँ पर ग्रेइश कलर का होना शुरू हो जाएगा, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, H2S जैसी गैसेस फॉर्म होंगी जब ये 40% से जीरो तक पहुंच जाएगा। अब क्या हुआ, जीरो पहुंचने का मतलब कि जितनी ऑक्सीजन प्रेजेंट थी उस पानी में, उस wastewater के कारण वो सारी यूटिलाइज हो गई उसको डीकम्पोज होने में।
अब फर्दर ऑक्सीजन ऐड होती जाएगी उसमें और फर्दर वो यूटिलाइज हो गई, तो ये जीरो ही रहेगा काफी टाइम तक, जितना ऐड होगा उतना यूटिलाइज हो गया। धीरे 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 फिर ये रिकवर करेगा कि ऑक्सीजन जो आती गई आती गई आती गई, काफी वेस्ट डीकम्पोज होता गया, तो फिर यहाँ पर रीऑक्सीजनेशन का रेट बढ़ जाएगा एज कंपेयर टू डीऑक्सीजनेशन, उसके यूटिलाइज होने से ज़्यादा ऑक्सीजन ऐड होना शुरू हो जाएगा, तो यहाँ पर जोन ऑफ रिकवरी स्टार्ट हो जाएगा, अल्टीमेटली जोन जो है क्लियर वाटर का आ जाएगा। सो जोन ऑफ रिकवरी के अंदर biochemical oxygen demand falls down and content rises above 40%। BOD गिर गया, मतलब ऑर्गेनिक वेस्ट को डीकम्पोज करने की रिक्वायरमेंट कम हो गई अब, और अब हमारा डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन इंक्रीज करना शुरू कर गया। The organic material will be mineralized to form nitrate, sulfate, phosphate, carbonate etcetera, ये सब बन जाते हैं। जोन ऑफ क्लियर वाटर के अंदर फिर से ऑक्सीजन जो है वो रिवाइव हो गई, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की क्वांटिटी हमारी बढ़ गई। Under natural conditions of flow an unpolluted river would contain, unpolluted river के अंदर डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है समर में होगी कम एज कंपेयर टू विंटर, क्योंकि समर में डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कम रहेगी। वो बात भी ठीक है कि समर में सनलाइट ज़्यादा होती है तो फोटोसिंथेसिस ज़्यादा होगा, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर ये हो जाता है कि पानी का टेम्परेचर, कम टेम्परेचर पर गैसेस ज़्यादा डिसॉल्व रहती हैं, तो समर में टेम्परेचर बढ़ जाएगा, गैसेस डिसॉल्व कम रहेंगी, तो डिसॉल्व ऑक्सीजन कम होगा समर में। When waste water is disposed of into a running stream, four zones are formed. Which one of the following zone will have the minimum level of dissolved oxygen? Dissolved oxygen minimum किसमें था? जोन ऑफ एक्टिव डीकम्पोजिशन के अंदर था। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ये एसएससी में भी पूछा गया है, ईएससी में भी पूछा गया है, तो याद रखना है। Next, before discharging the foul sewage into rivers, it is generally treated by, किससे ट्रीट करते हैं? इसको ट्रीट करेंगे सभी मेथड से। उसके बाद हम बोलते हैं कि किसी पॉल्यूटेड रिवर स्ट्रीम के अंदर ऑक्सीजन की कमी कितनी है, तो जितना वो मैक्सिमम कैरी कर सकती है, जितना प्रेजेंट में है, दोनों का डिफरेंस ले लीजिए, उतने की कमी है, उतने का ऑक्सीजन डेफिसिट है। ऑक्सीजन के कंज्यूम होने का रेट, डीऑक्सीजनेशन रेट अगर ज़्यादा है as compare to oxygen add होने के पानी के, यानी कि रीऑक्सीजनेशन से डीऑक्सीजनेशन ज़्यादा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि डेफिशिएशन होगा, वहां पर कमी आ जाएगी, डेफिसिट हो जाएगा ऑक्सीजन का। Disposal of waste water in lakes, lakes के अंदर कभी भी वाटर को डिस्पोज नहीं करना चाहिए। लेक्स के अंदर अगर हम बात करें तो अलग अलग आपके पास लेयर्स होती हैं, एपिलिमिनियन होती है, थर्मोक्लाइन होती है, हाइपोमिलिनियन होती है। स्टडी ऑफ लेक्स को बोला जाता है लिम्नोलॉजी।
एरोबिक डेप्थ जो होती है उसे एपिलिमिनियन कहते हैं। फिर उसके बाद हाइपोमिलियन सबसे नीचे वाली जो एनारोबिक वाली आ जाती है और बीच में थर्मोक्लाइन या फिर आपकी मेटालिम्नियन होती है। In winter season entire depth of lakes behave as aerobic. ये तब है जब वेस्ट नहीं ऐड किया है। अगर वेस्ट ऐड कर दिया तो उससे क्या होगा? प्रोडक्टिविटी ऑफ लेक किसको बोलते हैं? कितना ज़्यादा एल्गी ग्रोथ होगा, ये हम प्रोडक्टिविटी ऑफ लेक के अंदर देखते हैं। जितने ज़्यादा एल्गल ग्रोथ होगा, एल्गी का ग्रोथ होगा लेक के अंदर, उतना ही क्या हो जाएगा, पानी की क्वालिटी भी रिड्यूस हो जाएगी, उतना ही वो वाटर के सरफेस को कवर करना शुरू कर देगी, सनलाइट नहीं आएगी, एक्वेटिक प्लांट्स का वहाँ पर ग्रोथ नहीं हो पाएगा, फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, ऑक्सीजन नहीं बनेगी, डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होनी शुरू हो जाएगी। तो इन्हीं के अकॉर्डिंग कितनी प्रोडक्टिविटी है किसी लेक की, इसी के अकॉर्डिंग ओलिगोट्रॉफिक, मीजोट्रॉफिक, यूट्रॉफिक और सेंसेंट लेक्स डिफाइन करते हैं। ओलिगोट्रॉफिक लेक्स कौन सी होती है? जिनके अंदर प्रोडक्टिविटी बहुत ही कम होती है, बहुत ही कम लेवल की होती है, एल्गी ग्रोथ जो होती है वो बहुत कम होती है। हाइपोलिम्नियन जो फॉर्म हुई, जो बिल्कुल नीचे नीचे एनारोबिक लेयर है, वो बहुत कम फॉर्म होती है। मीजोट्रॉफिक लेक के अंदर M for meso, M for medium productivity, तो यहाँ पर मीडियम प्रोडक्टिविटी होनी शुरू हो जाती है। यूट्रॉफिक लेक जो होती है, यूट्रॉफिक लेक के अंदर प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है और इसके अंदर जो नीचे ही नीचे वाली लेयर होती है, हाइपोलिम्नियन जो होती है, वो पूरी एनारोबिक हो जाती है, नीचे की लेयर्स तक एनारोबिक सिचुएशंस आ जाती हैं। देन सेंसेंट लेक जो मार्शी होती है, दलदली लेक जो होती है, सेंसेंट के अंदर मतलब इतनी पुरानी लेक हो गई, उसमें इतनी प्रोडक्टिविटी हो गई, इतनी एल्गल ग्रोथ हो गई कि अब धीरे धीरे वो एल्गी के कारण वो बहुत ही शैलो हो चुकी है और उसमें वो पूरी दलदली हो चुकी है। So in which types of lake does a perfect ecological equilibrium among the producer, decomposers and consumer groups of organism exist? तो ओलिगोट्रॉफिक के अंदर एग्जिस्ट करता है जिसकी प्रोडक्टिविटी कम होती है। यूट्रोफिकेशन ऑफ वाटर बॉडीज किसके कारण होता है? अगर न्यूट्रिएंट रिच वाटर बहुत ज़्यादा लेक में दिया जाएगा तो एल्गी को वो खाना मिल रहा है, वो और ज़्यादा ग्रो करेगा वहाँ। Deposit gauges are provided with copper sulphate solution. Algae की ग्रोथ को रोकने के लिए कॉपर सल्फेट ट्रीटमेंट हम करते हैं। Which of the following compounds is widely used? Copper sulphate. Algae control के लिए कॉपर सल्फेट यूज किया जाता है। सो यूट्रोफिकेशन ऑफ लेक्स के अंदर न्यूट्रिएंट्स जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो होते हैं नाइट्रोजन, फॉस्फोरस। तो ये कार्बन, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस ये सब प्रेजेंट होते हैं जो कि waste water में प्रेजेंट थे। अब waste water अगर लेक में डाल दिया तो वो न्यूट्रिशन मिल रहा है, उनको न्यूट्रिशन मिल रहा है तो एल्गी ग्रोथ खूब ज़्यादा हो जाती है। तो इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रिकमेंड करता है कि कभी भी लेक्स के अंदर आप waste water को नहीं डिस्पोज ऑफ करेंगे। तो वाटर के अंदर डिस्पोजल की बातें हो चुकी है। अब बात करते हैं डिस्पोजल लैंड के ऊपर। जब लैंड के ऊपर डिस्पोज करना है आपको तो एक लंबे समय तक अगर किसी लैंड के ऊपर waste water डाल दिया जाए तो सीवेज सिकनेस हो जाता है, उसके वॉइड्स ब्लॉक हो जाते हैं।
अब लैंड्स पे अगर डिस्पोज करेंगे तो उसके लिए पीएच वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 5.5 टू 9। BOD 5 कितना होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है, 500 मिलीग्राम पर लीटर, याद रखिएगा, इससे ज़्यादा ना हो। TDS total dissolve solids 2100, oil and grease 30 milligram per litre, chlorine, boron, sulphates, ये वैल्यूज याद ना भी रहे तो चल जाएगा, BOD ज़रूर याद रख लीजिएगा। और ये पर लीटर के अंदर आपको गिवन है, पर 1 लीटर। एफ्लुएंट इरिगेशन और सीवेज फार्मिंग में डिफरेंस क्या है? इन एफ्लुएंट इरिगेशन या ब्रॉड इरिगेशन हमारा मेन ध्यान क्या है कि हमें तो वेस्ट को डिस्पोज ऑफ करना है, जबकि सीवेज फार्मिंग के अंदर मेन ध्यान होता है कि हमारा क्रॉप्स ग्रो करें। अब एफ्लुएंट इरिगेशन जो है वो कौन सोचेगा, एक बिजनेसमैन सोचेगा, जिसको क्या चाहिए कि मुझे तो मेरी फैक्ट्री का वेस्ट जो है वो डिस्पोज ऑफ करना है, उसे फ़र्क नहीं पड़ता कि वो फार्मिंग के लिए कितना हेल्पफुल है कितना नहीं है। सीवेज फार्मिंग की अगर हम बात करें तो वो किसान वहाँ पर सोच रहा है कि अगर मैंने ये जो एफ्लुएंट था, एफ्लुएंट का मतलब ट्रीटेड waste water के बाद जो वाटर था उसको अगर मैं यूज़ करता हूँ मेरे फील्ड के अंदर तो क्या वो क्रॉप्स के लिए हेल्पफुल होगा। तो सीवेज फार्मिंग किसान के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर सोचा जाए, एफ्लुएंट इरिगेशन उस इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू से जिसे बस मतलब है कि मेरा तो वेस्ट डिस्पोज ऑफ हो जाए बस, ठीक है, उस चीज़ को ध्यान में रख के उसके कारण अगर वो इरिगेशन में दे रहा है तो। और सीवेज फार्मिंग मतलब जब जो फार्मिंग कर रहा है वो चाहता है कि हाँ मैं ये यूज़ करूँ हमारी जो क्रॉप्स हैं उनकी ग्रोथ के लिए। सीवेज सिकनेस कब होगा? जब वाइड सॉइल के क्लॉग हो जाते हैं, ब्लॉक हो जाते हैं बहुत ज़्यादा सीवेज अप्लाई कर देने के कारण। तो इसीलिए सीवेज के लिए कुछ रेस्ट मिलना चाहिए सॉइल को, ऐसा नहीं है कि हमेशा कंटिन्यूसली सीवेज वाला पानी उसके ऊपर अप्लाई किया जा रहा है। अगर वॉइड्स क्लॉक हो गए तो फिर से वही बात है कि सॉइल के नीचे के जो पार्टिकल्स हैं उनको एयर नहीं मिलेगी, एयर नहीं मिलेगी तो उस वजह से वहाँ पर एनारोबिक कंडीशंस आ जाएंगी, सॉइल जो है वो ख़राब हो जाएगी। प्रिवेंटिव मेजर्स क्या क्या हैं जल्दी से आप इन्हें देखिए। Next question, non disposal of solid waste may cause the spread of typhoid हो सकता है कि अगर सॉलिड वेस्ट को डिस्पोज ऑफ नहीं किया गया तो ये तो सॉलिड वेस्ट शुरू हो गया। सॉलिड वेस्ट पढ़ना है अभी, एक बज चुका, टाइम का पता ही नहीं चला, 9 बजे हमारी क्लास स्टार्ट हुई थी। Solid waste management and air noise pollution कल करते हैं, ठीक है, अभी के लिए इतना बहुत है। तो एक छोटी सी बात, अब चलो पढ़ाई वाली बात तो हो ही चुकी है।
इन सबको याद करना है मेंस के लिए। मेंस के लिए तो क्वेश्चंस करने हैं, मेंस में क्वेश्चन करने हैं, क्वेश्चन के थ्रू अपने आप ही याद हो जाएंगे। तो मेंस में तो सीधी सी बात यही है कि जितना आपका पेन चला है उतना बस दिमाग चलना है, उससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ऑब्जेक्टिव में हमें यह है कि ये डेटा याद करो, ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, ऐसे क्वेश्चन पूछेगा। मेंस तो रिलेटिवली ईजी है अगर मेंस के लिए टाइम कंट्रीब्यूट किया है आपने तो। चलो अब देखते हैं, कुछ और बातें कर लेते हैं। हमने दोस्तों बात की थी, अब सही में घर घर की बातें हैं या फिर थोड़ी प्लानिंग वाली बातें हैं, पढ़ाई वाली नहीं है, है पढ़ाई से एसोसिएटेड ही। हमने बात की थी कि फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर तक हम कवर करेंगे सब्जेक्ट्स को, और आप देख लीजिएगा स्टार्टिंग वाली वीडियो, उसके अंदर हमने यही बात की थी कि फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर तक सारे सब्जेक्ट कवर हो जाएंगे एनवायरनमेंट को छोड़ के। और हमने बोला था एनवायरनमेंट को देखेंगे, एडजस्ट करते हैं, कुछ करते हैं, क्लासेस का टाइम ड्यूरेशन बढ़ाएंगे या वीकेंड्स पे करेंगे। तो हमने सैटरडे संडे भी क्लासेस ली हैं, छुट्टी वाले दिन भी क्लासेस ली हैं, दशहरा वाले दिन भी क्लासेस ली हैं, सब दिन क्लासेस हुई हैं, चाहे वो नेशनल हॉलीडे हो चाहे वो कुछ ही हो। क्लियर, क्लासेस चली हैं। अब अगर हम बात करें फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर के बाद एनवायरनमेंट होना था हमारा, Environment engineering fifteenth of October के बाद होना था, ये हमने पहले कवर कर लिया। अब बचा क्या हुआ है हमारा, सॉइल मैकेनिक्स बचा हुआ है। Environment Engineering टू का जो बचा हुआ पोर्शन है ये कल हो जाएगा, फिफ्टींथ अक्टूबर तक इट वुड बी डन, तो कल ये हो जाएगा। अगर हम बात करें सॉइल मैकेनिक्स की, तो सॉइल मैकेनिक्स के केस में थोड़ा सब्जेक्ट बड़ा है, और क्योंकि हम साथ में ही कर रहे हैं होमवर्क, क्लास वर्क, प्रैक्टिस सब कुछ साथ में कर रहे हैं, इसलिए वो टाइम थोड़ा सा ज़्यादा ले रहा है। अदरवाइज दो तीन दिन में वो भी ख़त्म हो जाता, और चार दिन आप मान के चल लीजिए वो हो भी जाएगा। तो हम थोड़ा सा अगर इसके अकॉर्डिंग चलें कि एनवायरनमेंट वन और टू फिफ्टीन के बाद करना था वो वाली चीज़ देख के, तो फिर तो हम आगे ही चल रहे हैं जो हमारा स्केड्यूल था उससे। सॉइल मैकेनिक्स आने वाले थ्री फोर डेज में ये कवर कर लेंगे हम। और एस्टिमेटिंग, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन बचा, तो एस्टिमेटिंग, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन वाला जो सब्जेक्ट है ये चाहे पहले पढ़ लीजिए, एग्जाम टाइम में पढ़ लीजिए, बात वही है। इसमें चीज़ें जो आएंगी वो फिक्स्ड है, वही चीज़ें याद रखनी होंगी, वही प्रैक्टिस करनी होंगी। तो जब प्रैक्टिस ही करनी है तो अब इसके साथ ही हम हमारी प्रैक्टिस शुरू करेंगे। जो भी हमारी प्रैक्टिस होगी इसी से ही शुरू करेंगे। देखते हैं आज शाम को सॉइल कितना कवर हो पाता है। कॉम्पैक्शन, कंसोलिडेशन दो चैप्टर तो कोशिश करेंगे आज कवर हो जाए, फिर उसके बाद शीयर स्ट्रेंथ, अर्थ प्रेशर ये बचेंगे, तो आने वाले एक दो दिन में वो भी हो जाएंगे। तो ट्राई करते हैं मैक्सिमम से मैक्सिमम कवर करने का, ताकि उसके बाद हम एक बार ऐसे रेडी हो जाएं कि हाँ पढ़ लिया जो थियोरेटिकल पढ़ना था जितना करना था, अब उसके बाद क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मैक्सिमम से मैक्सिमम करनी है।
हाँ, फाउंडेशन भी पढ़ेंगे, फाउंडेशन जितना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो करेंगे। स्टील की पीडीएफ सेंड कर दो। अब पीडीएफ सेंड कर दी, उसके बाद कितनी बार सेंड करनी है ये बताइए। स्टील की पीडीएफ टेलीग्राम पे चेक कर लीजिएगा, स्टील आरसीसी सब प्रोवाइडेड है। एनवायरनमेंट के मिल जाएगी आज। एनोटेशन वाला, एनोटेशन वाले सारे दोस्त सेव्ड नहीं है, क्योंकि एक फॉर्मेट पीपीटी वाला होता है, एक नोटेक्स वाला होता है, सब अलग अलग फॉर्मेट्स हैं, तो वो शायद ना हो। अगर आप जो भी लिखने वाले सवाल हैं अपने रफ में लिखते हैं तो वहाँ से मिल जाएगा। एस्टिमेशन तो पहली बार पढ़ेंगे नहीं तो प्रैक्टिस क्या करेंगे? प्रैक्टिस ही करनी है एस्टिमेशन में, और क्या करना है एस्टिमेशन में, और क्या करना है आपको? अगर कैलकुलेशंस करनी है, कंक्रीट के इंग्रेडिएंट्स कैलकुलेट करने हैं तो प्रैक्टिस है। आपको अगर ये याद करना है कि अर्थवर्क को किस में मेजर करते हैं तो वो भी क्वेश्चन के थ्रू भी देखेंगे, और वो वैसे भी बताना है कि हाँ इसमें मेजर करते हैं, पेमेंट होगी वो पर हंड्रेड में होगी, मेजर करेंगे मीटर क्यूब के अंदर। तो क्वेश्चंस के साथ ही करना है, वही चीज़ें देखी, वही चीज़ फटाफट रिवाइज की दो चार बार। ठीक है, कांटेक्ट करने के लिए आप टेलीग्राम, इंस्टाग्राम कहीं भी आप मैसेज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास कितने बजे होगी? तो बारह बजे वाली तो क्लास जो थी हमारी अनअकैडमी की स्पेशल क्लास, उसकी जगह तो हमने आज ये कर लिया, क्वेश्चंस भी हो गए, टॉपिक भी हो गया। शाम को यूट्यूब पे एक सेशन करते हैं सॉइल का, पाँच बजे अनअकैडमी की प्लस क्लास है। ठीक है, मिलते हैं हमारे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखें। Thank you so much, take care, bye bye. इस सेशन को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो सेशन को आप लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर सकते हैं। सीपीएम पर दोस्त एग्ज़ाम के बाद करेंगे, उससे पहले मैं प्रॉमिस नहीं करूँगा आपसे, क्योंकि ये जेई के अंदर तो आएगा नहीं और गेट के पॉइंट ऑफ व्यू से आता है, तो फिर देखेंगे जब टाइम हो। Okay, thank you so much, take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।